हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? साथियों, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की भर्ती कब है, परीक्षा कब है? सत्रह और अठारह फरवरी। कितने वर्षों से आपने वेट किया, कितने वर्षों से आपने इंतजार किया, कितने ट्विटर कैंपेन, कितने सब, और अब वो मौका आ गया कि अब से सात आठ दिन बाद आपका एग्जाम होना है। आपकी पूरी मेहनत का परिणाम, पूरी आपकी जितनी भी ताकत आपने लगाई है पेपर में, अभी तक तैयारी में, वो सबका परिणाम आपको मिल रहा है। उम्मीद करता हूं कि बहुत बढ़िया तैयारी आपने की होगी। हमने इसकी पेड तैयारी exampur ऑफिशियल एप्लीकेशन पर परिश्रम में कराई है, करा रहे हैं। बहुत बढ़िया फीडबैक, केवल एक दो सब्जेक्ट नहीं, सभी सब्जेक्ट पर हमने विशेष ध्यान दिया, क्योंकि एग्जाम सभी सब्जेक्ट से निकलता है, किसी एक से नहीं निकलता। दूसरी बात, लास्ट में वो टॉपिक जो टॉपिक आपके जितने कॉम्पिटिटर हैं वो या तो नहीं करके जाएंगे, या वो क्वेश्चन गलत करके आएंगे या छोड़ के आएंगे। यही एक अंतर है कि आप उनसे आगे निकल सकते हो। क्या बाकियों को पीछे छोड़ना चाहते हो, वर्दी धारण करना चाहते हो, तो एक बार सभी कमेंट्स में लिख दीजिए, ऐप और यूट्यूब दोनों जगह, वर्दी मेरा जुनून, रे सुल्तान, करते चढ़ाई। नींद नहीं आनी चाहिए जब तक कि आज ही आपके पांच टॉपिक कंप्लीट ना हो। इन पांच में से मेरी टॉपिक रहेगी आज चार से पांच सारे के सारे निपटाने की। अगर आपने साथ दिया, कहते ना कि कोई साथ दे ना दे तू चलना सीख ले, हर आग से हो जा वाकिफ तू जलना सीख ले। अगर आज आपने साथ दिया, मजा आ जाएगा आप सभी को। पेपर में कम से कम इन पांच टॉपिक से दस बारह क्वेश्चन। और मैं एक और चीज बता रहा हूं, चाहे आप इकतालीस पांच सौ बीस का पेपर देखो, उनचास पांच सौ अड़सठ भर्ती का पेपर देखो, जेल वार्डर का भर्ती का, हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन आए। इन सारों से हर एक शिफ्ट में कृषि से दो तीन क्वेश्चन, वाणिज्य से एक दो क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राजस्व से दो दो तीन तीन question, social media cyber crime से एक एक क्वेश्चन, मतलब इन टॉपिकों से ही लगभग लगभग आठ से दस क्वेश्चन आपके पेपर में आए। पूरी क्लास देखकर जाओगे ये और वादा कर जाओ, क्योंकि आप भाग जाते हो, आप भाग जाते हो। आप लोग पढ़ो जो पढ़ा रहा हूं, आपको कोई इश्यू नहीं है। रिवीजन तो आप मैथ, ये जो आप पॉलिटी वॉलिटी तो इतने दिन से करते आ रहे हो, ये वो टॉपिक है क्लास में याद करा दूंगा और एक बार पेपर से पहले आपको रिवाइज करा के भी भेजूंगा। लेकिन छोटी छोटी चीजें नोट करते चलना। शुरुआत करते हैं भारतीय कृषि से। आपका टॉपिक आपने देखा है ना सिलेबस में, भारतीय कृषि, ये सब कुछ सिलेबस में अगर ध्यान से देखा होगा। और इकतालीस पांच सौ बीस से लेकर उनचास पांच सौ अड़सठ से लेकर और जेल वार्डर, हर एक भर्ती में क्वेश्चन आए, क्योंकि तुम पढ़ के नहीं जाते हो तो तुम क्वेश्चन करके नहीं आते हो और फिर कहते हो जीके में तो जी अड़तीस में से पंद्रह सोलह कर लिए तो बहुत अच्छी बात है। अरे जब पढ़ेगा ही नहीं तो कैसे फायदा होगा?
वर्दी मेरा जुनून, बहुत बढ़िया। दो क्लास कैसे चल सकती हैं? चलिए आ जाते हैं सबसे पहले कृषि क्या है, ध्यान दीजिएगा, एग्रीकल्चर क्या है, कृषि क्या है। मैंने कहा थोड़ा थोड़ा समझ के चलना कि फसल उगाने से संबंधित, और फसल क्या होती है, जब एक बड़े खेत में आप बड़े पैमाने पर, एक बड़े खेत में आप बड़े पैमाने पर किसी एक प्रकार के पौधों को उगाते हैं, एक प्रकार के पौधों को जब आप उगाते हैं तो उसे क्या कहते हैं, फसल कहते हैं। कि एक बड़े खेत में बड़े पैमाने पर एक ही किस्म के पौधों को उगाना यह फसल कहलाता है। तो फसल उगाने से संबंधित जितनी भी क्रिया होती है, जितनी भी गतिविधि होती है, उनको एक साथ क्या कहा जाता है, कृषि कहा जाता है। उनको एक साथ क्या कहा जाता है, एग्रीकल्चर कहा जाता है। मतलब ऑल the activities, जितनी भी क्रियाएं हैं जो फसल उगाने से संबंधित है, बात समझ रहे हैं, जिसमें आप फसल उगा रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, चाहे आपने खेत की मिट्टी तैयार की, खेत को तैयार किया, मिट्टी की जुताई वगैरह करके खेत की जुताई, फिर आपने सिंचाई की, पलेवा जिसको कहते हैं, फिर बीज तैयार किया, फिर आपने बुवाई की, फिर आपने साथ ही खरपतवार इत्यादि को काटा, फिर आपने फसल पक गई तो फसल की कटाई की, फिर उसका भंडारण किया। ये जितनी भी एक्टिविटी होती है, जितनी भी गतिविधि होती है, इनको सामूहिक तौर पर सभी क्रिया गतिविधि को क्या कहते हैं, कमेंट करके लिख दो सर, इनको कृषि कहा जाता है। तो फसल उत्पादन से संबंधित जितनी भी क्रिया होती है, गतिविधि होती है, उनको सामूहिक तौर पर पूरे एक साथ कृषि कहा जाता है। कृषि कौन सी क्षेत्र की आर्थिक गतिविधि है? कृषि भी एक आर्थिक गतिविधि है, इसमें भी धन का लेन देन होता है, इसमें भी साथ ही चीजों का इनपुट, कुछ इसमें बीज, अपनी पूरी मजदूरी वगैरह लगाई जाती है और कुछ उसका परिणाम आउटपुट मिलता है। तो ये कैसी गतिविधि है? ये प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि है, ये प्राइमरी सेक्टर की एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। तो कृषि किस क्षेत्र की एक्टिविटी है? कृषि प्राथमिक क्षेत्र की एक्टिविटी है। इसका शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो एग्री अथवा एगर से हुई है, जिसका अर्थ होता है मृदा अर्थात सॉइल, और कल्चर का अर्थ होता है, कल्चर का अर्थ हो जाता है सॉइल को तैयार इत्यादि करना, किसके लिए? फसल उगाने के लिए। तो एग्रीकल्चर शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? एग्री प्लस कल्चर से। चलिए भैया, अब कृषि के अंतर्गत फसल उगाने से संबंधित कौन-कौन सी प्रक्रियाएं होती हैं, सभी लोग ध्यान से देखिएगा, यह टॉपिक पूरा करके ही जाना है।
कि सर बीज बोने के लिए मिट्टी को तैयार करना होता ही नहीं होता है, जिसमें जुताई बुवाई ये सब कुछ। फिर साथ ही सिंचाई करना, सिंचाई होती ना, पलेवा करते हैं, मिट्टी को नमी देते हैं। फिर फसल का रखरखाव, जिसमें घास खरपतवार को काटना पड़ता है, घास खरपतवार की कटाई इत्यादि। फिर जब फसल पक जाती है तो उसको कटाई, और फिर आप उसे कहीं पर भंडारण भी तो करते हो, उसको स्टोर भी तो करते हो, करते हो नहीं करते हो भाई, स्टोर भी तो करते हैं ना फसल को। तो ये सारी एक्टिविटीज किस में आती हैं? सामूहिक तौर पर कृषि के अंतर्गत आती हैं। तो कृषि क्या है समझ में आया? फसल उगाने से संबंधित सभी क्रिया या गतिविधियों को सामूहिक तौर पर क्या कहते हैं? सामूहिक तौर पर क्या कहते हैं? सामूहिक तौर पर याद रखिएगा साथी, कृषि कहते हैं। याद रखिएगा जो पशुपालन है, पशुपालन भी कृषि के अंतर्गत आता है। पशुपालन भी किसके अंतर्गत आता है? कृषि के अंतर्गत ही पशुपालन भी आता है। तो कृषि में याद रखिएगा केवल फसल उत्पादन ही नहीं है, वरन जो पशुपालन और अन्य संबंधित गतिविधि होती हैं, अन्य संबंधित गतिविधि होती हैं। सभी लोग ध्यान दीजिए इधर साथी, दो क्लास जो ऐप पर चालू उनको मैं दिखवा लेता हूं, गलती से हो गई होगी दूसरी। इधर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। मैंने, अरे तुम इधर तो ध्यान दो, तुम्हारा इधर ही ध्यान नहीं है। अर्जुन की तरह तुम्हारा लक्ष्य कहां है? अर्जुन की तरह लक्ष्य है या नहीं है, या दुर्योधन की तरह लक्ष्य है? तो कृषि के अंतर्गत ये सारी एक्टिविटी किसमें आ जाती है? ये सामूहिक तौर पर कृषि के अंतर्गत आती है। ठीक है भैया, कृषि कौन सी क्षेत्र की गतिविधि है? कृषि कौन सी क्षेत्र की गतिविधि है? कृषि प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि है। कृषि के अंतर्गत पशुपालन भी, जो पशुपालन की जो गतिविधि होती है, दूध मांस इत्यादि के लिए जो पशुपालन करते हैं, यह भी साथी कृषि के अंतर्गत आता है, यह भी प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि है। याद रखिएगा भारत में जो कृषि होती है यह राज्य सूची का विषय है। सभी लोग बताइए लिख के कमेंट्स में, भारत में कृषि किसका विषय है? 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 याद रखिएगा भारत में कृषि राज्य सूची का विषय है, स्टेट लिस्ट का विषय है। इसका मतलब कृषि से संबंधित कानून कौन बना सकता है? कृषि से संबंधित कानून कौन बना सकता है? याद रखिएगा भारत में जो एग्रीकल्चर है वो शेड्यूल सेवन के तहत स्टेट लिस्ट या राज्य सूची का विषय है। राज्य विधानमंडल कृषि से संबंधित कानून बना सकता है। राज्य का जो विधानमंडल है वो कृषि से संबंधित कानून बना सकता है।
जो इनकम टैक्स है, इनकम टैक्स एक्ट 1961 के तहत जो केंद्र सरकार आपकी इनकम पर टैक्स लगाती है, उस इनकम में एग्रीकल्चर इनकम शामिल नहीं होती। पूछेगा क्या इनकम टैक्स जिस इनकम पर लगता है उसमें एग्रीकल्चर इनकम शामिल होती है? एग्रीकल्चर इनकम शामिल होती है? आप कहोगे नहीं होती। कृषि आय पर टैक्स लगाने का अधिकार जो है वो याद रखिएगा स्टेट गवर्नमेंट को है। एग्रीकल्चरल इनकम पर एग्रीकल्चरल इनकम पर टैक्स लगाने का अधिकार किसको है? स्टेट गवर्नमेंट का है। क्योंकि एग्रीकल्चर कौन सी सूची का विषय है? एग्रीकल्चर संध्या कौन सी सूची का विषय बेटा? आप कहोगे बाबू स्टेट गवर्नमेंट राज्य सूची का विषय, राज्य विधानमंडल कानून बना सकता है। इसी कारणवश आयकर में जो इनकम टैक्स होती है उसमें आपकी सैलरी से इनकम, जो आपका रेंट आता है, किराया आता है, कुछ भी आता है, वो सारी इनकम इनकम टैक्स में काउंट होती है। लेकिन एग्रीकल्चर इनकम इनकम में काउंट नहीं होती। इस पर टैक्स लगाने का अधिकार राज्य सरकार को है। बहुत बढ़िया। अब आ जाते हैं फसल क्या है। हमने कहा भाई कृषि फसल उत्पादन से संबंधित सभी प्रकार की गतिविधियों को जब एक विशाल बड़े खेत में बड़े पैमाने पर एक ही प्रकार के पौधों को उगाया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? इसे साथी फसल कहते हैं। फसल भी कई प्रकार की होती है। मोनोक्रॉप, जैसे आपने गन्ने की खेती देखी होगी, एक ही प्रकार के पौधे पूरे खेत में। एक आपने इंटरक्रॉपिंग देखी होगी, इंटरक्रॉपिंग देखी होगी, इंटरक्रॉपिंग देखी होगी, गन्ने के साथ आलू बो दिए, गन्ने के साथ क्या बो दिए? आलू। एक से अधिक फसलों को एक साथ बोना। और एक आपने शब्द सुना होगा क्रॉप रोटेशन। क्या सुना होगा? Crop rotation. जैसे आप रबी के सीजन में गेहूं बोते, फिर साथ ही जायद में आप कुछ खरबूज तरबूज इस प्रकार की फसल बो देते, फिर साथ ही आप धान बो देते, बीच में कोई आप लेग्यूम फसल दाल इत्यादि बो देते। क्रॉप रोटेशन से क्या फायदा होता है? क्रॉप रोटेशन से मृदा की उर्वरता, मृदा की उर्वरता बनी रहती है, मृदा की उर्वरता बनी रहती है। क्या होता है कि जो क्रॉप रोटेशन है इससे मृदा की क्या बनी रहती है? उर्वरता बनी रहती है। इंटरक्रॉपिंग होती है जिसमें एक से अधिक फसल एक साथ। आपने अपने गांव में गेहूं के साथ सरसों बोई है, गेहूं के साथ साथ सरसों बोई हुई देखी है, ये इंटरक्रॉपिंग का एक बेहतरीन एग्जाम्पल है। इससे दो फायदे होते हैं कि एक ही खेत में दो अलग-अलग प्रकार के पोषक तत्वों का उपयोग करके बड़ी होने वाली फसल को आप बो सकते हैं, दोनों का एक कार्य हो जाता है। और अगर एक फसल किसी बीमारी इत्यादि के कारण चपेट में भी आ गई तो दूसरी फसल से आपको इनकम हो जाती है, किसान की इनकम बनी रहती है। समझ रहे हैं मेरी बात?
यह बात आपको समझ में आ रही है? यह बात आपको समझ में आ रही है? चलिए भैया, कभी कभी आपने देखा होगा कि खेत है, खेत की आपने पलेवा की और पलेवा के पलेवा आपको बोने में समय लग रहा है, तो जो खेत सूख जाता है, नमी उड़ जाती है, वाष्प बन जाता है। तो यहां पर साथी एक वर्ड होता है मल्चिंग। एक वर्ड क्या होता है? मल्चिंग। मल्चिंग में क्या करते हैं कि जो खरपतवार इत्यादि होती है, जो खरपतवार इत्यादि जो ये अपनी गन्ने की पताई वगैरह होती है, इसे खेत पर बिछा देते हैं, जिससे जो नमी है वो सूखती नहीं है, नमी सूखती नहीं है, जो नमी होती है वो सूखती नहीं है। तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा खेत की जो नमी होती है उसको सूखने से बचाया जाता है, जो उसको सूखने से बचाया जाता है, इसे क्या कहते हैं? घास या झाड़ फूस से, घास या झाड़ फूस से आप किसी फसल, किसी खेत की जो ऊपर की परत होती है उसको ढक देते हैं, जिससे नमी सूखने से बच जाए या हवा उसकी ऊपरी मिट्टी को उड़ा के ना लेकर जाए। ये किस प्रकार से क्यों करते हो मल्चिंग? कि सर नमी सूखने से बचाने के लिए। और अगर मल्चिंग करेंगे तो जो किसान का मित्र होता है केंचुआ, किसान का जो मित्र होता है केंचुआ, इसकी एक्टिविटी भी बढ़ जाती है, फसल की उर्वरता बढ़ाने में और मदद मिलती है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? यहां तक किसी को कोई दिक्कत? चार चीजों को उत्तर दो। जो कृषि होती है ये कौन सी क्षेत्र की गतिविधि है, किस आर्थिक क्षेत्र की गतिविधि है, ये किस सूची का विषय है, इस पर टैक्स लगाने पर जो कृषि आय है इस पर टैक्स लगाने का अधिकार किसका है, कृषि आय पर टैक्स लगाने का अधिकार किसका है, कृषि आय पर टैक्स लगाने का अधिकार किसका है, और यह किस क्षेत्र की गतिविधि है, यह किस क्षेत्र की गतिविधि है। क्लास में याद करा दूंगा, थोड़ा रुके रहना, स्पीड भी बढ़ाऊंगा, ज्यादा स्पीड के चक्कर में मत रहना, पेपर में कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए, पेपर में कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए। मल्चिंग, अगर आप किसी खेत की टॉप सॉइल, टॉप सॉइल समझते हो ना, ऊपरी परत जो होती है मृदा की, मृदा की मिट्टी की ऊपरी परत, यदि इस पर घास फूस झाड़ी वगैरह लगा देते हो, झाड़ी इत्यादि से ढक देते हो, तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, यह प्रक्रिया, ये साथी कहोगे प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि है। किस क्षेत्र की? प्राइमरी क्षेत्र की एक्टिविटी है। कौन सी सूची? लिस्ट दो राज्य सूची का विषय है, लिस्ट दो राज्य सूची का विषय है।
ये कृषि आय पर टैक्स लगाने का अधिकार किसका है? इससे संबंधित राज्य विधानमंडल कानून बना सकता है। और टॉप सॉइल को यदि घास फूस झाड़ी इत्यादि से ढक देते हैं तो ये क्या कहलाती है? ये मल्चिंग कहलाती है। ये क्या कहलाती है? ये मल्चिंग कहलाती है। मजा आया? आगे बढ़े। चलिए भैया, अब आ जाते कृषि उत्पाद। कई प्रकार के कृषि उत्पाद आपको मिलेंगे। कुछ कृषि उत्पाद ये साथी खाने के काम आते हैं, इनको फूड भी कह सकते हो, फूड प्रोडक्ट। और कुछ साथी नॉन फूड होते हैं, कुछ नॉन फूड होते हैं। कृषि से कई प्रकार के उत्पाद मिलते हैं, कुछ फूड खाद्य, कुछ नॉन फूड। जैसे खाद्य में आ जाते हैं अनाज, अनाज में आ जाता है गेहूं, चावल इत्यादि। अनाज में क्या जाता है सर? गेहूं, चावल आदि, दाल, फल, सब्जी, शहद, दूध, अंडे, चीनी, मसाले, ये सब खाने वाली चीजें। और एक खाद्य जैसे फाइबर क्रॉप, फाइबर क्रॉप में क्या जाती हैं? जूट और कपास, जिससे धागे बनते हैं, लकड़ी जिसको हम लोग काष्ठ भी कहते हैं, फर्नीचर इत्यादि, टिम्बर, चमड़ा, खाद, ये सब भी हमें कृषि उत्पाद ये, ये भी हमें कृषि से मिलते हैं। तो आप जान सकते हैं कि कृषि हमारे लिए कितनी उपयोगी है, कृषि हमारे लिए कितनी उपयोगी है, कृषि साथी हमारे लिए कितनी उपयोगी है। यह बात आपकी खोपड़ी में घुसी, कृषि हमारे लिए कितनी उपयोगी है, यह बात आपके दिमाग में घुसी। अब कृषि का भारत में और उत्तर प्रदेश में महत्व क्या है, दो मिनट बाद सीखोगे। पहले फसल से संबंधित कुछ कर लेते हैं। हमने कहा फसलों के कई प्रकार होते हैं, फसल आप उगाते हैं कई प्रकार होते हैं। कुछ फसल अनाज के लिए उगाई जाती है, कुछ फसल उसके तेल के लिए उगाई जाती है, कुछ फसल उससे फाइबर प्राप्त करने के लिए उगाई जाती है, उगाई जाती है ना। तो फसल का वर्गीकरण भी कई प्रकार से किया जाता है। एक होता है उसका उपयोग कैसा होगा, फसल आप उगा क्यों रहे हो। जैसे खाद्य फसलें होती हैं, जैसे नकदी फसलें होती हैं, जैसे बागवानी फसलें होती हैं, प्लांटेशन, और ये बागवानी जो फल फूल सब्जी होती हैं, क्या होती है? फल फूल सब्जी। तो फसलों का एक वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है कि आप फसलों को उगा क्यों रहे हो, किस लिए उगा रहे हो। जैसे आप देखेंगे <coughs> खाद्य फसलों में बताइए पांच एग्जांपल दीजिए, गेहूं, चावल, दाल, और जो आपकी ये तिलहन वाली फसलें होती हैं, जैसे तिलहन वाली फसलें होती हैं सरसों इत्यादि, तिलहन वाली फसलें होती हैं, तो ये खाद्य फसलें हो गई। इनको किस लिए उगा रहे हो? गन्ना इत्यादि।
ये तिलहन, इनको किस लिए उगा रहे हो? इनको उगा रहे हो खाने के लिए। इसका प्रयोग मुख्य तौर पर फूड क्रॉप, फूड के तौर पर किया जाता है। जो नकदी क्रॉप होती हैं, जिसको कैश क्रॉप कहते हैं, क्या कहते हैं? Cash crop. कैश क्रॉप में क्या होता है साथी, इनको बाजार में बेचने के मकसद से, इनको किस लिए उगाते हैं? बाजार में बेचने के उद्देश्य से। नकदी, नगद मतलब कैश की प्राप्ति हो जाए, ट्रिक याद रखना, बाजार में बेचने के उद्देश्य से उगाते हैं। ये हो जाती है जैसी हमारी गन्ना, गन्ना फूड क्रॉप में ना आकर कैश क्रॉप में रखते हैं, क्योंकि गन्ने को मील पर बेचकर पैसा आता है। तो गन्ना कैसी क्रॉप है? गन्ना नकदी फसल है। गन्ना कैसी फसल है? नकदी फसल है। इसके अलावा और भी बहुत सारी, जैसे जूट, कपास, इस सबको आप बेचने के मकसद से, ऐसा नहीं कि इसका घर पर उपयोग करोगे भाई, गन्ना कितने खा लोगे आप, तो इसका उद्देश्य बेचना होता है। याद रखिएगा, गन्ना उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल है। लिख लो कहीं पर, गन्ना उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल है। तो अगर आपसे कोई पूछे उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल क्या है, तो आपका उत्तर क्या आएगा? उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल क्या है? नेहा वर्मा बेटा भी तेरे आंखों से हंसते हुए आंसू निकल रहे हैं ना इमोजी में, पेपर दे के आएगी और बेटी अगर यहां ध्यान नहीं दिया ना, ओ बेटी नेहा, तेरी आंखों से आठ आठ आंसू निकलेंगे और रोज इस बात का पश्चाताप करेगी कि कोई व्यक्ति पढ़ा रहा था इतना इंपॉर्टेंट, काश मैं पढ़ लेती, काश मैं पढ़ लेती। चलिए, प्लांटेशन, जिनको साथी बड़े पैमाने पर, जिनको बड़े पैमाने पर जो प्लांटेशन होती है, जैसे चाय, बागानी फसलें जिनको कहते हैं, बागानी फसलें जिनको कहते हैं, चाय के बागान जिनको बागानों में उगाया जाता है, जैसे चाय कॉफी, जैसे चाय कॉफी मसाले इत्यादि, इनके बड़े बड़े बागान होते हैं। और बागवानी फसलें, फल फूल सब्जी, बागवानी फसलें, फल फूल सब्जी। तो अच्छे से याद रखेगा, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल क्या है? गन्ना है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल क्या है? गन्ना है। चलिए, एक तो आधार हो गया, उसका उपयोग कैसे करोगे, किस मकसद से उगा रहे हो, उद्देश्य क्या है। एक फसलों का वर्गीकरण मौसम के आधार पर किया जा रहा है कि आप किस मौसम में कौन सी फसल उगा रहे हो, आप किस मौसम में कौन सी फसल उगा रहे हो, आप किस मौसम में कौन सी फसल उगा रहे हो। ध्यान दीजिएगा इधर, तो इसमें भारत में मौसम के आधार पर या फसलों के कितने प्रमुख मौसम होते हैं? भारत में कितने प्रमुख फसल मौसम है? कितने प्रमुख फसल मौसम है? मतलब मौसम के आधार पर देखें तो भारत में प्रमुख फसल मौसम कितने हैं, कितने फसल प्रमुख हैं? ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप कहोगे सर तीन, रबी, रबी, खरीफ, रबी, खरीफ, और तीसरा क्या हो जाता है? जायद का मौसम। तो भारत में कितने फसल से संबंधित मौसम है? तीन मौसम है। कितने? तीन। रबी की फसल की याद रखिएगा, रबी की फसल की याद रखिएगा। इसकी बुवाई कब की जाती है? सितंबर से अक्टूबर, जब मानसून उतर जाता है। सितंबर में मानसून चला गया, फिर इसकी बुवाई होनी शुरू होती है, अक्टूबर तक जाके बुवाई खत्म हो जाती है। इसकी कटाई मार्च के एंड में, अप्रैल की शुरुआत में, कुछ लोग मई तक जाके भी काटते हैं, लेकिन मार्च अप्रैल में इसमें मुख्य तौर पर इसकी कटाई होती है। तो इसकी बुवाई कब होती है? रबी की फसल की बुवाई कब होती है? रबी की फसल की बुवाई याद रखिएगा सितंबर से अक्टूबर, कटाई मार्च से अप्रैल। बुवाई के समय पर कैसा मौसम चाहिए? थोड़ा सा ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा ठंडा, लेकिन जब ये उग जाते हैं इनको बड़ा होने के लिए ठंडा मौसम चाहिए। और कटाई पर कैसा मौसम चाहिए? कटाई पर इनको याद रखिएगा गर्म मौसम चाहिए। मुख्य फसलें, एक क्वेश्चन सौ परसेंट पूछेगा, एक क्वेश्चन किसी शिफ्ट में आपसे फसल के मौसम से पूछेगा। तो गेहूं, व्हीट, अंग्रेज वालों लिख लो, अंग्रेज, व्हीट, बार्ले, मस्टर्ड, ग्राम या चिकपी भी बोल देते हैं, मटर, आलू, मसूर, लेंटिल, अलसी, लिनसीड, लाही, रेपसीड, कुसुम, कुसुम, ये याद रखिएगा साथी, ये कैसी है? ये कैसी है? सेफ्लावर बोल देते हैं। कुसुम को क्या बोल देते हैं? सेफ्लावर बोल देते हैं। ये सारी की सारी रबी की फसल है। तो रबी की कितनी लिखा दी मैंने? आठ दस लिखा दी। रबी गेहूं, जौ, गेहूं, जौ, सरसों। गेहूं के समय तुमने सरसों के वो देखे होंगे, गेहूं, जौ, सरसों, सरसों से मिलती जुलती है लाही, तिल, तिल, अलसी, अलसी, तिल नहीं अलसी, लिनसीड, <coughs> मसूर, आलू, कुसुम फ्लावर, मटर, चना, ये सारी की सारी कैसी हैं? ये सारी की सारी रबी की फसल हैं। फिर से सुन लो, गेहूं, जौ, चना, सरसों, मटर, लाही, कुसुम और क्या नाम है, अलसी, मसूर, आलू, ये सारी की सारी कैसी हैं? रबी की फसल हैं।
दूसरी हो जाती है खरीफ की फसल। दूसरी क्या हो जाती है? खरीफ सीजन की फसल। दूसरी हो जाती है खरीफ। इनको मानसून सीजन की फसल भी कहते हैं, मानसूनी फसलें। इनको पानी ज्यादा चाहिए। कौन कौन सी हो जाती है? इनकी बुवाई कब हो जाती है? जून जुलाई, जब भारत में मानसून प्रवेश करता है। कटाई कब होती है? अक्टूबर नवंबर तक जाकर। कटाई कब होती है? अक्टूबर नवंबर। इसकी प्रमुख फसलें हैं धान, धान जिसको पैडी क्रॉप होती है धान की, और उससे मिलता क्या है? उससे मिलता है चावल। तो धान, कॉटन, कपास, मूंग, उड़द, मक्का। मक्का भी याद रखिएगा भारत में खरीफ की फसल है। बाजरा, ज्वार, ज्वार बाजरा एक साथ बोली जाती है। मूंगफली, लाही अलग थी, रागी अलग है। तूर अथवा अरहर की दाल इकतालीस पांच सौ बीस में पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस दाल को तूर की दाल भी कहते हैं? सबका गलत था ये। अरहर की दाल को तूर की दाल भी कहते हैं। सोयाबीन और तिल, सोयाबीन और तिल, ये सब कैसी फसलें? ये खरीफ की फसलें। धान, कपास, धान कपास याद रखिएगा, धान, कपास, मूंगफली, अरहर जिसको तूर की दाल भी कहते हैं, मूंग, उड़द, मूंग, उड़द। इसके अलावा क्या क्या जाता है? मक्का, बाजरा, ज्वार, मक्का, बाजरा, ज्वार, सोयाबीन। ये सब भारत में कैसी फसलें? ये सब खरीफ की फसलें। ये सब कैसी फसलें? खरीफ की फसलें। धान, कपास, मूंग, उड़द, तूर या अरहर की दाल, सोयाबीन, तिल, सोयाबीन, तिल। दूसरी तरफ ज्वार, बाजरा, मक्का, ये सब कैसी हैं? याद रखिएगा खरीफ की फसलें। कैसी हैं? खरीफ की फसलें। तीसरी आ जाती है जायद की फसल। रबी और रबी की कटाई के बाद में और खरीफ की बुवाई से पहले बीच में ये 60 से 80 दिन का एक समय मिल जाता है। इस शॉर्ट मौसम में, इस बहुत ही छोटे समय के लिए, इस छोटी कालावधि के लिए एक मौसम आ जाता है जिसको जायद की फसल भी कहते हैं, जिसको जायद की फसल भी कहते हैं। ये मार्च अप्रैल में बोई जाती है और मई जून में काटी जाती है, तो बहुत ही कम समय मिलता है। इसमें खरबूज, तरबूज, खीरा, ककड़ी, भिंडी, खरबूज, तरबूज, खीरा, ककड़ी, इस प्रकार की जो फसलें हैं, करेला, ये सब किसमें काउंट होती हैं? याद रखिएगा ये जायद की फसल में काउंट होती है। ये किसकी फसल में काउंट होती है? जायद की फसल में। तो भारत में कृषि से संबंधित कितने मौसम हैं? भारत में कृषि से संबंधित कितने मौसम हैं?
कितने मौसम है बताइए साथी, कृषि से संबंधित कितने मौसम है? आप कहोगे सर तीन मौसम है। कैसे मौसम है? तीन मौसम। <coughs> अब आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बहुत ज्यादा चर्चा में है, यहां पर मैं आपको कुछ फसलों और उन फसलों के प्रकार बता रहा हूं किसमें, जैसे चावल, गेहूं, जौ, जई। चावल, गेहूं, जौ, जई। ये बताइए जई कौन से सीजन की फसल है? जई कौन से सीजन की फसल है? जई ये भी साथी रबी सीजन की फसल है, ओट्स भी कह देते हैं। जई को क्या कह देते हैं? ओट्स भी कह देते हैं। ये अनाज माने जाते हैं, इनको क्या कहा जाता है? सीरियल्स। चावल, गेहूं, जौ, जई, इनको सीरियल्स कहा जाता है। एक होते हैं मोटे अनाज, जिनको साथी हम लोग श्री अन्न के नाम से भी जानते हैं। इसको किससे? मिलेट्स। इसको क्या कहते हैं? मिलेट्स। अब सभी जानते हैं कि भारत सरकार मिलेट्स को कितना बढ़ावा देती है। भारत सरकार मिलेट्स को कितना बढ़ावा देती है यह बताइए। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स या मोटे अनाज का अंतरराष्ट्रीय वर्ष कौन से वर्ष को घोषित किया गया? मोटे अनाज का अंतरराष्ट्रीय वर्ष यह किस वर्ष को घोषित किया गया था? मोटे अनाज को प्रधानमंत्री जी ने श्री अन्न भी कहा है। मोटे अनाज ये कई प्रकार से फायदेमंद होते हैं, ये विषम परिस्थितियों में भी उग जाते हैं, बहुत कम पानी इनके लिए उगने के लिए चाहिए होता है, और कई प्रकार के विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर, बहुत सारे पोषक तत्व इनमें होते हैं। मोटे अनाज का अंतरराष्ट्रीय वर्ष साल 2023 को, साल 2023 को मोटे अनाजों का अंतरराष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। कौन से वर्ष को? साल 2023 को। ये कुछ हैं, इनके मैं वैज्ञानिक नाम भी बता रहा हूं, हो सकता है आपसे पूछ ले, ध्यान दीजिएगा। बाजरा सबसे प्रमुख मोटा अनाज है, कुछ अन्य होते हैं छोटे, कुछ मोटे अनाज मिलेट्स। बाजरा, बाजरे का हो जाता है पेनिसेटम ग्लोकम, पेनिसेटम बाजरा ग्लोकम। तो ग्लू ग्लो आपने वो देखी होगी, वो लगा दो, चिपकाने वाली जो होती है, आ, आ, कुछ बोलते हैं ना उसको, फेविकॉल जैसी आती है, तो वहीं से याद करना बाजरा, बाज वो चीज चिपका दी ग्लू को, वहां से याद कर लेना। इसको पर्ल मिलेट कहते हैं, और चिपकाने से कोई चीज सेट हो गई, बाजरा। जवार जिसको सरगम भी कहा जाता है, ज्वार, तो यहां पे तो नाम ही है सरगम बाई कलर, सरगम बाई कलर, सफेद ज्वार भी होती है, लाल ज्वार भी होती है, आपने बोई होगी घर में। रागी जिसको फिंगर मिलेट कहते हैं, फिंगर मिलेट, एलुसिनियन कोर काना, एलुसिनियन रागी, राग मेरे कान में नहीं आ रहे, कान में मेरे में राग नहीं आ रहे, कान में मेरे में राग नहीं आ रहे। जवार का, जवार का कलर विजन हो गया, जवार को कलर विजन हो गया। जरा कम बोल, जरा कम बोल, देखो आप चाहो तो ट्रिक से याद कर सकते हो। बाजरा, जरा कम बोल ग्लो कम। जवार, जवार आदमी होता है ना, जवार, जवार को कलर विजन हो गया सर। रागी, सर मेरे कानों में राग सुनाई नहीं दे रहे, मेरे कानों में राग सुनाई नहीं दे रहे। ये तो हो गए तीन जो मोटे मिलेट्स में भी मोटे होते हैं, और बाकी क्या होते हैं ये साथी लगभग याद रखिएगा, ये पांच के करीब होते हैं। छोटा बाजरा स्मॉल मिलेट्स कहते हैं। कंगनी या फॉक्सटेल मिलेट, कंगनी या फॉक्सटेल मिलेट, इसका नहीं भी लिखोगे चल जाएगा। सावा जिसको बार्नयार्ड मिलेट भी कहते हैं, कोडो मिलेट, चीना और कुटकी। तो कंगनी, सावा, कोडो, चीना, कुटकी, कंगनी, सावा, कोडो, चीना, कुटकी, ये छोटे बाजरे होते हैं। और दो बिल्कुल ही छदम, बहुत ही दो स्यूडो मिलेट होते हैं, बकव्हीट जिसको कूटू बोलते हैं, कूटू का आटा तो आपने खाया होगा, और एमारेंथम्स जिसको चौलाई कहते हैं। तो कूटू और चौलाई ये साथी स्यूडो मिलेट्स कहे जाते हैं। कूटू और चौलाई इनको स्यूडो मिलेट्स, इनके वैज्ञानिक नाम मत याद करना। बाजरा, ज्वार, रागी तीनों के, तो रागी का काना, जरा कंबोल और ज्वार का कलर खराब हो गया, वहां से याद कर लेना। कंगनी, कंगनी, सावा, कोडो, चीना, कुटकी, ये छोटे बाजरे होते हैं, स्मॉल मिलेट। और बकवीट जिसको कूटू कहते हैं और एमारंथस जिसको चौलाई कहते हैं, ये भी साथी स्यूडो मिलेट्स होते हैं, छदम मिलेट्स। चले भैया तीसरे आ जाते हैं पल्सेस या लेग्यूम, चना, अड़हर, मूंग, उड़द, मसूर, मटर, इनको दाल की श्रेणी में रखा जाता है। इनको किस श्रेणी में रखा जाता है? दलहन। इनको लेग्यूम भी क्यों कहते हैं? इनकी जो साथी जड़ होती है, इनकी जड़ों पर एक नोड्यूल्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? नोड्यूल्स। इस नोड्यूल्स में एक जीवाणु पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जीवाणु। जी, जीवाणु। इस जीवाणु का काम क्या होता है? नाइट्रोजन को फिक्स करना, नाइट्रोजन को फिक्स करना, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण भी कहते हैं। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करके उस रूप में बदल देता है जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन को यूज करते हैं। पौधे क्या करते हैं? नाइट्रोजन को यूज करते हैं, और पौधे नाइट्रोजन को यूज करके क्या बनाते हैं? प्रोटीन बनाते हैं। तो जो दाल और लेग्यूम होते हैं ये किसका प्रमुख स्रोत होते हैं? ये प्रोटीन का प्रमुख स्रोत होते हैं। तो दाल या लेग्यूम जो होती हैं ये किसका स्रोत मानी जाती हैं? और ये बताइए इस बैक्टीरिया को क्या कहते हैं जो लेग्यूम्स की रूट नोड्यूल्स में पाया जाता है, जो लेग्यूम्स की रूट नोड्यूल्स में पाया जाता है। इस बैक्टीरिया को क्या कहते हैं? इस बैक्टीरिया को क्या कहते हैं? याद रखिएगा, इसको राइजोबियम बैक्टीरिया कहते हैं। इसको क्या कहते हैं साथी? Rhizobium bacteria. इस बैक्टीरिया का नाम क्या होता है? राइजोबियम। और इस वजह से हवा की नाइट्रोजन को प्रोटीन में बदलने का काम करते हैं। इसलिए किसका अच्छा स्रोत होती है? यह प्रोटीन का अच्छा स्रोत होती है, राइजोबियम बैक्टीरिया कहते हैं। कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनका उपयोग उनसे मिले तेल, उनसे क्या प्राप्त होता है? तेल प्राप्त होता है, जैसे सरसों, सूरजमुखी, मूंगफली इत्यादि। रूट क्रॉप, शकरकंद, गाजर, मूली, इनकी जड़ हम लोग खाते हैं, इनको साथी कंद फसल भी कहते हैं। ट्यूबर क्रॉप, आलू और साबूदाना, आलू और साबूदाना, ये कैसी क्रॉप होती हैं? ये ट्यूबर क्रॉप होती हैं। शकरकंद जिसको <coughs> गाजर, मूली, ये साथी रूट क्रॉप हो जाती है। शुगर, जिनसे चीनी वाले पदार्थों की प्राप्ति होती है, गन्ना और चुकंदर, और ये होती है चारा क्रॉप, चारा। बरसिम, किस किसने गांव में बरसिम काटी है, रिजका काटा है, जई घास, ये चारा क्रॉप होती है जो पशुओं के चारे के काम आती है, जो पशुओं के चारे के काम आती है। जो किसके काम आती है साथी? अब कहोगे भैया पशुओं के चारे के काम आती है। किसके काम आती है? पशुओं के चारे के। चलिए, कुछ प्लांटेशन या बागानी फसलें होती हैं जिनको बड़े-बड़े बगीचों में बोया जाता है, जैसे चाय, रबड़, कॉफी, नारियल, केला। चाय, रबड़, कॉफी, नारियल, केला। अब जैसे एग्रीकल्चर में हमने कहा मिट्टी को तैयार करना, फिर उसमें फसल उगाना, कल्चर से संबंधित और भी कई शब्द आते हैं जिनके बारे में अक्सर पूछ लेता है। जैसे पूछ ले मोरी कल्चर, ये किससे संबंधित है, मोरी कल्चर में किसकी खेती की जाती है, तो क्या उत्तर दोगे? ध्यान से पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक हो जाता है सेरी कल्चर, सैसे सेरी और सैसे सिल्क, अच्छे से याद रखिएगा। सेरी कल्चर में सिल्क वॉर्म की खेती की जाती है। जो सिल्क का कीड़ा होता है, रेशम कीट होता है, उसको वाणिज्यिक पैमाने पर, कमर्शियल पैमाने पर उसको उगाया जाता है, उसको पैदा किया जाता है, जिससे कि रेशम का उत्पादन ज्यादा से ज्यादा हो सक-, हो सके, सिल्क का उत्पादन ज्यादा से ज्यादा हो सके। तो सेरीकल्चर किससे संबंधित है? सेरीकल्चर किससे संबंधित है सर? रेशम कीट की व्यावसायिक खेती से। दूसरा आ जाता है साथी फिशी कल्चर। फिशी कल्चर शब्द किससे संबंधित है? मछली पालन, जो बड़े-बड़े टैंक तालाबों में मछली का व्यावसायिक पालन किया जाता है, फिशी कल्चर। फिशी की स्पेलिंग होती है P I S C I.
तीसरा आ जाता है विटीकल्चर। तीसरा क्या जाता है? विटीकल्चर, अंगूर की बड़ी पैमाने पर खेती। पहले अंगूर की खेती होगी, फिर अंगूर को सड़ाया जाएगा और फिर अंगूर से अंगूर की रानी का जन्म होगा शराब का। तो अंगूर की बड़े पैमाने पर खेती क्या कही जाती है? विटीकल्चर। विटीकल्चर तो याद रखिएगा, विटीकल्चर अंगूर की खेती, फिशीकल्चर मछली पालन, शेरीकल्चर रेशम कीट की व्यावसायिक खेती, रेशम कीट की व्यावसायिक खेती। इसी में कहा जाता है एपीकल्चर। एपीकल्चर में याद रखिएगा मधुमक्खी पालन, शहद के लिए मधुमक्खी को पालना, हनी बी को। एक हो जाती है पोमोलॉजी। याद रखिएगा जो बागवानी होती है, जो हॉर्टिकल्चर होता है, जिसको बागवानी या हॉर्टिकल्चर कहते हैं। हॉर्टिकल्चर में फल फूल सब्जी इत्यादि की खेती की जाती है। हॉर्टिकल्चर में किसकी खेती की जाती है? फल फूल सब्जी। इसमें यदि आप फलदार फसलों की खेती करो, ऐसी फसलें जो फल दें, जो फ्रूट दें, उसको पोमोलॉजी। तो पोमोग्रेनेट, जो पोमोग्रेनेट होता है जिसको अनार कहते हैं, अनार एक फल तो है, वहां से याद कर लेना। ओलेरीकल्चर, सब्जियों की खेती को क्या कहा जाता है? व्यावसायिक खेती। सब्जियों की व्यावसायिक खेती को क्या कहा जाता है? ओलेरीकल्चर। और फूलों की व्यावसायिक खेती को क्या कहा जाता है सर? फ्लोरीकल्चर। फ्लोरीकल्चर। इसी प्रकार एग्रोस्टोलॉजी, घास का अध्ययन, चारा इत्यादि के लिए घास की स्टडी को क्या कहते हैं? एग्रोस्टोलॉजी कहते हैं। बहुत ध्यान से सब कुछ पढ़िएगा। सेरीकल्चर किससे संबंधित है? सिल्क की खेती। सेरीकल्चर सिल्क से संबंधित है। फिशीकल्चर मछली पालन, विटीकल्चर अंगूर, एपीकल्चर मधुमक्खी, एपीकल्चर मधुमक्खी, जबकि साथी पोमोलॉजी फलदार वृक्षों की खेती, फलदार जो फल देते हो ऐसी फसलों की खेती, जबकि फ्लोरिकल्चर फ्लोर फ्लावर फूलों की खेती, ओलेरीकल्चर सब्जियों की खेती, ओलेरीकल्चर वेजिटेबल्स। और एग्रोस्ट्रोलॉजी क्या होता है? सभी लोग उत्तर दीजिएगा। घास का अध्ययन, घास की खेती। मजा आया यहां तक? सारा पेपर फंसा दोगे इस बार। एक बार सब लिख दो, वर्दी मेरा जुनून। और मां बाप की कसम दे रहा हूं, अगर एक भी क्लास छोड़ के गया, एक भी क्लास छोड़ के गया। <coughs> आर्बोरिकल्चर, आर्बोरिकल्चर, आर्बोरिकल्चर में साथी पेड़, झाड़ी, लता इत्यादि का अध्ययन, इसकी खेती की जाती है। जो ये सजावटी लताएं जो होती हैं, आपने देखा होगा ना किसी के घर पर सजावटी बेल होती है, तो सजावटी बेल इत्यादि की खेती आर्बोरिकल्चर, सजावटी बेल की खेती arboriculture. Silviculture most most important, सिल्वीकल्चर, जहां लकड़ी के लिए कि फर्नीचर इत्यादि और कई देशों में लकड़ी का प्रयोग घर बनाने के लिए किया जाता है, तो वहां वृक्षों की खेती हो जाती है। वहां ट्रीज को बिल्कुल लकड़ी के मकसद से उगाया जाता है, फिर काटकर फिर नए पेड़ उगाए जाते हैं। मोरी कल्चर याद रखिएगा, शहतूत की खेती, जो शहतूत होते हैं, शहतूत की खेती, और इसी शहतूत को कौन खाता है? सिल्क वॉर्म, रेशम का कीड़ा, और फिर वो रेशम का उत्पादन करता है। फिर वो किसका उत्पादन करता है? रेशम का उत्पादन करता है। तो अच्छे से याद रखिएगा साथी, सिल्वी, सिल्वी और सेरी दोनों में थोड़ा सा अंतर है। सेरी तो ऐसे लगेगा सिल्क की साड़ी, सेरी साड़ी, वहां से याद रखना। और सिल्वी तो सुनने में ऐसे लगता है कि सिल्क वॉर्म सिल्वी, सिल्वी ऐसे समझो लकड़ी वाले पेड़ों की खेती, वृक्षों की खेती, वृक्षों की खेती, समझ रहे मेरी बात? तो ये कुछ कल्चर लगा होता है जो बहुत ज्यादा आपसे पूछा गया है, पेपर में पूछा जाता है। एक बार अगर मैं इसको रिपीट कराऊं तो बताइए, अंगूर की खेती को क्या कहते हैं? अंगूर की खेती को क्या कहते हैं? सिल्क वॉर्म या रेशम कीट की खेती को क्या कहते हैं? जो शहतूत होते हैं इसकी खेती को क्या कहते हैं? फलदार वृक्षों की खेती, ऐसी फसल जो फल देती हो, फ्रूट्स देती हो। सब्जी को उगाना क्या कहा जाता है? सब्जी को उगाना क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, फूलों की खेती, पुष्प, फ्लावर्स की खेती क्या कहलाती है? फ्लावर्स की खेती क्या कहलाती है? वृक्षों की खेती क्या कहता, कहलाती है? लता, पेड़, बेल इत्यादि, लता इत्यादि, बेल इत्यादि की खेती क्या कहलाती है? बेल इत्यादि की खेती क्या कहलाती है? मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी पालन का बताइए साथी, मधुमक्खी पालन का बताना है सबको आपको। <coughs> मत्स्य पालन, जिसको मछली पालन भी कहते हैं, मछली पालन व्यावसायिक स्तर पर, मछली पालन व्यावसायिक स्तर पर मछली पालन। तो मैंने कहा अंगूर की खेती विटीकल्चर, सिल्क वॉर्म सेरीकल्चर, शहतूत मलबरी मतलब मोरी कल्चर, फलदार वृक्ष, फल की बात हो रही है पोमोग्रेनेट, पोमोलॉजी, सब्जी ओलेरी कल्चर, ओलेरी, फूल फ्लोरिकल्चर, वृक्ष सिल्वी कल्चर, सिल्वी, पेड़ लता बेल आर्बोरिय, मधुमक्खी एपीकल्चर, मत्स्य फिशी कल्चर, मत्स्य फिशी कल्चर। याद हुए ये? ये याद हुए क्योंकि अब रिवीजन के लिए टाइम नहीं मिलेगा। साथ साथ याद करेंगे, साथ साथ याद करेंगे। अब आ जाते हैं साथी खेती के प्रकार, कृषि के प्रकार, क्योंकि जनता जो है कृषि के कई प्रकार होते हैं। ये एनसीईआरटी से कराऊंगा, थोड़ा कुछ तो दिख रहा होगा, थोड़ा थोड़ा ध्यान देना क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, वहां पे आपको शब्दों में नहीं लिखना कुछ भी, शब्दों में नहीं लिखना कुछ भी, लेकिन फिर भी ध्यान देकर चलना। खेती के कई प्रकार होते हैं, कई मकसद से खेती की जाती है। एक होती है साथी प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि, इसको प्राइमरी सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर कहते हैं, सबसिस्टेंस फार्मिंग भी कह देते हैं और सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर भी कह देते हैं। फार्मिंग सबसिस्टेंस का मतलब है, प्राथमिक का मतलब है कि इसमें पुराने यंत्र, पुराने औजार, पुराने हल इत्यादि, इसमें जो मजदूरी होती है, जो फिजिकल मजदूरी है, इसका ज्यादा, फिजिकल मजदूरी का ज्यादा यूज, मजदूरी का ज्यादा उपयोग, इसमें कृषि यंत्रों का उपयोग ज्यादा होता है, मतलब कृषि यंत्रों का कम प्रयोग होता है, इसमें मजदूरी का ज्यादा प्रयोग, और केवल अपने, केवल अपने जीवन निर्वाह के लिए उतना ही सामान उगाया जाता है जितना कि जीवन जीने के लिए आवश्यक है। बाजार में बेचने के मकसद से खेती नहीं की जाती, बाजार में बेचने के मकसद से खेती नहीं की जाती। तो भारत की कृषि के, कृषि में अभी भी कुछ भागों में प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि भूमि के छोटे छोटे टुकड़ों पर आदिम कृषि औजारों से, पुराने जमाने के औजारों से, जैसे लकड़ी के हल, डाव और खुदाई करने वाली छड़ी तथा परिवार अथवा समुदाय, पूरा कबीला, पूरे सब लोग मिलके गांव के लोग एक साथ इकट्ठे होकर किसी छोटे से खेत को जुताई वगैरह करते, बीज बोते, और इस प्रकार जो खेती होती है उसे क्या कहते हैं? प्रारंभिक जीविका निर्वाह। यह ज्यादातर मानसून बारिश पर, मृदा की प्राकृतिक उर्वरता और फसल उगाने के लिए अन्य पर्यावरणीय परिस्थितियों की उपयुक्तता पर निर्भर करती है। अगर मानसूनी बारिश नहीं हुई तो ये फसल फेल हो गई। समझे मेरी बात? इसको साथी कर्तन और दहन प्रणाली भी कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये जो प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि होती है, रुके रहना क्योंकि गधे जिनको कम समझ में आएगा छोड़ के जाएंगे, वो कांस्टेबल नहीं बनेंगे। ये तो बेस्ट चुनने का टेस्ट है। साठ हजार दो सौ चौवालीस अड़तालीस लाख में से बेस्ट। ये बताइए, ये जो टेस्ट है तुम्हारा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड सत्रह अठारह फरवरी को लेगा, ये अड़तालीस लाख में से कैसे नौजवान युवक युवतियों को चुनने का टेस्ट है? सोचो, गधों को या घोड़ों को या बेस्ट, उन अड़तालीस लाख में सबसे बेस्ट। एक बात बता दो, और बेस्ट कौन होंगे? जो हर परिस्थिति में टिके रहेंगे, समझेंगे, पूछेंगे, रुके रहेंगे। चलिए भैया, इसी को क्या कहते हैं? जो प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृषि होती है, जो पुराने जमाने के औजारों से और अपने ही परिवार के श्रम या सामुदायिक श्रम से की जाती है और जिसमें पर्यावरणीय परिस्थिति बहुत मायने रखती है, इसको स्लैश एंड बर्न, काटो और जलाओ खेती भी कहते हैं, कर्तन दहन भी कहते हैं। इसमें जो किसान होते हैं, जमीन के टुकड़े को साफ करके उस पर अपने परिवार के भरण पोषण के लिए अनाज और अन्य खाद्य फसल उगाते हैं। इसमें मुख्य इसमें मुख्य उद्देश्य क्या होता है? इसमें मुख्य बेस्ट बेस्ट आवाज आनी चाहिए थी। इसमें मुख्य उद्देश्य क्या होता है? अपने और अपने परिवार का भरण पोषण, बाजार नहीं होता। जब मृदा की उर्वरता कम हो जाती है, मिट्टी की पैदावार कम हो जाती है, तो किसान उस भूमि के टुकड़े से स्थानांतरित हो जाते हैं, किसी दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाते हैं। इसी वजह से इसे स्थानांतरण कृषि भी कहते हैं। इसको साथी शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहा जाता है कि जब एक जगह कई साल लगातार उगाने के बाद में मिट्टी की उर्वरता कम हो गई तो किसान क्या हो जाते हैं? शिफ्ट हो जाते हैं। इसी वजह से इसे क्या कहा जाता है? इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहा जाता है। ठीक है भैया, कृषि के लिए भूमि का दूसरा टुकड़ा साफ करते हैं। कृषि के इस प्रकार के शिफ्टिंग से प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा मिट्टी की उर्वरता शक्ति बढ़ जाती है। चूंकि किसान उर्वरक अथवा अन्य आधुनिक तकनीकों का प्रयोग नहीं करते, इसलिए इस प्रकार की कृषि में प्रोडक्टिविटी कम होती है। देश के विभिन्न भागों में इस प्रकार की कृषि को विभिन्न नामों से जाना जाता है। अब हम क्या पढ़ेंगे कि जो ये शिफ्टिंग स्थानांतरण कृषि है या कर्तन दहन प्रणाली वाली कृषि है, इसको देश के किस भागों में किस नाम से जाना जाता है। मैं फिर से बता रहा हूं, और भी हजारों नाम, सौ नाम हो सकते हैं। हम केवल किसके आधार पर चलेंगे? एनसीईआरटी के आधार पर। जो अपने उत्तरी पूर्वी राज्य हैं, जो कौन से राज्य लिख लो कि जो झूम कल्टीवेशन है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन है या स्थानांतरण कृषि है, इसको और किस किस नाम से जाना जाता है। तो जो अपने उत्तरी पूर्वी राज्य हैं, <coughs> असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। कहां कहां? असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड, यहां पर इसको झूम खेती कहा जाता है। यहां पर इसे क्या कहा जाता है? झूम खेती कहा जाता है। याद रखिएगा मणिपुर, कहां पर? मणिपुर में। मणिपुर में इसको पामलू कहा जाता है। मणिपुर में क्या कहा जाता है? पामलू।
मणि लू, मणि लू, ऐसे याद कर लेना। असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, यहां पर इसे झूम, मणिपुर में पामलू। जो छत्तीसगढ़ का बस्तर और अंडमान है, अंडमान निकोबार, यहां पर दीपा कहा जाता है। छत्तीसगढ़ में झूम कल्टीवेशन को 36 दीप जलाए। कैसे याद करोगे? कितने दीप जलाए? 36 दीप। तो मैं कोशिश करूंगा आपको ट्रिक भी याद कराता चलूं। उत्तर पूरब में जाके झूमो, असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में जाके झूमो, ठीक है भैया। मणिपुर, मणि लू, तुम्हारी मणि लू, पाम लू। सीजी छत्तीसगढ़, दीपा। याद रखिएगा इसको अन्य देशों में भी अलग अलग नाम से, जैसे मैक्सिको मिल्पा, मैं से मैक्सिको, और मैक्सिको में इसको किस नाम से जाना जाता है? मिल्पा, मैं से मिल्पा। ट्रिक कर लेना अलग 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 देशों में। वेनेजुएला में कोनुको, वेनेजुएला में कोनुको, वेनेजुएला, किसी की भी वेन कर लो, कोनुको की वेन कर लो, ठीक है भैया। ब्राजील में रोका, ब्राजील मेरे भाई को किसने रोका, मेरे ब्रो को किसने रोका, ब्राजील ब्रो को किसने रोका। मध्य अफ्रीका में मसोले, म से मध्य अफ्रीका और में से मसोले। मध्य अफ्रीका में इसको क्या कहा जाता है? मसोले। इंडोनेशिया में लदांग, इंडोनेशिया में लदांग और वियतनाम में रे के नाम से जाना जाता है। रे तेरा नाम क्या है? रे लाल दुपट्टे वाली अपना नाम तो बता और तिरछी टोपी वाले अपना काम तो बता। तो वियतनाम में क्या कहा जाता है? रे के नाम से। वियतनाम में किस नाम से? रे के नाम से। मध्य अफ्रीका मसोले, मध्य अफ्रीका मसोले, मेक्सिको मिल्पा, ब्राजील मेरे ब्रो को किसने रोका? रोका। और इंडोनेशिया में लदांग, इंडोनेशिया में लदांग, इंडोनेशिया में लदांग। तो इंडिया, इंडोनेशिया, लद्दाख, लदांग, वहां से याद कर लेना। और किस कोनुको की वेन कर लो, कहां जाना है? exampur जाना है, तो कोनुको वेनेजुएला। मेक्सिको में मिल्पा, वेनेजुएला में कोनुको, ब्राजील में रोका, मध्य अफ्रीका में मसोले, तेरा नाम क्या है रे? वियतनाम में रे, इंडोनेशिया में लदांग। ठीक है भैया। छत्तीसगढ़ में दीप, 36 दीप। जबकि झूम कहां कहा जाता है? असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड। और पलाम पामलू कहां कहा जाता है? मणिपुर में। और भी जगह जैसे मध्य प्रदेश में बेवर, मध्य प्रदेश में इसको किस नाम से जाना जाता है? बेवर नाम से। कहीं पर लिखवा देता हूं। एमपी में बेवर, एमपी में बेवर, एमपी में बेवर, एमपी में बेवर। तो कैसे याद करोगे? मध्य बेवर, मध्य प्रदेश, एमपी में बेवर, बेवर। ठीक है, चलिए भैया। या दहिया, बेवर भी कहा जाता है, दहिया भी कहा जाता है, बेवर और दहिया, बेवर और दहिया। जैसे शिवराज चौहान जी को मुख्यमंत्री नहीं बनाया, बावले हो गए, बेवर हो गए, बेवरे, ऐसे याद कर लेना। या ऐसे कर लेना कि दूसरा दहिया, उनको दही सी खिला दी, बिना मुख्यमंत्री नहीं बनाया। आंध्र प्रदेश में पोडू, आंध्र में क्या कहा जाता है? पोडू। आंध्र में क्या कहा जाता है? पोडू। आंध्र पोडू, आंध्र पोडू या पेंडा कहा जाता है। उड़ीसा में पामाडाबी या कोमान या बरिंगा, उड़ीसा में क्या कहा जाता है? कई नाम होते हैं, पामाडाबी, ओडिशा, ओ पाम दाबलो, को मान, ओ मेरी बात मान ले, बरिंगा, ओ कहां बरी हो जाएगा, ओ कहां बरी हो जाएगा। पश्चिम घाट में क्या कहते हैं? कुमारी। पश्चिम घाट में से क्या कहते हैं? कुमारी। पश्चिम घाट में कुमारी, तो घाट पर कुमारी पानी भरने गई। दक्षिणी पूर्वी राजस्थान जो है वहां पर वालरे या वाल्ट्रे कहा जाता है। तो राजस्थान में पानी की बाल्टी लेके पानी भरने जाते हैं, वालरे या वाल्ट्रे। हिमालय में खिल कहा जाता है, झारखंड में कुरवा, हिमालय में खिल, झारखंड में कुरवा, और उत्तरी पूर्वी प्रदेशों में झूम कहा जाता है। फिर से इसके नाम लिखवा देता हूं। रे कहां पर कहा जाता है, रोका कहां पर कहा जाता है, मसोले कहां पर कहा जाता है, ट्रिक से ऐसे याद हो जाएगा। मसोले कहां पर कहा जाता है, रोका कहां पर कहा जाता है, मिल्पा कहां पर कहा जाता है। बताइए मिल्पा कोनू को कहां पर कहा जाता है, कोनू को कहां पर कहा जाता है। अब बताइए पांच हो गए। लदांग कहां पर कहा जाता है, लदांग कहां पर कहा जाता है, पोडू या पेंडा कहां पर कहा जाता है, पोडू या पेंडा, पामाडाबी, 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 बरिंगा, पामाडाबी, बरिंगा, बरिंगा, ये कहां पर कहा जाता है। झूम कहां पर कहा जाता है, पामलू कहां पर इसका नाम होता है, झूम खेती का पामलू नाम कहां पर है, दीपा नाम कहां पर होता है, दीपा नाम कहां पर है, दीपा नाम इसका साथी कहां पर हो जाता है। ग्यारह हो गए। अब देखो कैसे याद नहीं होगा तुम्हें। योगे दीपा हो गया। वालरे या वाल्ट्रे कहां पर कहा जाता है, वालरे या वाल्ट्रे कहां पर कहा जाता है, दहिया या बेवर कहां पर कहा जाता है, दहिया या बेवर। ये बताइए कुमारी कहां पर कहा जाता है, कुमारी कहां पर कहा जाता है, खिल कहां पर कहा जाता है, खिल कहां पर कहा जाता है, कुरुवा कहां पर कहा जाता है, कुरुवा कहां पर कहा जाता है। ये अलग अलग नाम है। स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन, कर्तन और दहन कृषि, जिसको स्थानांतरण कृषि भी कहते हैं, उसके अलग अलग नाम है। बताइए अलग अलग नाम है। ते रे तेरा नाम क्या है? वियतनाम। रे तेरा नाम क्या है? वियतनाम। मेरे ब्रो को किसने रोका? ब्राजील। मसोले मध्य अफ्रीका, मध्य अफ्रीका। मिल्पा मेक्सिको, मिल्पा मेक्सिको। कोनू को वेन, कहां की वेन? वेनेजुएला। ये हुई नहीं हुई याद? रो रहे थे, याद नहीं होगी।
जी लगड़ रहा था तुम्हारा। लदांग इंडोनेशिया, लदांग इंडोनेशिया, आंध्र प्रदेश में पोडू या पेंडा, पामाडाबी बरिंगा उड़ीसा में, पामाडाबी बरिंगा उड़ीसा में, झूम असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड। याद आया कुछ? पामलू मणिलू मणिपुर में, दीपा छत्तीस दीप छत्तीसगढ़, दीपा छत्तीस दीप छत्तीसगढ़। ये उत्तरी दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, राजस्थान, दहिया बेवर मध्य प्रदेश, कुमारी हो जाता है वेस्टर्न घाट, पश्चिम घाट। हिमालय प्रदेशों में क्या जाता है? खिल। और कुरुबा झारखंड में, कुरुबा झारखंड में। बताइए क्या दिक्कत थी, बताइए क्या दिक्कत थी? याद हुए नहीं हुए? <coughs> बेटा वहां की आसपास की भाषाओं के नाम है ये, आसपास की। पढ़ लो, एग्जाम निकल जाएगा। फिर से कह रहा हूं, मेहनत करो, मां बाप की एक बार स्थिति याद करो, कर्ज में डूबे होंगे, कई कई बीमारियों से घिरे होंगे, लेकिन एक उम्मीद होगी कि मेरा बेटा सत्रह अठारह तारीख को जाएगा, मेरी बेटी इस बार इसकी नौकरी लग गई, मेरी आधी चीजें ठीक हो जाएंगी। एक बार सब लाओ अपनी आंखों में मां बाप के चित्र को, सोचो कैसी परिस्थिति है तुम्हारे घर की, यहां मौज लेने की परिस्थिति है क्या? पढ़ाई करो। यह क्लियर हो गया। झूम खेती यह किस कैटेगरी की है? प्रारंभिक जीवन निर्वाह कृति, अपने भरण पोषण के लिए, ना कि बाजार के लिए, ना कि साथी बाजार के लिए। मुझे नहीं लगता इसमें कुछ भी बच गया होगा, मुझे नहीं लगता इसमें कुछ भी, जितना ये है उतने ही पेपर में आएगा। इससे एक्स्ट्रा श्रीलंका में क्या कहते हैं, म्यांमार में क्या कहते हैं, दुनिया भर का याद कर लो, कोई फायदा नहीं है। जितना आपका एनसीईआरटी में, इससे बाहर क्या ही जाएगा। चलिए भैया आगे आ जाते हैं। एक होता है गहन जीविका कृषि, एक तो होगी प्रारंभिक जीविका, एक हो गया साथी गहन जीविका। इसको भी सबसिस्टेंस फार्मिंग कहते हैं, लेकिन ये गहन जीविका कृषि ये उन क्षेत्रों में की जाती है जहां भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक होता है। एक एग्जाम्पल बताओ इसका, जैसे गंगा का मैदान, जैसे गंगा यमुना का मैदान, जो उत्तर भारत है उसमें गंगा का मैदान, गंगा यमुना के किनारे जो प्रदेश इत्यादि शहर राज जिले इत्यादि हैं, वहां पर भूमि पर जनसंख्या का दबाव ज्यादा है, जन घनत्व ज्यादा है, जन घनत्व ज्यादा है। तो यहां एक भूमि के टुकड़े पर बार बार खेती की जाती है, ज्यादातर इसमें खाद वगैरह का प्रयोग किया जाता है जिससे उत्पादकता बढ़े <coughs> और कम भूमि के टुकड़े से ज्यादा पैदावार हो सके, ज्यादा पैदावार हो सके। तो जहां अधिक उत्पादन के लिए अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेश का मतलब है खाद इत्यादि, सिंचाई का प्रयोग किया जाता है, सिंचाई इत्यादि का।
यह गहन जीविका हो गई। तीसरी हो जाती है कमर्शियल फार्मिंग, वाणिज्यिक कृषि, कमर्शियल फार्मिंग, या इसको व्यावसायिक कृषि भी कहते हैं। इसमें कृषि का मुख्य लक्षण क्या है? आधुनिक यंत्र, आधुनिक यंत्र, सिंचाई, सिंचाई और याद रखिएगा रासायनिक खाद इत्यादि का प्रयोग, अधिक पैदावार देने वाले बीज, रासायनिक उर्वरक, केमिकल फर्टिलाइजर और कीटनाशक के प्रयोग से उच्च पैदावार प्राप्त करना, यह वाणिज्यिक कृषि का लक्ष्य होता है। यह अलग-अलग प्रदेशों में इसका जो स्तर है वो अलग-अलग है। जैसे हरियाणा और पंजाब, यहां पर व्यावसायिक खेती ज्यादा है। इसमें चावल वाणिज्य की एक फसल है, इसको ज्यादातर किसान बाजार में बेचने के मकसद से उगाते हैं, जबकि उड़ीसा में चावल को एक जीविका फसल के तौर पर उगाया जाता है। रोपण कृषि, जिसको प्लांटेशन फार्मिंग कहते हैं, जिसको साथी प्लांटेशन फार्मिंग कहते हैं, रोपण कृषि जिसको हम लोग कहते हैं, यह भी एक प्रकार की व्यावसायिक खेती है। यह भी कैसी खेती है? व्यावसायिक खेती। इसमें लंबे चौड़े क्षेत्र में एक फसल बोई जाती है। रोपण कृषि उद्योग और कृषि के बीच की एक इंटरफेस है। यहां से जो सामान बनता है उसको उद्योगों तक पहुंचाया जाता है। रोपण कृषि व्यापक क्षेत्र में की जाती है। इसमें ज्यादा पूंजी और श्रमिकों की सहायता, इससे सारा उत्पादन जो होता है वो कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है, जैसे चाय, कॉफी, रबड़, गन्ना, केला इत्यादि। यह प्लांटेशन क्रॉप है। असम और उत्तरी बंगाल में चाय, कर्नाटक में कॉफी यहां की मुख्य रोपण फसलें हैं। क्योंकि रोपण कृषि में उत्पादन बिक्री के लिए होता है तो इनको साथी नगदी फसल भी कहा जाता है। इनको रोपण के साथ साथ नगदी फसल भी कहा जाता है। इनको नगदी फसल भी कहा जाता है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब आ जाते भारत में कृषि का महत्व। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये डेटा है, इसको ध्यान में रखिएगा। तीन घंटे क्लास और चलेगी, इत्मीनान से बैठे रखना। जितने टॉपिक का सोच कर आया हूं ये टॉपिक खत्म करके जाऊंगा और तुम्हें याद करा के भी जाऊंगा, ये भी गारंटी है। बस तुम लोग थोड़ा सा सब्र रख लो। यहां तक जितना पढ़ा एक घंटे में गारंटी है कि आपको याद हो गया होगा। नहीं तो जैसे पूछूं, रे झूम खेती का नाम कहां पर होता है, दीपा झूम खेती का नाम कहां पर होता है, कुमारी झूम खेती का नाम कहां पर बता दो। क्या ये वन टू थ्री ये झूम खेती के अन्य नाम है कहां पर? भारत में अभी भी ज्यादातर लोग गहन जीविका कृषि करते हैं, मतलब अपनी जीवन निर्वाह के मकसद से। वाणिज्यिक खेती का स्तर बहुत कम है।
<coughs> अब आ जाता है भारत में कृषि का महत्व, बहुत पूछता है। एक क्वेश्चन अभी यूपी ट्रिपल एस सी ने एक पेपर लिया था ना वन दरोगा, वहां भी पूछा था। भारत की लगभग कितनी प्रतिशत जनसंख्या कृषि और संबंधित क्षेत्रों पर निर्भर है? भारत की लगभग अट्ठावन प्रतिशत, कई जगह साथी ये आपको आंकड़ा तिरपन चौवन प्रतिशत भी मिलेगा, लेकिन अट्ठावन प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर निर्भर है या कृषि से उसको रोजगार या अपनी आजीविका प्राप्त होती है। कृषि से उसको रोजगार या आजीविका प्राप्त होती है। कृषि से उसको रोजगार या आजीविका प्राप्त होती है। समझ रहे मेरी बात? जबकि अर्थव्यवस्था जीडीपी में कृषि का योगदान कितना है? जीडीपी में कृषि का योगदान याद रखिएगा पंद्रह परसेंट। जीडीपी में कृषि का योगदान कितना है? पंद्रह परसेंट। तो कितनी प्रतिशत जनसंख्या अभी भी भारत में कृषि पर निर्भर है? सभी लोग बताइए, कितनी प्रतिशत जनसंख्या अभी भी भारत में कृषि पर निर्भर है? अमरेश पढ़ ले, पढ़ ले, पढ़ ले, एक दूसरे के नंबर शेयर मत करो, बर्बाद हो जाओगे बर्बाद, और ब्लॉक कर देगा जो जिसका एग्जाम निकल जाएगा तेरे जैसे को। रे वियतनाम में, रे कहां पर होती है भैया? वियतनाम में। दीपा कहां पर होती है? छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ में। और कुमारी पश्चिमी घाट पर, कुमारी पश्चिमी घाट केरल कर्नाटक इत्यादि में, समझे? चलिए भैया, कुमारी पश्चिमी घाट, बरिंगा कोमान ये उड़ीसा में। तो कितनी परसेंट? अट्ठावन परसेंट। तो अभी भी रोजगार के लिए कितनी परसेंट? अट्ठावन परसेंट। जबकि अर्थव्यवस्था में योगदान कितना है? पंद्रह परसेंट। अर्थव्यवस्था में योगदान कितना है? पंद्रह परसेंट। स्वतंत्रता के समय भारत की कितनी परसेंट जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी? तो अभी भी आप ये कह सकते हो कि भारत में ज्यादातर जनसंख्या को रोजगार या आजीविका किससे प्राप्त होती है? प्राथमिक क्षेत्र की एक्टिविटी, कृषि इत्यादि से प्राप्त होता है। जबकि अर्थव्यवस्था में इसका योगदान सबसे कम है, सेवा क्षेत्र का योगदान सबसे ज्यादा, फिर मैन्युफैक्चरिंग और फिर साथ ही आपका यह कृषि वाला। स्वतंत्रता के समय यह योगदान कितना था? जनसंख्या कितनी प्रतिशत जनसंख्या? पिछहत्तर प्रतिशत जनसंख्या। और उस समय देश की आधी जीडीपी कृषि पर थी। अब जीडीपी जैसे जैसे देश विकास करता जाएगा, जीडीपी में कृषि का जो योगदान होगा वो घटता जाएगा, सेवा क्षेत्र का योगदान बढ़ता जाएगा। तो स्वतंत्रता के समय लगभग कितनी परसेंट जनसंख्या कृषि पर निर्भर थी? पिछहत्तर परसेंट। यह क्वेश्चन पता मैं क्यों देता हूं? क्योंकि ये आए होते हैं, ये क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, समझे मेरी बात?
देश की अर्थव्यवस्था में अब स्वतंत्रता के समय कृषि का योगदान कितना था? स्वतंत्रता के समय तो याद रखिएगा 50 परसेंट, फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट। भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर। भारत में कृषि योग्य भूमि कितनी है? जिस भूमि पर खेती की जा सकती है इक्यावन परसेंट, चीन से ज्यादा है। याद रखिएगा हमारे यहां चीन से ज्यादा कृषि योग्य भूमि है, लेकिन हम लोग उत्पादन में चीन से पीछे क्यों हैं? क्योंकि चीन में उत्पादकता ज्यादा है, हमारे यहां प्रति एकड़ उत्पादकता कम है। तो हमारे यहां जो कृषि योग्य भूमि है वो चीन से ज्यादा है, कुल क्षेत्रफल का इक्यावन परसेंट। भारत में कुल सिंचित क्षेत्र कितना है जो सिंचाई के अंतर्गत है, जहां सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है अड़तालीस परसेंट। जबकि सकल बुवाई क्षेत्र कितना है जहां एक से अधिक फसल बोई जाती है, जिस क्षेत्र में एक से अधिक फसल बोई जाती है एक सौ अट्ठानवे मिलियन हेक्टेयर। अड़तालीस परसेंट कुल सिंचित क्षेत्र है। सबसे ज्यादा जो भारत में सिंचाई होती है वो छियालीस परसेंट भारत में सिंचाई ट्यूबवेल से होती है। भारत में छियालीस परसेंट सिंचाई किससे होती है? ट्यूबवेल से। समझे मेरी बात? चौबीस परसेंट नहर से, चौबीस परसेंट किससे होती है? नहर से। अन्य कूप से सोलह परसेंट, अन्य कूप से सोलह परसेंट, अदर सोर्सेज से ग्यारह और टैंक इत्यादि से कितनी होती है? तीन परसेंट। तो भारत में कुल सिंचित क्षेत्र कितना है? अड़तालीस परसेंट। ठीक है भैया। कितनी कृषि योग्य भूमि है? इक्यावन परसेंट। कितनी कुल बुवाई क्षेत्र है जिसमें एक से अधिक खेती की जाती है, एक से अधिक फसल की एक साल में? एक सौ अट्ठानवे मिलियन हेक्टेयर। और सिंचाई पर अभी हमारी निर्भरता सबसे ज्यादा किस पे है? ट्यूबवेल पर है, छियालीस परसेंट। याद रखिएगा सबसे ज्यादा निर्भरता किस पे है? छियालीस परसेंट ट्यूबवेल पर है। यह तो गई भारत के संदर्भ में कृषि। अब आ जाता है उत्तर प्रदेश के संदर्भ में कृषि, क्योंकि उत्तर प्रदेश भी कृषि प्रधान राज्य है। उत्तर प्रदेश का कुल क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस किलोमीटर स्क्वायर, जबकि कितने प्रतिशत लोग कृषि पर निर्भर हैं? जहां देश में अट्ठावन प्रतिशत लोग कृषि पर निर्भर हैं, उत्तर प्रदेश में पैंसठ परसेंट के करीब लोग अभी भी कृषि पर निर्भर हैं। उत्तर प्रदेश में कितने परसेंट लोग कृषि पर निर्भर हैं? आप कहोगे भैया पैंसठ परसेंट। जबकि उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में कृषि की हिस्सेदारी कितनी है? पच्चीस पॉइंट पांच परसेंट। लगभग पच्चीस परसेंट उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में किसकी हिस्सेदारी है? लगभग किसकी हिस्सेदारी है? तो आप कहोगे सर लगभग लगभग आप कह सकते हैं कि 25.5 परसेंट। यदि हम 2021-22 का बजट देखें, 2021-22 का बजट देखें तो कृषि और संबंधित एक्टिविटीज जो हैं, कृषि, पशुपालन, खनन इत्यादि, ये 28 परसेंट, उद्योग इत्यादि जो हैं ये 24 परसेंट, और जो सेवा क्षेत्र है वो सैंतालीस परसेंट। केवल कृषि को देखें तब ये 25 परसेंट बैठती है। ये उत्तर प्रदेश बजट 2021-22। तो कभी-कभी पूछ लेता है उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में किस क्षेत्र का योगदान सबसे ज्यादा है? उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में किस क्षेत्र का योगदान सबसे ज्यादा है? <coughs> उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में किस क्षेत्र का योगदान सबसे ज्यादा है? याद रखिएगा सेवा क्षेत्र, जो टर्शरी क्षेत्र है, जो सेवा क्षेत्र है, जो टर्शरी, चाहे उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था हो चाहे देश की अर्थव्यवस्था, सर्वाधिक योगदान किसका है? सेवा क्षेत्र का है। तो जहाँ देश में अट्ठावन परसेंट जनसंख्या कृषि पर निर्भर है, उत्तर प्रदेश की पैंसठ परसेंट, जहाँ पूरे देश में कृषि का योगदान पंद्रह परसेंट है अर्थव्यवस्था में, उत्तर प्रदेश में साढ़े पच्चीस परसेंट है। और ये सरकारी आंकड़े हैं। उत्तर प्रदेश में कृषि योग्य भूमि कितनी है? बयासी परसेंट के करीब, देश में इक्यावन परसेंट है। निवल बोया क्षेत्र अड़सठ, केवल एक फसल, केवल एक फसल काउंट की जाती है निवल बोया क्षेत्र में, तो ये हो जाती है अड़सठ पॉइंट पांच। सकल बुवाई क्षेत्र एक से अधिक फसल, एक से अधिक फसल 25.4 मिलियन हेक्टेयर, जहाँ देश में सकल बुवाई क्षेत्र एक सौ अट्ठानवे मिलियन हेक्टेयर था, उत्तर प्रदेश में 25.4। वहाँ साथ ही कृषि योग्य भूमि देश में इक्यावन थी, यहाँ बयासी पॉइंट एक। देश में छियालीस परसेंट नलकूप से सिंचाई होती थी, उत्तर प्रदेश में छियासठ परसेंट, छियासठ पॉइंट नाइन, लगभग सड़सठ मान लो ट्यूबवेल से, और 25 परसेंट नहरों से, 25 परसेंट नहरों से, 25 परसेंट उत्तर प्रदेश में सिंचाई किससे होती है? नहर से। तो चाहे भारत की बात करें या उत्तर प्रदेश की बात करें, सिंचाई का सबसे बड़ा साधन क्या है? सिंचाई का सबसे बड़ा साधन क्या है? सिंचाई का सबसे बड़ा साधन क्या है? सिंचाई का सबसे बड़ा साधन याद रखिएगा, सिंचाई का सबसे बड़ा साधन ट्यूबवेल है। क्या है? ट्यूबवेल। तो उसके मामले में अभी हम लोग यहाँ तक पहुँचे, हमने भारत में और कृषि में, उत्तर प्रदेश में कृषि का महत्व देखा, भारत में और उत्तर प्रदेश में कृषि का महत्व भारत में भी देखा और साथ ही हमने उत्तर प्रदेश में भी देखा कृषि का महत्व। तो आपको बताते रहना है कि रोजगार देने में या कितनी प्रतिशत जनसंख्या निर्भर है, ये भारत के स्तर पर बताओ, उत्तर प्रदेश के स्तर पर। अर्थव्यवस्था में योगदान बताओ, अर्थव्यवस्था में योगदान बताओ किसका कितना है, कृषि का भारत में, उत्तर प्रदेश में। कृषि योग्य भूमि बताओ, कृषि योग्य भूमि और सकल बुवाई क्षेत्र बताओ, सकल बुवाई क्षेत्र। ये बताइए कितना एरिया सिंचाई, सिंचाई भारत का, इसमें कितने परसेंट ट्यूबवेल से होती है, इसमें कितने परसेंट ट्यूबवेल से होती है। <coughs> जाना नहीं है जब तक पूरी क्लास नहीं ले लो। कृषि ये थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, फिर वाणिज्य व्यापार, लेकिन तुम्हारी ये मेहनत पेपर में काम आएगी, ये भरोसा रखना। अरे चौबीस बत्तीस छियासठ ना लिख के जो लिखाया नौ सौ अट्ठाईस वो लिख ले भाई मेरे, एक चीज को बार बार क्यों करे जा रहा है। तो अब भारत के स्तर पर देखोगे अट्ठावन परसेंट, उत्तर प्रदेश में पैंसठ परसेंट, उत्तर प्रदेश में पच्चीस पॉइंट पांच, यहां पर पंद्रह परसेंट, यहां एक सौ, यहां इक्यावन परसेंट, कृषि योग्य भूमि बयासी परसेंट, इसमें आ जाता है एक सौ अट्ठानवे मिलियन हेक्टेयर, लगभग पच्चीस मिलियन हेक्टेयर। ट्यूबवेल में इसमें हो जाता है साथ ही छियालीस परसेंट, इसमें हो जाता है छियासठ पॉइंट नौ परसेंट, इसमें क्या आ जाता है छियासठ पॉइंट नौ परसेंट, छियासठ पॉइंट नौ परसेंट। याद हुआ? याद हुआ? ये मेहनत तुम्हें बहुत काम देगी, तुम देखना, ये मेहनत तुम्हें बहुत फायदा देगी, ये मेहनत तुम्हें बहुत फायदा देगी। आगे बढ़ने से पहले बताओ, ये पांच फसल दे रहा हूं, इनके आगे इनका मौसम लिख दो। अलसी, अलसी, अलसी लिख दो, तिल लिख दो, अलसी तिल। ज्वार बताओ कौन से मौसम की है, अड़हर बताओ कौन से मौसम की है, अड़हर बताओ, और जई बताओ कौन से मौसम की है, जई बताओ कौन से मौसम की फसल है, जई बताओ ये साथी कौन से मौसम की फसल है, जई बताओ ये कौन से मौसम की फसल है। दही तोड़ दूंगा दही, गलत उत्तर मत देना। ये बहुत मुश्किलों से कंटेंट बनाया, कई घंटे लगे हैं। बस सरस्वती जानती है कि मैंने इसमें कितना एफर्ट डाले अपने, और जब भी एफर्ट डाले कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि उससे कोई नुकसान हुआ हो। देखो अलसी, अलसी, कुसुम, ये रबी की फसल है। ये कैसी फसल है? रबी। ठंड में आलस आता है, इसे याद रख लेना। तिल, तिल ये खरीफ की है, ज्वार भी खरीफ की है, अड़हर भी खरीफ की है, अड़हर या तूर। और जई कैसी होती है? रबी की। जई कैसी होती है? रबी की। किस किस के सही है ईमानदारी से बताओ, किस किस के सही है? पांचों के पांचों। किस किस के सही है? पांचों के पांचों। किस किस के सही है?
<coughs> चलो अब आ जाते क्रांतियों पर। किस पर आ जाते? क्रांतियों पर। साथी क्रांति ध्यान दीजिएगा, भारत में सबसे पहले क्रांति की शुरुआत 1960 के 1960 के दशक के अंत में हरित क्रांति, जिसको ग्रीन रिवॉल्यूशन कहते हैं। जो हरित क्रांति शब्द है यह विलियम गॉड ने दिया। हरित क्रांति शब्द किसने दिया? यह शब्द विलियम गॉड करके एक व्यक्ति था, उसने दिया। विश्व में हरित क्रांति के पापा बताओ, विश्व में हरित क्रांति के जनक, विश्व में हरित क्रांति के जनक, विश्व में हरित क्रांति के जनक बताओ, भारत में हरित क्रांति के जनक बताओ, भारत में हरित क्रांति के जनक बताओ, भारत में हरित क्रांति के जनक। आज उनको भारत रत्न की घोषणा भी की गई है। हरित क्रांति में याद रखिएगा साथी, इसमें हाई यील्ड वैरायटी सीड्स, इसमें उच्च उपज देने वाले बीजों, उच्च उपज देने वाले जो बीज होते हैं उनका विकास किया गया। इसको एच why we seed कहते हैं। हाई यील्ड वैरायटी का मतलब है उच्च उपज देने वाले बीज। हाई यील्ड का मतलब होता है उपज, ज्यादा उपज देने वाले। इसमें अधिक सिंचाई, इसमें जो ये यंत्र होते हैं मैकेनिक यंत्रों का ज्यादा प्रयोग और रासायनिक खाद का अधिक प्रयोग, इस सबके प्रयोग से, इस सबके प्रयोग से क्या की गई, बड़े-बड़े जो गेहूं इत्यादि होते हैं इनकी बौनी, बौनी नस्लें तैयार की गई, जो बड़ी ज्यादा नहीं होती थी, ज्यादा पोषक तत्व नहीं लेती थी और वो जल्दी पक जाती थी, हाई ज्यादा उच्च उपज होती थी। इसने पूरे देश दुनिया में खाद्य सुरक्षा का नक्शा बदल दिया। पूरी दुनिया में, पूरे भारत में M S Swaminathan, M S Swaminathan ji, M S Swaminathan पहला वर्ल्ड फूड प्राइज भी मिला है एम एस स्वामीनाथन, और आज इन्हें भारत रत्न की घोषणा भी की गई है। इन्हें भारत रत्न उस समय, जिस समय हरित क्रांति हुई, उस समय जो कृषि मंत्री थे बताओगे, उन्हें तो भारत रत्न मिल चुका है। उस समय जो कृषि, अ, अ, मंत्री थे उन्हें साथी भारत रत्न मिल चुका है। उस समय जो कृषि मंत्री थे, उस समय जो कृषि मंत्री थे उनको भारत रत्न मिल चुका है। और बताऊं कब मिल चुका है? सी सुब्रमण्यम, सी सुब्रमण्यम उन्नीस सौ अट्ठानवे में कृषि मंत्री थे सी सुब्रमण्यम, सी सुब्रमण्यम। इनके बाद में जगजीवन राम जी बने, इनके बाद में जगजीवन राम जी बने उन्नीस सौ चौसठ से छियासठ। कृषि मंत्री पूछेगा सी सुब्रमण्यम।
कृषि मंत्री सी सुब्रमण्यम। और प्रधानमंत्री कौन थे? प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री। ये उस समय कृषि मंत्री थे सी सुब्रमण्यम। इनको उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत रत्न मिल चुका है, भारत रत्न मिल चुका है। ठीक है भैया। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलॉग, इनकी कर्मस्थली क्या थी? ये थे तो अमेरिका के, अमेरिका के थे, लेकिन ये काम कहां करते थे? मैक्सिको में। रिसर्च कहां करते थे? मैक्सिको में। रिसर्च मैक्सिको में। और विलियम गॉड ने यह शब्द दिया है, हरित क्रांति से जुड़ी चार चीजें जिनकी वजह से पैदावार बढ़ी: उच्च उपज वाले बीज, उच्च उपज किस्म वाले बीज, यंत्र, मैकेनिक यंत्र, सिंचाई, रासायनिक खाद। चलिए भैया, हरित क्रांति के समय भारत के कृषि मंत्री बताओ, सब लोग कमेंट्स लिख के बताओ। हरित क्रांति के समय भारत के कृषि मंत्री सी सुब्रमण्यम। हरित क्रांति के जनक भारत में एम स्वामीनाथन, पूरे विश्व में नॉर्मन बोरलॉग। हरित क्रांति का फायदा सबसे ज्यादा गेहूं को मिला, इसलिए इसको गेहूं क्रांति भी कह देते हैं। <coughs> इसलिए इसको कभी-कभी गेहूं क्रांति, गेहूं क्रांति भी कह देते हैं। चलिए, खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित, खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित गेहूं और चावल, इसमें से सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ? गेहूं और चावल में से सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ? गेहूं और चावल में से सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ? पीडीएफ से कुछ नहीं होने वाला विकास, मैं कितना ही पीडीएफ दे दूं। आगे आ जाते हैं। श्वेत क्रांति, व्हाइट रिवॉल्यूशन, इसको ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है। व्हाइट रिवॉल्यूशन को क्या कहा जाता है? Operation flood. 1970 से यह साथी शुरू हुआ। नॉर्मल तौर पर देखोगे, जब श्वेत क्रांति की जो बीज थे वो 1964-65 में बुए, जब नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड का गठन आणंद गुजरात में हुआ। राष्ट्रीय विकास, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड का गठन गुजरात, आणंद गुजरात, और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बने? वर्गीन कुरियन। वर्गीस कुरियन इसके पहले अध्यक्ष बने, वर्गीस कुरियन। इसलिए इनके बर्थडे को 26 नवंबर को हम लोग क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय दूध दिवस के तौर पर भी मनाते हैं। राष्ट्रीय दूध दिवस, राष्ट्रीय दूध दिवस के तौर पर। तो भारत में श्वेत क्रांति या ऑपरेशन फ्लड के जनक कौन थे? अच्छे से याद रखिएगा, वर्गीस कुरियन साहब थे। तो श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? दूध के उत्पादन। पीली क्रांति 1986 के दरमियान में येलो रिवॉल्यूशन, तिलहन फसलों को बढ़ाने के लिए, तिलहन फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए। नीली क्रांति किससे संबंधित थी? ये पीली क्रांति तिलहन फसल, पीली सरसों होती है ना, सरसों से तेल निकलता है, वहां से याद कर लेना। नीली क्रांति मत्स्य या जितने भी ब्लू रिवॉल्यूशन, जितने भी आप ऐसे समझ सकते हो, मछली उत्पादन में वृद्धि के लिए, मछली पानी में उगाई जाती है, पानी ब्लू, वहां से याद रख लीजिएगा।
गुलाबी क्रांति प्याज और झींगे के उत्पादन से संबंधित, प्याज और झींगे के उत्पादन से संबंधित। पिंक रिवॉल्यूशन, पिंक रंग की प्याज होती है, पैसे पिंक पैसे प्याज। काली क्रांति ब्लैक रिवॉल्यूशन, पेट्रोलियम अथवा खनिज तेलों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए, पेट्रोलियम अथवा खनिज तेलों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए काली क्रांति। धूसर ग्रे उर्वरक उत्पादन से संबंधित, एक क्वेश्चन अगर इजी पेपर आता है तो यहां से भी आता है। धूसर क्रांति उर्वरक उत्पादन से संबंधित, धूसर क्रांति उर्वरक उत्पादन से संबंधित। देश में उर्वरक उत्पादन में हम तीसरे हो गए पूरी दुनिया में। रजत क्रांति, देखो सिल्वर आए, केवल सिल्वर फाइबर आ जाए, सिल्वर के साथ फाइबर तो ये हो जाता है कपास, कॉटन। केवल सिल्वर आए तो अंडा उत्पादन के लिए। सुनहरी क्रांति गोल्डन, इसका संबंध बागवानी उत्पाद, हॉर्टिकल्चर, फल फूल सब्जी, फल फूल सब्जी, फल फूल सब्जी, सब्जी में भारत का दूसरा स्थान है, सब्जी में भारत का दूसरा स्थान। चलिए, इंद्रधनुषी क्रांति, इंद्रधनुषी क्रांति, इसमें साथी इसको नई कृषि नीति लागू की गई, जुलाई 2000 में नई कृषि नीति लागू की गई। और सदाबहार क्रांति, एवरग्रीन, इसमें प्रत्येक प्रकार के क्रांति को आगे बढ़ाना, खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बनना, खाद्यान्न चाहे वो तिलहन हो दलहन हो, सब में तिलहन दलहन सभी प्रकार के खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बनना। गोल क्रांति याद रखेगा साथी, इसमें इसका संबंध आलू के उत्पादन को बढ़ावा देना। गोल क्रांति भारत पूरे विश्व में दूसरा स्थान है और सबसे ज्यादा आलू कहां होता है? उत्तर प्रदेश में होता है। सबसे ज्यादा आलू कहां पर होता है? उत्तर प्रदेश में होता है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा आलू होता है। अब इन क्रांतियों के जनक भी होते हैं, जैसे भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन, विश्व में हरित क्रांति का पिता नॉर्मन बोरलोग, भारत में नीली क्रांति अरुण कृष्णन, अरुण कृष्णन, भारत में श्वेत क्रांति का जनक वर्गीस कुरियन, वर्गीस कुरियन, भारत में इंड्यूस्ड ब्रीडिंग क्रांति का जनक हीरालाल चौधरी, गुलाबी क्रांति झींगा प्यास दुर्गेश पटेल, स्वर्णिम क्रांति जो ये गोल्डन निरपक तुतेज ये फल फूल सब्जी, लाल क्रांति विशाल तिवारी, लाल साथी मांस के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए विशाल तिवारी, और सिल्वर क्रांति इंदिरा गांधी, जो अंडे वाली थी इंदिरा गांधी, लाल विशाल तिवारी, लाल विशाल, लाल विशाल, स्वर्णिम तो तेज, स्वर्ण तेज होता है, स्वर्ण की चमक तेज होती है, गुलाबी दुर्गेश पटेल, दुर्गेश पटेल, पैसे पटेल पैसे।
गुलाबी, गुलाबी क्रांति दुर्गेश पटेल। एक साथी मीठी क्रांति भी याद रखिएगा, मीठी क्रांति शहद उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए, शहद उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए, शहद उत्पादन। और एक साथी लेवेंडर के उत्पादन को, जम्मू कश्मीर में लेवेंडर के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक और क्रांति है, लेवेंडर के <coughs> उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक और क्रांति है, लेवेंडर के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक क्रांति है, पर्पल रिवॉल्यूशन लिख लीजिएगा इसे। पर्पल रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? लेवेंडर के उत्पादन से, लेवेंडर के उत्पादन से। पर्पल रिवॉल्यूशन लेवेंडर से संबंधित है। पर्पल रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? लेवेंडर से संबंधित है। तो यहां पर कुछ आपको याद करा देता हूं। यह बताइए धूसर क्रांति, ग्रे रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? ग्रे रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? पिंक गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? इनके पापा बता पाओ तो बताना। सिल्वर क्रांति किससे संबंधित है? सिल्वर क्रांति, सिल्वर फाइबर किससे संबंधित है? <coughs> गोल्डन और गोल्डन फाइबर, इसमें एक दो और रह गई हैं। गोल्डन फाइबर क्रांति किससे संबंधित है? गोल्डन फाइबर। येलो रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है? पीली क्रांति। नीली क्रांति किससे संबंधित है? काली क्रांति किससे संबंधित है? Black revolution. लाल क्रांति किससे संबंधित है? पर्पल क्रांति किससे संबंधित है? एवरग्रीन क्रांति किससे संबंधित है? मीठी क्रांति किससे संबंधित है? मीठी क्रांति किससे संबंधित है? मीठी क्रांति किससे संबंधित है? पर्पल हो गया भैया, silver fibre, silver, golden fibre, golden क्रांति, पिंक धूसर, काली लाल। श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? हरित क्रांति किससे संबंधित है? हरित क्रांति किससे संबंधित है बताओ? हरित क्रांति इत्यादि किससे संबंधित है? हरित क्रांति, ध्यान से उत्तर दीजिएगा। धूसर रासायनिक उर्वरक जिनको फर्टिलाइजर बोलते हैं, केमिकल फर्टिलाइजर के उत्पादन से। पिंक झींगा और प्याज, पिंक क्या हो जाती है? झींगा प्याज। सिल्वर अंडा, इसकी जनक इंदिरा गांधी। और पिंक दुर्गेश पटेल याद रखिएगा, दुर्गेश पटेल। पिंक से पैसे, पिंक पैसे पटेल, याद है ना? चलो, सिल्वर फाइबर जूट का उत्पादन, इसे कहीं पर नोट कर लेना। ओ कपास, सिल्वर फाइबर में कपास लिखना, सिल्वर फाइबर में कॉटन, गोल्डन फाइबर में जूट। गोल्डन फाइबर किससे कहते हैं? जूट का उत्पादन। गोल्डन क्रांति यह हॉर्टिकल्चर, बागवानी फसलों को बढ़ावा देने के लिए।
बागवानी शहद दोनों आ जाते हैं इसमें। येलो तिलहन, येलो में क्या जाता है साथी? तिलहन। नीली अरुण कृष्ण इसके पापा हैं और इसमें आ जाते हैं साथी। येलो क्रांति में एक राजीव गांधी जी के पूर्व सहयोगी हुआ करते थे, उनको सैम पित्रोदा, येलो में सैम पित्रोदा लिख सकते हो। येलो के जनक किसको कह सकते हो? सैम पित्रोदा। नीली क्रांति मत्स्य, ठीक है भैया। काली पेट्रोलियम और खनिज तेलों से संबंधित। लाल मांस <coughs> विशाल तिवारी, पर्पल लेवेंडर के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। एवरग्रीन सभी प्रकार के खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता के लिए। हरित क्रांति खाद्यान्न विशेषकर गेहूं और चावल का उत्पादन बढ़ाने के लिए। श्वेत क्रांति दूध और मीठी हनी बी, अर्थात मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देकर शहद उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। शहद उत्पादन। बताइए सैम पित्रोदा किसके जनक कहे जाते हैं? सैम पित्रोदा भारत में किसके जनक कहे जाते हैं? हरित क्रांति का प्रभाव सर्वाधिक किस अनाज के उत्पादन पर पड़ा था? सर्वाधिक किस अनाज के उत्पादन पर पड़ा था? पड़ा था। गोल क्रांति किससे संबंधित है? आलू। गोल क्रांति किससे संबंधित है? आलू। तो ये जितनी भी इस तरह की कृषि की बेसिक चीजें हैं वो सब मैं आपको पढ़ाता जा रहा हूं। एक क्वेश्चन तो यहीं से बनना चाहिए, एक क्वेश्चन तो यहीं से बनना चाहिए। ये याद हुआ? यहां पे मजा आया? अब हम बेटा यहां पर पढ़िए अभी, परिश्रम वालों मजा आ रहा है बच्चा? जिस जिसको मजा आ रहा है एक बार लाल रंग का दिल दे देना, लाल वाला। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। सैम पित्रोदा पीली क्रांति, पीली क्रांति किस वर्ष आई? पीली क्रांति किस वर्ष आई? ये टॉपिक मैंने लेखपाल में कृषि डेढ़ महीने में कराया था, खूब बढ़िया डीप, और तुम्हें एक डेढ़ दो घंटे में करा रहा हूं। थोड़ा सा सब्र रखो, बड़ा टॉपिक है लेकिन मेजर मेजर चीजें सारी कवर हो जाएंगी, मेजर मेजर चीजें सारी कवर हो जाएंगी। तुम कमेंट नहीं कर रहे हो और तुम भाग रहे हो, क्या करोगे जाके एक बार बताओ, कहां जाओगे? सो भी जाओगे तो क्या कर लोगे किसी का? रुकोगे तो कुछ तो फायदा आएगा ना, रुकोगे तो कुछ तो फायदा होगा नहीं होगा? यहां तक मजा आ रहा नहीं आ रहा? कुछ तो याद हुआ, कुछ तो याद हुआ होगा, हंड्रेड टेन परसेंट याद हुआ होगा। एक और चीज, एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट, पूरी क्लास करके जाना है, छोड़ना नहीं है। इसके बाद में वाणिज्य व्यापार और महत्वपूर्ण टॉपिक, सोशल मीडिया और महत्वपूर्ण टॉपिक, उत्तर प्रदेश में राजस्व और महत्वपूर्ण टॉपिक। ज्यादा नहीं है, खींच के चल रहे हैं। आज इसको करके ही सोएंगे पूरे को। 119 पेज है, 40 पे अभी हम।
अब किस फसल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, यह अक्सर आ जाता है। किस फसल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, कर लेते हैं। पहला स्थान किस किस में? गन्ना, गन्ने में पहला, बाजरे में, मिलेट्स, जूट में, अरंडी में, आम, केला, अंगूर, कसावा, मटर, अदरक, पपीता और दूध, इनमें भारत का पहला स्थान है। गन्ना, बाजरा, जूट, अरंडी, आम, केला, अंगूर, कसावा, मटर, अदरक, पपीता और दूध। भारत का किसमें दूसरा स्थान है? गेहूं में, चावल में, कुल फल और सब्जियों में, जबकि कुछ फल और सब्जी में हम आगे हैं उससे, चीन वगैरह से। चाय में दूसरा, आलू में, प्याज में, लहसुन में, चावल में, बिनौले में, इनमें हम लोग कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। इनमें कौन सा है? दूसरा। इनमें कौन सा स्थान है? दूसरा। ये जो टॉपिक आज करा रहा हूं बाबू, यहां से दस क्वेश्चन आते हैं, आठ से दस, और ये तुम्हारे तैयार नहीं होते, तुम लोग छोड़ के आते हैं। कृषि क्या है, कृषि के प्रकार कितने हैं, कौन सी कल्चर को क्या कहते हैं, कौन सी फसल किस प्रकार की होती है, कौन से मौसम में उगाई जाती है, फिर उसमें कौन सी क्रांति किससे संबंधित है, भारत और उत्तर प्रदेश में कृषि की क्या योगदान है, पूरा क्रम से लेकर चल रहे हैं। तुमको थोड़ा सा सब्र रखना चाहिए, कोई ज्यादा चीज तो नहीं मांग रहा तुमसे मैं। और मैं इकतालीस पांच सौ बीस से लेकर उनचास पांच सौ अड़सठ हर पेपर में आपको दस क्वेश्चन इन पांच टॉपिक से दिखा सकता हूं। <coughs> और सोचो, जब तुम सौ परसेंट कोई सिलेबस है, एक चीज का जवाब देना, सौ परसेंट कोई सिलेबस है, इसमें से तुम साठ परसेंट पढ़ के गए, पढ़कर गए, ठीक है भैया, अच्छे से, तो तुम पेपर में कितना करके आओगे खुद ही सोचो। तीन सौ में से अब साठ परसेंट, एक सौ अस्सी नंबर का तो तुम पढ़ के गए, इसलिए नाइंटी परसेंट स्टूडेंट जो होते हैं वो तीन सौ में से आप देखना एक सौ साठ, एक सौ सत्तर के आसपास नंबर आएंगे उनके, नब्बे परसेंट स्टूडेंट के। जो मेरिट कुछ जो दस परसेंट, आठ से दस परसेंट स्टूडेंट होंगे, पांच परसेंट मान लो, उनके एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे, और जो लगभग लगभग तीन से चार परसेंट स्टूडेंट होंगे उनके आएंगे दो सौ के आसपास, और एक से डेढ़ परसेंट स्टूडेंट होंगे जो साथी दो सौ बीस, दो सौ दस के आसपास। यही फाइनल आपको साठ हजार दो सौ चौवालीस में मिलेंगे। यही आपको इतनी ही परसेंटेज है, समझे? बस यही तुम लोग नहीं सोचते। सौ परसेंट सिलेबस करके जाओगे, कभी जीवन में नहीं करके गए होंगे, और जो परसेंट सौ परसेंट करके जाता है उसका पूरा होता भी है। हम करके गए, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि टॉप पे नाम ना हो।
तो भारत का किन फसलों में पहला स्थान है? बाजरे में, गन्ने में, अरंडी में, जूट में, आम, केला, अंगूर, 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 मटर, अदरक, पपीता, दूध, मटर, अदरक, पपीता, दूध, मटर, अदरक, पपीता, पीता, दूध, पीता, दूध, पीता, पपीता। ठीक है भैया, मटर, अदरक, मटर, अदरक, मटर, अदरक, मटर, अदरक, अदरक भी ठंड में, मटर भी ठंड में, केला, अंगूर, आम, केला, अंगूर, आम, गन्ना, बाजरा, जूट, अरंडी, गन्ना, बाजरा, जूट, अरंडी। ठीक है भैया। दूसरा स्थान गेहूं, चावल, कुल फल और सब्जी, गेहूं, चावल, कुल फल और सब्जी, चाय, आलू, प्याज, लहसुन, चावल, बिनौले, गेहूं, चावल, फल और सब्जी, चाय, आलू, लहसुन, प्याज। तो आलू के साथ प्याज लहसुन तो डलता ही है, आलू के साथ प्याज लहसुन तो डलता ही है। तीसरा स्थान फर्टिलाइजर में, तीसरा स्थान फर्टिलाइजर में। अब आ जाता उत्तर प्रदेश में। कुल अनाज उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? कुल अनाज उत्पादन में टोटल गेहूं, चावल सब कुछ मिला के, गेहूं प्लस चावल इत्यादि में, तो कुल अनाज या कुल खाद्यान्न उत्पादन में प्रथम, खाद्यान्न उत्पादन में देश में प्रथम। देश की साढ़े सोलह परसेंट जनसंख्या और लगभग साढ़े सत्रह परसेंट के करीब खाद्य उत्पादन। गन्ने में देश का प्रथम, उत्तर प्रदेश गन्ने में प्रथम, लगभग देश का इकतालीस परसेंट गन्ना उत्तर प्रदेश में होता है। गेहूं में अट्ठाईस, गेहूं में भी प्रथम स्थान, कुल खाद्यान्न में प्रथम, गेहूं में प्रथम, गन्ने में प्रथम। टोटल जो खाद्यान्न उत्पादन है, टोटल सीरियल फूड क्रॉप्स में, उसमें पहला स्थान है। दूध, दूध में पहला स्थान, देश का लगभग सत्रह प्रतिशत दूध ये उत्तर प्रदेश में। चावल में पश्चिम बंगाल के बाद में दूसरा स्थान, चावल में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? दूसरा। तिलहन में, तेली हुए फसलों में लगभग तीन पॉइंट चार परसेंट योगदान उत्तर प्रदेश का। दालों में देखोगे मसूर उत्पादन में पहला है, मटर उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला है। तो मसूर, मटर, दूध, गन्ना, गेहूं, मसूर, मटर, दूध, गन्ना, गेहूं, आलू, मसूर, मटर, दूध, गन्ना, गेहूं, आलू, इनमें उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? इनमें उत्तर प्रदेश का याद रखिएगा पहला स्थान है। उत्तर प्रदेश में कृषि के अंतर्गत शुद्ध बोया गया क्षेत्र एक सौ छियासठ लाख हेक्टेयर, जबकि बागवानी का क्षेत्रफल अठारह लाख हेक्टेयर। प्रदेश में कितने एग्रोक्लाइमेटिक जोन है देखो, वैसे जो सामान्य तौर पर एग्रोक्लाइमेटिक जोन है, एग्रोक्लाइमेटिक जोन वो तीन है। एग्रोक्लाइमेटिक जोन कितने? तीन, पूरे देश में पंद्रह, और पंद्रह में से तीन कहां पर है? उत्तर प्रदेश में। इन तीनों को फिर बांटा गया है, इसके जब उपवर्ग किए गए तो कुल मिला के कितने हो गए? नौ। तो प्रदेश में कुल एग्रोक्लाइमेटिक जोन कितने? नौ। इसके ऊपर कई बार डाउट रहा है।
<coughs> तो जब हम इसको सब डिवाइड कर देते हैं तब नौ मिलते हैं। वैसे वो पूरे देश में पंद्रह और पंद्रह में से तीन कहां पर है? उत्तर प्रदेश में। आम के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान, आम के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान, उत्तर प्रदेश का पहला स्थान। लगभग देश का इक्कीस परसेंट आम कहां पर होता है? उत्तर प्रदेश में होता है। अमरूद में पहला स्थान, अमरूद में पहला स्थान, देश का तेईस परसेंट अमरूद उत्तर प्रदेश में होता है। आम, अमरूद, मसूर, दूध, इनमें पहला स्थान। आंवला के उत्पादन में पहला, आंवला के उत्पादन में पहला, आलू के उत्पादन में पहला, आलू में बत्तीस परसेंट। आलू, आंवला, आम, ऐसे आलू, ऐसे आंवला, ऐसे आम, आलू, आंवला, आम। उसके बाद में आप देखोगे मसूर, मसूर, दूध, इन सब के उत्पादन में पहला, इन सब के उत्पादन में पहला। मसूर, मटर, दूध, गन्ना, गेहूं, आलू, आम, आंवला, इनके उत्पादन में कितना है? यह पहला स्थान है। अमरूद के उत्पादन में आम, आंवला, अमरूद, आलू, इन सब के उत्पादन में पहला स्थान। गेहूं के उत्पादन में पहला, कुल खाद्यान्न में पहला, चावल में दूसरा। शाक भाजी, जो साथी सब्जियां होती हैं, सब्जियों के उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? सब्जियों के उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश का पहला स्थान। मेंथा करके क्रॉप होती है, इसके उत्पादन में भी पहला स्थान। और शहद उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश अग्रणी है। शहर उत्पादन, शहद हनी जो होता है, इसमें भी उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। तभी तक हम लोग ये पढ़ रहे थे कि भारत किन फसलों के उत्पादन में पहला है और उत्तर प्रदेश किन फसलों के में। तो उत्तर प्रदेश का किस फसल में पहला स्थान है, लिखिए सभी लोग कमेंट्स में, उत्तर प्रदेश का किस फसल में पहला स्थान है। देखिए भारत की बात करें, भारत की बात करें, भारत आ जाता है जूट, अरंडी। भारत पहला स्थान अगर हम लोग देखें, जूट, अरंडी, केला, अंगूर, आम, आम, केला, अंगूर, मटर, इन सब में, पपीता, दूध, इन सब में दूसरा स्थान हो जाता है गेहूं में, चावल में, कुल फल सब्जियों में, कुल फल सब्जियों में दूसरा स्थान हो जाता है भारत का। उत्तर प्रदेश ऐसे ले लो, ऐसे आम, ऐसे अमरूद, ऐसे आंवला और ऐसे एक और क्या हो जाता है, आलू, इनमें पहला स्थान। दूध में, गेहूं में, मटर में, मसूर में, इन सब में उत्तर प्रदेश का स्थान पहला हो जाता है। चलिए भैया, खाद्यान्न दूध मीट का देश में सबसे बड़ा उत्पादक। अफीम, राज्य में अफीम का सबसे ज्यादा उत्पादन कहां पर होता है? बाराबंकी। और राज्य की एकमात्र अफीम की फैक्ट्री कहां पर है? गाजीपुर में। बाराबंकी और गाजीपुर में अफीम का उत्पादन सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में अफीम का उत्पादन बाराबंकी में होता है। बाराबंकी में अफीम की एकमात्र फैक्ट्री उत्तर प्रदेश की कहां है? उत्तर प्रदेश की एकमात्र अफीम, गन्ने में भी पहला, गन्ने में भी पहला। चलिए भैया, मेरठ और सहारनपुर में एलोवेरा, आंवला, अश्वगंधा और ब्राह्मी की खेती, आंवले की खेती ये सहारनपुर में ज्यादा मात्रा में हो जाती है। ये और भी कई जगह होती है, सहारनपुर संतरे इत्यादि के लिए भी जाना जाता है। तो एलो एलोवेरा, आंवला ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल क्या है? गन्ना। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल क्या है? गन्ना। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना 14 जून उन्नीस सौ नवासी। भारत में कृषि विभाग यह अठारह सौ पचहत्तर में खुला, कृषि विभाग अठारह सौ पचहत्तर, और उत्तर प्रदेश का स्वतंत्र कृषि विभाग 1919-1920 में फॉर्मेलिटी खुला। कृषि विभाग की बात करें, जबकि उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद ये लखनऊ में 14 जून उन्नीस सौ नवासी, 14 जून उन्नीस सौ नवासी। उत्तर प्रदेश में कृषि जलवायु एग्रो क्लाइमेटिक जोन की संख्या, तो मैंने कहा था ना पूरे भारत में पंद्रह, पंद्रह में से उत्तर प्रदेश में कितना? तीन। ये मध्य गंगा मैदानी क्षेत्र, ऊपरी गंगा मैदानी क्षेत्र और बुंदेलखंड का पठारी क्षेत्र। इसको जब तीन को उपवर्गीकृत करोगे, <coughs> तीन को उपवर्गीकृत करोगे तब पूछेगा नौ। आपको ऑप्शन में या तो तीन मिलेगा या नौ मिलेगा, दो नहीं मिल सकते। अगर दो मिल जाएं तो आप तीन क्वेश्चन पढ़ लेना कि उत्तर प्रदेश में कुल एग्रो क्लाइमेटिक जोन कितने हैं, वर्गीकृत करके तो नौ, और केवल पूछे एग्रो क्लाइमेटिक जोन कितने हैं, कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं, तो तीन बताना, ऊपरी मध्य गंगा मैदान, ऊपरी गंगा मैदान और बुंदेलखंड। चलिए आगे आ जाते हैं। उत्तर प्रदेश ने अपनी कृषि नीति कब लेकर आया? उत्तर प्रदेश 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 अपनी कृषि नीति कब लेकर आया? बताइए <coughs> बताइए साथी। उत्तर प्रदेश अपनी कृषि नीति, देखिए वैसे देखोगे भारत की जो राष्ट्रीय कृषि नीति थी पहली बार वो जुलाई 2000 में आई थी। भारत की पहली कृषि नीति कब आई थी? जुलाई 2000 में। भारत की पहली कृषि नीति कब आई थी? जुलाई 2000 में। भारत की पहली कृषि नीति जुलाई। अगर भारत की कृषि नीति की बात आ जाए, भारत की प्रथम कृषि नीति जो पहली राष्ट्रीय कृषि नीति थी वो जुलाई 2000 में आई थी, जुलाई 2000 में। उत्तर प्रदेश कब लाया? 2013 में। और उत्तर प्रदेश की कृषि निर्यात नीति कब आई? 2019 में।
उत्तर प्रदेश की कृषि निर्यात नीति कब आई? साल 2019 में। तो उत्तर प्रदेश 2013 2019, 2013 में कृषि नीति, 2019 में उत्तर प्रदेश कृषि निर्यात नीति। और भारत की पहली कृषि नीति कब आई थी? साल जुलाई 2000 में, साल 2000 में। यह साथी एमएसपी से संबंधित है। यह बताइए मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो होता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य, इसे कौन जारी करता है? न्यूनतम समर्थन मूल्य इसे कौन? तो एक कमीशन होता है, commission for agriculture cost, commission for agriculture cost, commission for agriculture cost and price, commission for agriculture cost and price, इसको मैं कर देता हूं, आपको दिखाई दे जाएगा। Commission for agriculture cost and price, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। यह पहले लागत का पता लगाता है, फिर उसकी क्या मूल्य होना चाहिए कम से कम, उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य जिससे कम कीमत पर सरकार उसे नहीं खरीद सकती। यह साथी 1965 में इस संस्था का गठन हुआ था। पहले इसका नाम था कृषि मूल्य आयोग, फिर 1900 बाद में इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया? कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। यह 23 फसलों की एमएसपी देता है। कितने फसल की एमएसपी? 23 फसलों की एमएसपी। पूछेगा एमएसपी कितनी फसलों की जारी की जाती है, तो क्या उत्तर दोगे? 23। 7 अनाज, 7 तिलहन और 4 नगद क्रॉप। 7 तो होती है अनाज वाली, 7 होती है तिलहन वाली, कितनी होगी? 7 और 7 14, 4 हो जाती है इसमें व्यवसायिक और 5 हो जाती है दाल, 5 हो जाती है दाल, 14 5 19, और 4 हो जाती है व्यवसायिक, व्यावसायिक। ठीक है। न्यूनतम समर्थन मूल्य, बस मैं कुछ कुछ का बता रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जैसे गेहूं का इस बार न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है? 2275। न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है? 2275। मेरे साथ साथ बोलना, गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है? 2275, 2275, 2275, 2275। कितना बढ़ाया गया? 150। पिछली बार से कितना बढ़ाया गया? 150। जौ का 1850, 115 रुपए बढ़ाया गया। 2275 गेहूं, 1850 जौ। ये रबी फसलों का बता रहा हूं। चने का 5440, चने का 5440, चना चौवन, चना चौवन, चना चौवन, ऐसे याद कर लेना। जौ 50, जौ 1850, 2275 गेहूं। मसूर की दाल 6425, मसूर की दाल का कितना बढ़ा? 425 रुपए। सबसे ज्यादा एमएसपी मसूर की दाल का बढ़ा।
लाही और सरसों छप्पन सौ पचास, दो सौ रुपए बढ़ा। और कुसुम ये अट्ठावन सौ रुपए, एक सौ पचास रुपए बढ़ा। तो याद रखिएगा, बाईस सौ पिछहत्तर गेहूं, अठारह सौ पचास जौ, चना चौवन, चौवन सौ चालीस, ये हो जाता है चने का। सबसे ज्यादा दाल मसूर की दाल का चौसठ सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस रुपए बढ़ा। कितना बढ़ा भैया? चार सौ पच्चीस। अब खरीफ वालों का बता देता हूं, कुछ कुछ का, सबका नहीं। रबी का बताया एमएसपी, तो खरीफ का भी जरूरी बताऊंगा, खरीफ का भी जरूरी बताऊंगा, खरीफ का भी। देखो ये जो सीएसीपी होता है ये अनाउंस कर देता है, <coughs> लेकिन इसको बांटता कौन है, इसको डिसाइड कौन करता है? आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति, आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति। अच्छे से याद रखिएगा। क्या याद रखिएगा? कौन डिसाइड करता है? यह केवल सिफारिश करता है सीएसीपी, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। बाईस के लिए तो एमएसपी, और एक होता है FRP, fair and remunerative price, sugar cane, जो गन्ना जिसमें चौदह खरीफ की, छह रबी की और दो अन्य क्रॉप। एक बात याद रखिएगा, इसमें जो ये क्रॉप को काउंट करता है ये साथी A two F L N C two. चलो ये क्लियर हुआ। चलो भैया, धान, सामान्य धान का इस बार कितना है साथी? इक्कीस सौ तिरासी रुपए। सामान्य धान का कितना है? इक्कीस सौ तिरासी रुपए। सामान्य धान का कितना? इक्कीस सौ तिरासी। ज्वार जो है हाइब्रिड इकतीस सौ अस्सी, इक्कीस सौ तिरासी धान सामान्य, इकतीस सौ अस्सी ज्वार। बाजरे का पच्चीस सौ, बाजरे का पच्चीस सौ, बाजरे का पच्चीस सौ, रागी का अड़तीस सौ छियालीस, और तुअर जो अढ़र की दाल है, अढ़र की दाल का सात हजार रुपए, चार सौ रुपए बढ़ाया है। अढ़र की दाल का कितना बढ़ाया है? सात हजार रुपए कर दिया, चार सौ रुपए बढ़ाकर। अढ़र की दाल का सात हजार, मक्का का दो हजार नब्बे, इक्कीस सौ तिरासी चावल, ज्वार का इकतीस सौ अस्सी, बाजरे का पच्चीस सौ, बाजरे का पच्चीस सौ, मक्के का दो हजार नब्बे, अढ़र की दाल सात हजार, अढ़र की दाल सात हजार, अढ़र की दाल का कितना हो जाता है? चार सौ रुपए बढ़ाकर सात हजार।
याद रखिएगा, इसमें साथी सबसे ज्यादा जो बढ़ाया गया है वो तिल का बढ़ाया गया है, छियासी सौ पैंतीस, आठ सौ पांच रुपए बढ़ाए गए पिछली बार से, आठ सौ पांच रुपए बढ़ाए गए पिछली बार से तिल के, आठ सौ पांच रुपए बढ़ाए गए। अब तिल जो है छियासी सौ पैंतीस इसका एमएसपी हो गया है, छियासी सौ पैंतीस इसका एमएसपी हो गया है। सोयाबीन छियालीस सौ, सोयाबीन छियालीस सौ, मूंगफली तिरसठ सौ सतहत्तर, उड़द उनहत्तर सौ पचास, मूंग पिचासी सौ अट्ठावन। सबसे महंगी दाल जो होती है वो मूंग की दाल है। सबसे महंगी दाल कौन सी है? मूंग की दाल है। और सबसे सस्ती कौन सी है? आप कहोगे सर अपनी जो मसूर की दाल थी वो सबसे सस्ती थी। मसूर की दाल मात्र चौसठ सौ पच्चीस, जबकि यहां मूंग देखो पिचासी सौ, उड़द उनहत्तर सौ, ये सात हजार हो जाती है आपकी अरहर की दाल। बताओ आदमी दाल ही ना खा पाए। बाजरा पच्चीस सौ, ज्वार इकतीस सौ अस्सी, धान इक्कीस सौ तिरासी। थोड़ा थोड़ा इसमें याद करना होता है किसकी ज्यादा बढ़ाई गई, इससे ज्यादा कुछ खास नहीं। कुछ राज्य बता रहा हूं आर्थिक सर्वेक्षण के आधार पर कि कौन सा राज्य किसके उत्पादन में कितना है, फिर हम इससे कृषि से आगे बढ़ जाएंगे, थोड़ी बहुत रह जाएगी। देखिए चावल के उत्पादन में पहला स्थान किसका है? पश्चिम बंगाल का। चावल के उत्पादन में पहला स्थान किसका? वेस्ट बंगाल का। पूरी क्लास लिए बिना मत जाना, क्योंकि कल है फिर ये मैराथन अपनी हिंदी वाली, उसके अगले दिन साहित्य की है, तब भी नहीं ले पाऊंगा, दस ग्यारह ऐसे चले गए। फिर जीके में मिलूंगा बारह तारीख में, फिर बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, पांच दिन रह जाएंगे। क्या पढ़ोगे? इसलिए आज पूरी क्लास करवा लो, ये खत्म करवा लो। एक टॉपिक भारत के पड़ोसी देश छोटे से, और एक संस्कृति वाला टॉपिक और बचा, नृत्य वगैरह जो है उत्तर प्रदेश, ये सब। मैंने क्या बताया, जो कहते थे ना बत्तीस तैतीस पार नहीं हो सकते, तुमने थोड़ा सा इस बार ध्यान दिया, पार करवा दूंगा। दूसरा स्थान यूपी का है, चावल के उत्पादन में दूसरा स्थान यूपी, तीसरा पंजाब। गेहूं के उत्पादन में पहला स्थान किसका है? यूपी का, दूसरा एमपी। उत्पादकता में पंजाब आगे है। मक्का में पहला स्थान कर्नाटक का, मक्का में पहला स्थान कर्नाटक का। <coughs> चावल में पश्चिम बंगाल यूपी, गेहूं में यूपी एमपी, कर, मक्का में कर्नाटक मध्य प्रदेश, मक्का में कर्नाटक मध्य प्रदेश। कुल जो मोटे अनाज होते हैं, कुल मोटे अनाज में, कुल मोटे अनाज में याद रखिएगा कौन से में साथी, कुल मोटे अनाज राजस्थान को पछाड़कर कर्नाटक पहले स्थान पर पहुंच गया था।
जबकि अढ़र की दाल के मामले में महाराष्ट्र पहले स्थान पर है, महाराष्ट्र पहले पर और साथ ही उत्तर प्रदेश तीसरे पर। चने में भी महाराष्ट्र पहले पर है, चने में भी कुल दाल के मामले में, कुल दाल के मामले में एमपी पहले स्थान पर है, कुल दाल के मामले में एमपी पहले स्थान पर है। अड़हर की दाल, तूर की दाल के मामले में महाराष्ट्र, चना और अड़हर महाराष्ट्र, चना अड़हर महाराष्ट्र, टोटल दाल मध्य प्रदेश, मोटे अनाज कर्नाटक राजस्थान, मक्का कर्नाटक एमपी, कर्नाटक एमपी। कुल खाद्यान्न की बात करें, ये आर्थिक सर्वेक्षण से डेटा है, कुल खाद्यान्न पहले पर यूपी, दूसरे पर एमपी। तिलहन के मामले में देखें तिलहन तो मूंगफली में सबसे ज्यादा मूंगफली की पैदावार मूंगफली गुजरात में पहले स्थान पर, फिर राजस्थान। जो सरसों है, सरसों में भी याद रखिएगा, सरसों लाही में राजस्थान एमपी। सोयाबीन में पिछली बार क्या हुआ कि महाराष्ट्र मध्य प्रदेश को पछाड़ के महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश को पछाड़ कर कौन सा राज्य, महाराष्ट्र ऊपर पहुंच गया, महाराष्ट्र। इस बार फिर मध्य प्रदेश ऊपर है, लेकिन ये मैं कौन से वाले लास्ट आर्थिक समीक्षा जो सरकार ने जारी की थी, इस बार तो सरकार आर्थिक समीक्षा लेके नहीं आई, ठीक है भैया। इस सब के मामले में आगे आ जाते हैं। सनफ्लावर, सूरजमुखी कर्नाटक, सूरजमुखी कर्नाटक। कुल तिलहन के मामले में राजस्थान, कुल दलहन में था क्या नाम है आपका मध्य प्रदेश, कुल तिलहन में राजस्थान। शुगर केन गन्ना में उत्तर प्रदेश, गन्ना में यूपी, दूसरे पर महाराष्ट्र। कॉटन कपास में गुजरात, जूट में वेस्ट बंगाल, जूट में कौन था वेस्ट बंगाल। तो ये वो राज्य हैं, ये वो राज्य हैं जिन्हें हम लोग साथी कौन सा किस्में हैं। तो जैसे मैं पूछूं चना और अड़हर में पहला कौन है, चना और अड़हर में पहला बताइए, चना और अड़हर में प्रथम स्थान, चना और अड़हर। गेहूं में प्रथम स्थान बताओ, गेहूं में प्रथम स्थान बताओ। इस डाटा के अनुसार सोयाबीन, इस डेटा के अनुसार सोयाबीन 2021-22 की आर्थिक समीक्षा के अनुसार कौन सा राज्य सोयाबीन के उत्पादन में ऊपर था? मक्का के बारे में बताओ, चावल के बारे में बताओ, कुल दाल कुल तेल के बारे में बताओ, कुल दाल कुल तेल, कुल दलहन में कौन था, कुल तिलहन में कौन है? टोटल सभी प्रकार के तिलहन फसलों को जोड़ दें। 2275 किसकी एमएसपी है? 2275। 7000 किसकी एमएसपी है? 7000 किसकी एमएसपी है? <coughs> सात हजार किसकी एमएसपी है? इक्कीस सौ तिरासी किसकी एमएसपी है? इक्कीस सौ तिरासी किसकी एमएसपी है? इक्कीस सौ तिरासी किसकी एमएसपी है? तो चना अड़हर में याद रखिएगा साथी, महाराष्ट्र पहले स्थान पर है, गेहूं में यूपी, सोयाबीन में महाराष्ट्र सेकंड पर एमपी, मक्के में कर्नाटक, चावल में वेस्ट बंगाल दूसरे पर यूपी, कुल दलहन में आ जाता है एमपी, कुल तिलहन में आ जाता है राजस्थान, सरसों में राजस्थान। बाईस सौ पिछहत्तर गेहूं की, सात हजार हो जाती है तुम्हारे इसकी, सात हजार। मस्टर्ड, मस्टर्ड सरसों कह सकते हैं इसे, सात हजार किसकी हो जाती है? सरसों की तो छप्पन सौ पचास, सरसों की तो छप्पन, तूर की दाल, अड़हर की दाल की, सरसों की छप्पन सौ पचास, सरसों की कितनी हो जाती है? छप्पन सौ पचास, चने की चौवन सौ चालीस, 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 कुल दाल में एमपी, कुल तेल में राजस्थान। इक्कीस सौ तिरासी चावल की, इक्कीस सौ तिरासी किसकी? चावल की, इक्कीस सौ तिरासी चावल की। सात हजार किसकी हो जाती है? अड़हर की या तूर की दाल की, अड़हर की या तूर की दाल की। चौवन सौ चालीस चने की, छप्पन सौ कुछ रुपए करके सरसों की, छप्पन सौ कुछ रुपए करके चौवन। क्लियर है? इस प्रकार से साथी ये आपकी फसलों से संबंधित कुछ आंकड़े थे जो मैंने आपको बताए। ये कुछ इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपके पेपर में इकतालीस पांच सौ बीस और उनचास पांच सौ अड़सठ में कुछ फसलों की किस्म भी पूछी गई थी। जैसे इकतालीस पांच सौ बीस जून वाले पेपर में था, नीलगिरी खापली निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है? नीलगिरी खापली निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है? नहीं हो तो प्रीवियस ईयर चेक कर लो, आपको दिख जाएगी। <coughs> चलिए, गेहूं की फसल मैं बहुत आपको हिसाब से बता रहा हूं। गेहूं कनक होता है ना, कनक, कनक जो होता है, गेहूं का जो दाना होता है वो भी कनक के जैसा सोना जैसा लगता है। गेहूं का दाना, गेहूं जो लगे वो सोने जैसे चमकते हैं ना, सोनालिका। गेहूं समय पर खाओ, रोटी समय पर खाओ, आदमी मरता नहीं है, जल्दी नहीं मरता। गेहूं हमारा देश, हमारा उत्तर प्रदेश गेहूं के मामले में रत्न पहले स्थान पर। राज तीस सतहत्तर मैक्रोनी करण वंदना, वंदना करण सोने के कवच कुंडल, सोनालिका, शिवा सोना, हिमगिरी, हिम जो होता है गिरी, गिरी माने एक प्रकार से बादाम की गिरी, वो भी सोने जैसी चमकती है। अर्जुन कर्ण सोने चांदी का युद्ध वहां से याद कर लेना। भवानी, भवानी माता, भवानी पर भी सोने चांदी के कनक से याद रखिएगा, सोनालिका। कंचन कनक सोना, कल्याण सोना, तो सोने से गेहूं को याद करा रहा हूं। सोने, किरण, किरण सोने की सी आती है ना, किरण, किरण जो होती है सूरज की वो सोने जैसी होती है ना। कर्ण नरेंद्र, नरेंद्र मोदी जी, ऐसा समझ लेना, सूर्य जैसी चमक तेज सोना। कर्ण श्रिया, नीलगिरी खापली, नीलप्री गेहूं की रोटी खापली, गेहूं की रोटी खाली, गेहूं की रोटी खाली खापली, गेहूं की रोटी खाली। कुंदन कनक, चांद की चांदनी सोने जैसी। गिरजा गोमती, गिरजा गोमती, पूसा मालवी सोने का माल, ठीक है भैया, सोना गिर गया, सोना गिर गया। पूसा बेकर अमृता, सोना अमृत अमृत अमर अमृत अमर, पूसा बेकर नीलगिरी खापली। सारी याद नहीं करनी, एक शब्द से याद करो, ये सौ परसेंट तुम्हारे पेपर में इंपॉर्टेंट है। अब ये बताइए गेहूं के उत्पादन में भारत की रैंक कौन सी है और गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश की रैंक कौन सी है? ज्यादा की किस्म नहीं करा रहा, चार पांच फसलों की कर लो, मेरे अनुसार चार पांच फसलों की कर लो। तभी मैं कहता था पढ़ लो अच्छे से, तब तो इंतजार कर रहे थे कब एग्जाम आएगा, तब तुम्हें पढ़ाई नहीं हो रही थी। <coughs> फिर भी मैं अपने से कोशिश कर रहा हूं। फिर से एक बार आपको, मैंने गेहूं को कनक से जोड़ दिया, कनक सोना भी कह सकते हो, सोना सोने जैसी कोई चीज, सोना या सोने जैसी कोई चीज जिसमें चमक हो। अब इसकी सारी जितनी वैरायटी है मैं इसी से जोड़ूंगा और तुम्हें मजा भी आएगा। सोना लिखा सोना, अमर अमृत, अमर अमृत, अमर अमृत, सोना मुंह में, मरे के आदमी के मुंह में सोना डालते हैं जो ज्यादा बुजुर्ग होकर मरता है, अमर अमृत वहां से याद रखेगा। कर्ण नरेंद्र, नर इंद्र, इंद्र देवता सोना चांदी का कवच कुंडल ले गए थे, कर्ण अर्जुन वहां से याद कर लेना, कर्ण अर्जुन कर्ण वंदना वहां से याद कर लेना। शिवा गिरजा, शिवजी गिरजा मतलब गिरिजा, पार्वती गोमती वहां से याद कर लेना। हिम पर्वत पे रहते हैं, सोने चांदी से कोई मतलब नहीं है, सोने चांदी का प्रभाव, रत्न सोना चांदी होते हैं, सोना लिखा वहां से हो गया। चले भैया, भवानी कंचन कुंदन ये याद हो जाएंगे। चांद की चांदनी सोने जैसी, पूसा माल सोने का माल वहां से याद हो गया। पूसा किरण यूपी 308, ये सब कुछ प्रमुख फसलें हैं, ये पूछा गया है आपसे। ये नरेंद्र, ये नीलगिरी खापली, ये साथी फसल की किस्म पूछी गई है इकतालीस पांच सौ बीस या उनचास पांच सौ अड़सठ सभी में। ये क्लियर हो गई। भारत का दूसरा स्थान, उत्तर प्रदेश का भारत में पहला स्थान, उत्तर प्रदेश का भारत में पहला स्थान गेहूं की होगी। चावल की कुछ प्रमुख फसलें, चावल का बताइए भारत का भारत का स्थान चावल में, उत्तर प्रदेश का स्थान चावल में, उत्तर प्रदेश का स्थान चावल में, उत्तर प्रदेश के चंदौली को चावल का कटोरा और भारत में छत्तीसगढ़ को चावल का कटोरा कह देते हैं। चावल की बात कर लेते हैं। चावल किस मौसम की फसल है? पैडी धान किस मौसम की फसल है? अब चावल की बात आ गई, धान की बात आ गई। चावल धान, चावल धान, वहां से याद कर लीजिएगा। चावल, चावल की क्या बनती है? खीर। चावल की क्या बनती है? खीर। अब यहीं से मैं खीर पूरी से आपको याद करा दूंगा। गोविंद ने खीर खाई, गोविंद ने क्या खाई? खीर। I R eight, ये चावल की किस्म है। ये किसके समय पर विकसित की गई थी? किसके समय पर विकसित की गई थी? हरित क्रांति। महसूरी, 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 तो खीर बहुत ही मशहूर खीर, चावल की मशहूर खीर। गोविंद ने चावल की मशहूर कांच के बर्तन में। विजय गोविंद ने विजय, जय विजय, विजय जया, विजय जया, खीर खाके विजय हो गए जया। बारानी रानी राजा ने खीर खाई, मशहूर खीर खाई कांच के बर्तन में। गोविंद गौरी, गोविंद गौरी पद्मा, गोविंद गौरी पद्मा, तो खीर गोविंद गौरी, गोविंद गौरी, खीर का रंग गोरा गो, गोरा रंग होता है, व्हाइट होता है दूध का। पद्मा वहां से याद कर लेना। कावेरी, कावेरी, बाला जगन्नाथ, अन्नपूर्णा, ऐसे नाम आपको कहीं और नहीं मिलेंगे गेहूं वगैरह में। अन्नपूर्णा, शुष्क सम्राट, वर्षा, श्वेता, माही, कृष्णा, जमुना, रत्ना, लूणी, श्री, साकेत, सरयू, करुणा, हंस, सुगंध, महाधान, भूदेव। अब इनमें आपको एक और चीज मिलेगी, कुछ नदियों के नाम हो जाते हैं, जैसे सरयू नदी, जैसे यमुना नदी, जैसे कृष्णा नदी, माही नदी, लूणी नदी, कावेरी नदी। तो नदियों में ये कुछ हो गए। वर्षा, वर्षा की जरूरत होती है चावल के लिए, वर्षा की। भगवान जगन्नाथ को खीर का भोग, भगवान जगन्नाथ को खीर का भोग। विजया जया, विजय जया, विजय जया, विजय जया, मसूर खीर, मसूर खीर। चावल का तना, चावल तना नहीं होता, चावल में तना नहीं होता, ऐसे कुछ करके याद कर लेना। माही, मसूर माही, माही खीर खाता है, ऐसे याद कर लेना। वर्षा, पद्मा, श्वेता, खीर का रंग सफेद होता है, गोरा होता है, वहां से याद कर लेना। पद्मा, महाधान, धान तो आगे, खीर में से सुगंध आई, खीर में से केवड़े की सुगंध आई ठाकुर सूर्य प्रताप को। हंस, हंस, हंस भी सफेद रंग का होता है, श्वेता। करुणा, करुणा, लूनी श्री, साकेत, याद रखिएगा साकेत अयोध्या, अयोध्या साकेत, खीर, खीर वहां से याद कर लेना, अयोध्या साकेत खीर, खीर की कहानी भी अयोध्या से जुड़ी हुई। तो I R eight, Jaya, Luni Shri, Ratna, Kaveri, Padma, Shweta, Varsha, Mahadhan, Bhudev, शुष्क सम्राट, सरयू, साकेत, साकेत अयोध्या नदी सरयू के किनारे, करुणा, हंस, सुगंध, माही, कृष्णा, जमुना, रत्ना, कावेरी, बाला, जगन्नाथ, अन्नपूर्णा, चावल का अन्न, चावल का अन्न, कांची कांच के बर्तन में, मसूर खीर, मसूर माही। तो कुछ करके आप ऐसा नहीं है कि आपके दिमाग में याद नहीं रह सकता, याद कर सकते हो। आगे आ जाते हैं, भारत की रैंक कौन सी है? दूसरी, चावल में उत्तर प्रदेश की भी दूसरी। और मौसम कौन सी फसल है? यह खरीफ के मौसम की फसल है। कौन सी फसल है? खरीफ के मौसम की। ये बताइए मूंगफली कौन से मौसम की फसल है? मूंगफली कौन से मौसम की फसल है? कपास कौन से मौसम की फसल है? कपास कौन से मौसम की फसल है? कपास साथी कौन से मौसम की फसल है? कपास कौन से मौसम की फसल है? आनंद आ रहा हो तो, मजा आ रहा हो तो बता देना। दो ही घंटे तो हुए, एक डेढ़ घंटा और लगेगा, आज डेढ़ दो घंटे और लगेंगे, भागना मत, कुछ लेकर ही जाओगे यहां से। मूंगफली कपास खरीफ मौसम की है, खरीफ मौसम की। सोयाबीन में आ जाते हैं। देखिए राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में, सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहां पर है? इंदौर में। इससे तेल की प्राप्ति भी होती है और इसको दलहन के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। इंदौर में इसका केंद्र है, इंदौर में। अब देखिए सोयाबीन, सोयाबीन बीन बजाने में शिलाजीत जीत गया, बीन बजाने में जीत गया, सोया जीत गया, बीन बजाने में जीत गया। पूसा सोलह, अंकुर, बीन कुर कुर, बीन वहां से याद कर लेना। बीन बजाने में सोया आदमी हिला नहीं, अहिल्या, सोया आदमी हिला नहीं, वहां से याद कर लेना। प्रतिष्ठा, अगर तुम बीन में नहीं जीतोगे तुम्हारी प्रतिष्ठा पे आंच आ जाएगा। अलंकार, बीन बजाता जा, अलंकार पहने को नचाता जा, अलंकार माने आभूषण। वीएल सोया सैंतालीस, वीएल सोया सैंतालीस, अहिल्या सोया आदमी को हिलाओ मत, अलंकार पहने हुए, आभूषण पहने हुए बीन पे नाचे, बीन बजाने में जीत गया, प्रतिष्ठा का मामला था। अंकुर, कुरकुर बीन बजाओ, सोते में कई आदमी कुरकुर करते हैं, आवाज निकालते हैं, वहां से याद कर लेना। अरहर अथवा तूर की किस्म, तूर की दाल की एमएसपी बताओ, तूर दाल की एमएसपी बताओ, तूर दाल की एमएसपी बताओ, चने की एमएसपी बताओ, चने की एमएसपी बताओ, सामान्य धान की एमएसपी बताओ, गेहूं की एमएसपी बताओ। जान से मार दूंगा गलत उत्तर आया तो, जान से मार दूंगा गलत उत्तर आया तो।
<coughs> शिलाजीत पूसा सोलह, अंकुर सोने में कुरकुर करता, सोते आदमी को हिलाओ मत, बीन बजाने में जीत गया शिलाजीत अंकुर, प्रतिष्ठा अलंकार नचाया, वहां से याद कर लेना। एमएसपीएस सर सात हजार, एमएसपीएस सात हजार, चना की चौवन सौ चालीस, चना चौवन, धान इक्कीस सौ तिरासी, गेहूं बाईस सौ पिछहत्तर। याद आया कुछ? याद आया? अरे सब याद हो जाता है विवेक जी के साथ, तभी तो तुम्हें दिक्कत है, विवेक जी के साथ नहीं पढ़ते हो, पता नहीं कहां कहां टाइम फोड़ते हो। अरहर की किस्म पे आ जाते अरहर दाल, और हर हर महादेव, वहां से याद कर लेना। अरहर तूर, तूर से क्या याद कर लोगे? चूर तूर, गम में चूर, घमंड में चूर, ऐसे याद कर लेना। चलिए दुर्गा, हर हर महादेव, महादेव जी का संबंध दुर्गा माता, वहां से याद कर लेना। हार, जिस पे महादेव का हाथ होता है वो कभी हारता नहीं, हर हार, ठीक है भैया। मोनेटो। अंकुर सोयाबीन की है, अंकुर अरहर की भी होती है। आजाद, अमर याद रखिएगा गेहूं की भी है, अमर अरहर की भी होती है। आजाद, आजाद, अरहर, अरहर, अब आजाद हो गए। जैसे अब तुम किसी उससे आजाद हो जाते हो, ब्रेकअप ब्रेकअप हो गया तो क्या करो, आओ हर हर महादेव, आजाद हो गया, ऐसे याद कर लो। टी उनचास, टी एक, पूसा अरहर। तो आजाद दुर्गा बहार, ये तीन याद रखेगा। आजाद दुर्गा और बहार, ये तीन याद रखेगा, या आजाद दुर्गा और बहार, ये साथी आप लोग तीन याद रखेगा। आजाद दुर्गा और बहार, ये तीनों आप याद रखिएगा। आजाद दुर्गा और बहार, ये आप सभी लोग याद रखिएगा। क्या क्या याद रखोगे इसकी? आजाद दुर्गा और बहार, आजाद दुर्गा और बहार, समझ रहे मेरी बात? आजाद दुर्गा और बहार, आजाद दुर्गा और बहार। चलिए ये दो याद रखिएगा, आजाद दुर्गा और बहार। आगे आ जाते हैं, आम की किस्में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आम के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान बताओ। आम के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान, आम के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान बताओ, भारत का स्थान बताओ, भारत का स्थान। दशहरी आम, दशहरी आम, इसके लिए लखनऊ के दशहरी आम, अल्फांसो फजली, बॉम्बे ग्रीन लंगड़ा, नीलम रत्ना चौसा बॉम्बे येलो, रत्ना चौसा बॉम्बे येलो, और भी बहुत सारे होते हैं आम के, याद रखिएगा साथी, और भी बहुत सारे होते हैं आम के, और भी बहुत सारे हो जाते हैं आम के, याद रखिएगा, और भी बहुत सारी हो जाती हैं। मेरे पास तो आम का पूरा खजाना है, ये जब मुझसे कभी तुम कृषि पढ़ोगे ना लेखपाल वगैरह के लिए, जब तुम्हें पता चलेगा कि कृषि में और कितनी चीजें हैं। ये तो ऊपर ऊपर से चल रहा हूं, ठीक है भैया। अमरूद की किस्में, अमरूद की किस्में, अमरूद का अनुसंधान, अमरूद का अनुसंधान प्रयागराज से भी है। अमरूद का अनुसंधान याद रखिएगा प्रयागराज में, प्रयागराज में। आंवला प्रतापगढ़ से आंवला जुड़ा है, प्रतापगढ़ से क्या जुड़ा है? आंवले का उत्पादन। सहारनपुर से याद रखिएगा, सहारनपुर संतरे का उत्पादन, सहारनपुर संतरे का उत्पादन। अमरूद से प्रयागराज इत्यादि जुड़े हैं। अमरूद की ललित, ललित लाल रंग का अमरूद बीच से निकलता ना, वहां से अलग रहना। इलाहाबाद सफेदा, इलाहाबाद सुरखा, लखनऊ सफेदा, हफ्शी, हफ्शी। तो ये याद रखिएगा, हफ्शी, ललित, लखनऊ सफेदा, इलाहाबाद सफेदा, इलाहाबाद सुरखा, ललित, ये सब किसकी अमरूद की किस्में हैं? उत्तर प्रदेश का पहला स्थान, भारत का पहला स्थान उत्तर प्रदेश। आम अनुसंधान केंद्र पहले लखनऊ में था, जिसको वर्तमान में उपोषण बागवानी केंद्र कहा जाता है, जिसको उपोषण बागवानी केंद्र कहा जाता है, उपोषण बागवानी। तो ललित, हफ्सी, इलाहाबाद सुरखा, इलाहाबाद सफेदा, लखनऊ सफेदा। आलू की किस्में, आलू की किस्में, आलू, आलू से संबंधित बाबूगढ़ हापुड़ जो है, यहां पर साथी कुछ अनुसंधान भी है। आलू के उत्पादन में, आलू के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है, जबकि भारत का दूसरा, आलू, प्याज, लहसुन इत्यादि में। कुफरी लगा रहेगा, इसकी ज्यादातर में क्या लगा रहेगा? कुफरी शब्द लगा रहेगा। कुफरी अशोका, कुफरी ज्योति, कुफरी बादशाह, कुफरी स्वर्णा, कुफरी सिंदूरी, कुफरी मेघा, कुफरी चिप्सोना, कुफरी ललकार लालिमा, कुफरी देवा, शीतमान चमत्कार, कुफरी अलंकार, कुफरी चंद्रमुखी। तो कुफरी लग जाए तो आलू, केवल अलंकार आ जाए तो किसकी है? केवल अलंकार आ जाए, केवल अलंकार आ जाए तो किसकी किस्म है? केवल अलंकार आ जाए तो किसकी किस्म है? केवल अलंकार आ जाए तो ये साथी किसकी किस्म है? केवल अलंकार आ जाए तो ये किसकी किस्म है? <coughs> सोयाबीन, बीन अलंकार पहने सोयाबीन की, सोयाबीन की। अंकुर, अलंकार, शिलाजीत, प्रतिष्ठा। कुफरी चिप्सोना, कुफरी चंद्रमुखी, कुफरी चमत्कार, कुफरी शीतमान, कुफरी देवा, कुफरी लालिमा, कुफरी ललकार, कुफरी चिप्सोना, कुफरी मेघा, कुफरी सिंदूरी, स्वर्णा, बादशाह, ज्योति, अशोका, ये सारे किसकी हो जाती हैं? आलू की किस्में हो जाती हैं। किसकी हो जाती है? आलू की किस्में। किसकी किस्में? आलू की किस्में।
ये सरसों की आ जाती है। किसकी? सरसों की। ये दिख रहा होगा बच्चा आपको, ये मेरी फाइल है, लेखपाल वाली टाइम नहीं था तो मैंने इसी से काट ली। सरसों, सरसों के उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? ये प्रमुख तिलहन फसल है। पूसा बोल्ड, सर बहुत ही बोल्ड, बोल्ड माने बहादुर इंसान। चलिए, पूसा जय किसान, सरसों, सर जय जवान जय किसान, सर नारा लगाते हैं, सर से याद कर लेना सरसों। रोहिणी, सर की डांट से रोहिणी रोने लगी, सरसों, सर बोल्ड नहीं होते जल्दी। चलिए, पूसा कल्याणी, सर के सानिध्य में जो आया उसका कल्याण हो गया। विनय पूर्वक, सर विनय पूर्वक बात करना सिखाते हैं। वरुणा, वरुणा, वसुंधरा, वसुंधरा, पीतांबरी, पीतांबरी, पीले, पीली सरसों, पीली सरसों। विनय वरुण देव के कपड़े पीले। वसुंधरा धरती, धरती सरसों से पीली बिछ गई। स्वर्ण ज्योति, सोने की ज्योति चमक कैसी होती है? पीली होती है, पीली होती है, ठीक है भैया, पीली होती है। आशीर्वाद, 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 नरेंद्र, नरेंद्र, कृष्णा। देखिए वहां जो हमने एक नरेंद्र करके गेहूं में भी एक फसल देखी थी, आपको याद हो, करण नरेंद्र था वहां पे, वहां पे क्या था? करण नरेंद्र। यहां पर ये सरसों की फसलें हैं, नरेंद्र केवल सरसों, तो नरेंद्र सर, सर नरेंद्र मोदी जी, वहां से याद कर लेना। आशीर्वाद, आशीर्वाद, कृष्णा, कृष्णा, कृष्ण जी पीले कपड़े धारण करते, पीतांबर कहते, पीतांबर सरसों पीली होती है। प्रथम स्थान राजस्थान का है, प्रथम स्थान राजस्थान का है। और सरसों से संबंधित केंद्र जो है यह भरतपुर में, सरसों से संबंधित अनुसंधान केंद्र भरतपुर राजस्थान, मूंगफली का जूड़ा जूनागढ़। तो पूसा बोल, जय किसान, रोहिणी कल्याणी, विनय वरुणा वसुंधरा पीतांबरी स्वर्ण ज्योति, आशीर्वाद नरेंद्र कृष्णा, ये हो जाती है। चलिए भैया, अब मैं यहां से आपसे पांच आगे बढ़ने से पहले पांच आपको चीजें जरूर कराऊंगा। आजाद किसकी किस्म है? आजाद किसकी किस्म है? आजाद किसकी? नीलगिरी खापली किसकी है? नीलगिरी खापली किसकी है? नीलगिरी खापली किसकी है? नीलगिरी खापली। कावेरी किसकी है? कावेरी सरयू किसकी है? कावेरी सरयू किसकी किस्में है? हफ्शी किसकी किस्में? ललित और हफ्शी ये किसकी किस्में? ललित और हफ्शी ये किसकी किस्म है?
बहार किसकी किस्म है? बहार किसकी किस्म है? आशीर्वाद किसकी किस्म है? आशीर्वाद किसकी किस्म है? आशीर्वाद किसकी किस्म है? आशीर्वाद, आशीर्वाद ये किसकी किस्म है? आशीर्वाद ये किसकी किस्म है? आशीर्वाद। स्वर्ण ज्योति किसकी किस्म है? स्वर्ण ज्योति ये किसकी किस्म है? स्वर्ण ज्योति ये किसकी किस्म है? इलाहाबाद सुरखा ये किसकी किस्म है? इलाहाबाद सुरखा ये किसकी किस्म है? इलाहाबाद सुरखा ये किसकी किस्म है? बफरिंग बफरिंग बफरिंग, अरे देखना बफरिंग हो रही है बेटा, जल्दी कर बच्चे भाग जाए। आज आ रही है बच्चा, अब सही है पर यूट्यूब वाले दोनों बताओ बाबू, <clears throat> दोनों बताओ, फिर आगे बढ़ते हैं। अब आवाज आ रही है? कहां थे हम लोग? ये हम लोग यहां पढ़े थे, अभी मैंने बस थोड़ी देर के लिए आंख हटाई थी इधर से, थोड़ी देर के लिए। जाना नहीं आपको, मेरी कसम थी, माँ बाप विद्या रानी सबकी कसम दे रखी थी मैंने। मैं भी तो खड़ा हूं बाबू, मेरा पूरा गला तुमसे ज्यादा खराब है, मुझे एक डेढ़ घंटे और पढ़ाने, मुझे वाणिज्य व्यापार ये सब खत्म करने हैं, तब जाएंगे। ये बीच बीच में ना वो भी हैंग हो जा रहा है इसकी वजह से। सब ठीक है ना? अब आवाज आ रही है ना? भागना क्यों है भैया? सरसों की रोहिणी, पूसा बोल्ड, जय किसान कल्याणी, विनय वरुणा, वसुंधरा, पीताम्बरी, स्वर्ण ज्योति, आशीर्वाद, नरेंद्र कृष्णा। भगवान ने करे एक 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 दो दो क्वेश्चन। मैं कह रहा हूं कृषि से दो क्वेश्चन निश्चित हैं हर एक शिफ्ट में, और तुम लोग उसका उत्तर दे के आओगे तो कितना बढ़िया लगेगा। फिर इसके बाकी वाणिज्य व्यापार ये जो सब जो टॉपिक करेंगे और अच्छे से करके आओगे। आजाद बताइए, आजाद किसकी फसल है? आजाद इनमें से किसकी फसल है? आजाद किसकी फसल है? ये किस फसल की किस्म है? किस फसल की किस्म है?
एक बार लिख दो, वर्दी मेरा जुनून, रह सुल्तान जो भाग रहा है बहुत अच्छा है, तुम रुके रहना, क्योंकि ये खचड़े भागेंगे तो फिर वहां भी भागेंगे, इनको मेरिट में से भी भगाया जाएगा। तुम पढ़े रहना, पढ़ते रहना, मेहनत करते रहना। भागने दो, भागने दो। पानी बरस रहा, मैं छतरी लेके आऊं तेरे लिए, बता। आजाद, जैसे आजाद हुए, ओ हर हर महादेव, अढ़र अढ़र, हार बहार अढ़र अढ़र अढ़र, ठीक है भैया, अढ़र। नीलगिरी खा पी ली, खा पी ली, गेहूं की रोटी खा पी ली, गेहूं की रोटी खा पी ली। कावेरी सरयू, नदी के नाम, नदी से पानी, पानी ज्यादा पानी चावल, ज्यादा पानी चावल। ललित हफ्सी अमरूद, ललित हफ्सी अमरूद। आशीर्वाद, आशीर्वाद, सर से आशीर्वाद ले लो, सरसों आशीर्वाद ले लो। स्वर्ण ज्योति पीले रंग की, पीले रंग की सरसों, पीले रंग की सरसों। इलाहाबादी सुरखा अमरूद, इलाहाबादी सुरखा अमरूद। <clears throat> गरम उसमें जी मैं, चलो थोड़े बहुत और कर लेते हैं, फिर उत्तर प्रदेश में राजस्व शुरू हो जाएगा। क्या शुरू हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में राजस्व। बीच में एक जगह ये अनुसंधान संस्थान वगैरह भी आएंगे, वो भी करना जरूरी है, देखेंगे। ये राइटिंग दिखाई दे रही होगी, थोड़ा बहुत यहां पर मैं ध्यान दूंगा, ज्यादा नहीं, बस थोड़ा बहुत सा लेके चलूंगा। ये बहुत थोड़ा बहुत लास्ट में आपको याद रहे इस मकसद से। गन्ने की बात करें, शुगर केन, गन्ने के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का स्थान बताओ। तापमान चाहिए 20 से 26, वर्षा 100 से 200 सेंटीमीटर। गन्ने के प्रमुख क्षेत्र पश्चिम उत्तर प्रदेश में मेरठ, गाजियाबाद, मुजफ्फरनगर। सर्वाधिक चीनी मिले कहां पर उत्तर प्रदेश में? मुजफ्फरनगर में। एशिया का सबसे बड़ा गुड़ की मंडी कहां पर है? मुजफ्फरनगर में। गुड़ की मंडी कहां पर है? मुजफ्फरनगर में। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश में शीर्ष कौन सा? मुजफ्फरनगर। और मुजफ्फरनगर का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट भी क्या है? गुड़ है, गुड़ है। <coughs> याद रखिएगा, गन्ने पर एमएसपी का जो नाम होता है वो एफआरपी होती है, फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस। और ये कानूनी तौर पर बाकी जो 22 फसल है 23 में से केवल इसकी कानूनी गारंटी है, बाकी 22 की कानूनी गारंटी नहीं होती। भारत में चीनी वर्ष अक्टूबर से सितंबर तक माना जाता है। उत्तर प्रदेश गन्ना उत्पादन में प्रथम, कुल कृषि क्षेत्र के 13% पर गन्ने की खेती होती है। कुल पर कितनी खेती होती है साथी? गन्ने की खेती होती है। उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादन में, यह दिख रहा है ना बाबू, उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादन में मुजफ्फरनगर, एशिया की सबसे बड़ी गुड़ की मंडी भी यहीं पर है। इस पर एफआरपी दी जाती है। इस पर क्या दी जाती है साथी? एफआरपी दी जाती है।
अब आ जाते उत्तर प्रदेश में राजस्व। उत्तर प्रदेश में राजस्व क्या जाता बाबू? उत्तर प्रदेश में राजस्व, इस चीज को यहां पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपके कुछ टॉपिक हैं। फिर कॉमर्स एंड वाणिज्य पर जाएंगे, फिर कॉमर्स एंड वाणिज्य मतलब व्यापार और वाणिज्य, बीच में कुछ जगह कृषि विद्यालय भी आएंगे, उनको कर लेंगे। और उसके बाद में सोशल मीडिया, और सोशल मीडिया के बाद में साइबर क्राइम। आ जाते हैं उत्तर प्रदेश में राजस्व टॉपिक। देखिए है तो ये बहुत बड़ा टॉपिक, लेकिन मैं टू दी पॉइंट लेके चल रहा हूं। बीच में अगर पेपर से पहले समय मिल गया और कुछ चीजें इसमें एक्स्ट्रा करा दूंगा। उत्तर प्रदेश में अभी जो राजस्व लेकर चलना, तो उत्तर प्रदेश में राजस्व जैसे कई चीजों पर जो उत्तर प्रदेश में जमीन की जो ये एक प्रकार से जमाबंदी इत्यादि होती है, लगान वगैरह वसूली, या एक से जो दूसरे नाम करते हैं जमीन में, जमीन में राजस्व इकट्ठा होता रेवेन्यू, उसके लिए नया कानून है उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006। तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में राजस्व संहिता कौन सी लागू है? उत्तर प्रदेश में राजस्व संहिता, क्योंकि इसके बाद में इसको कराने का टाइम नहीं मिलेगा, फिर छूट गया तो छूट ही गया, फिर मत कहना चाहिए ऐसा रहा। उत्तर प्रदेश में राजस्व संहिता 2006, उत्तर प्रदेश में वर्तमान में राजस्व संहिता कौन सी लागू है? 2006 वाली। उत्तर प्रदेश का राजस्व विभाग, यह उत्तर प्रदेश सरकार के अधीन एक विभाग है जिसमें राजस्व वसूली करने वाली राजस्व परिषद आती है, जिसको बोर्ड ऑफ रेवेन्यू कहते हैं। क्या कहते हैं? Board of revenue. Her shift में यहां से 2 से 3 क्वेश्चन थे। चकबंदी विभाग आता है, राहत विभाग आता है, निदेशक भूमि अध्याप्ति और जिला गजेटियर। राजस्व विभाग के अंतर्गत ये 5 चीजें आती हैं। सबसे पहले राजस्व परिषद की बात करें तो 1831 में सबसे पहले राजस्व परिषद का गठन हुआ था। तो कोई आपसे पूछे कि राजस्व परिषद का सबसे पहले गठन कब हुआ था, राजस्व परिषद का सबसे पहले गठन कब हुआ था, तो क्या बताओगे? राजस्व परिषद का सबसे पहले जो गठन हुआ था वो कब हुआ था? तो आप कहोगे सर 1831 में। 1831 में कहां पर? प्रयागराज में। उस समय कहां पर गठन हुआ था? प्रयागराज में 1831 में। ठीक है भैया। फिर साथ ही इसको बांट दिया गया। आगे आके आप देखोगे इसको बांट दिया गया, इसको क्या कर दिया गया? बांट दिया गया। 1947-48 में इसको बांट दिया गया दो भागों में, एक प्रशासनिक और एक न्यायिक। 1947-48 से इसको दो भागों में बांट दिया, एक तो प्रशासनिक और एक न्यायिक। न्यायिक तो हेडक्वार्टर प्रयागराज, तो राजा न्याय करता है, कैसे याद करोगे? प्रयागराज, और राजा क्या करता है? न्याय। तो प्रयागराज में राजस्व परिषद का न्यायिक कार्य होता है, इसका हेडक्वार्टर। जबकि पूरे प्रदेश का प्रशासन कहां से चलता है? लखनऊ। तो लखनऊ भेज दिया गया प्रशासनिक विभाग। लखनऊ क्या भेज दिया गया साथी? प्रशासनिक विभाग भेज दिया गया। <coughs> लखनऊ में प्रशासनिक विभाग, लखनऊ में प्रशासनिक विभाग याद रखिएगा। प्रशासनिक विभाग में एक अध्यक्ष दो सदस्य होते हैं। प्रशासनिक विभाग में कितने होते हैं? एक अध्यक्ष दो सदस्य। ये भू अभिलेखों का रखरखाव, मालगुजारी, अन्य जो कर होते उनकी वसूली, ये सब। जबकि ये भूमि संबंधी वाद विवाद, इन सबसे न्यायिक इसमें सात सदस्य होते। न्यायिक साइड में कितने सदस्य होते जुडिशियल में? सात। तो लिख लीजिएगा, राजस्व परिषद की न्यायिक साइड में कितने होते हैं? राजस्व परिषद की न्यायिक साइड में कितने होते हैं सभी लोग बताओ। न्यायिक साइड में कितने लोग होते हैं? राजस्व परिषद की न्यायिक साइड में कितने लोग होते हैं क्या बताओगे? कहोगे सात। और प्रशासनिक साइड में एक अध्यक्ष दो सदस्य है, एक अध्यक्ष दो सदस्य है। राजस्व परिषद के प्रशासनिक का हेडक्वार्टर कहां पर है? लखनऊ। और न्यायिक का कहां पर है? प्रयागराज। स्थापना अठारह सौ इकतीस में प्रयागराज में ही हुई थी। चलिए भैया, अब उत्तर प्रदेश में जो सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था होती है, उत्तर प्रदेश की सामान्य, एक तो हमने पुलिस व्यवस्था तो देख ली थी कैसे होती है, एक सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था राजस्व के मामलों में, किस मामलों में? राजस्व के मामलों में। और दो तरीके से होती है, राजस्व और विकास। तो राजस्व के मामलों में क्या होता है, इधर देखोगे प्रशासनिक साइड में तो एक अध्यक्ष दो सदस्य, और न्यायिक साइड में क्या हो जाते हैं साथी? सात न्यायिक सदस्य। अब पूरा प्रदेश हो गया, प्रदेश को अठारह मंडल में बांटा गया। प्रदेश को कितने मंडल में? अठारह मंडल में। प्रत्येक मंडल को किसमें आगे? जिले आगे। क्या आगे साथी? जिले आगे। ठीक है भैया। जिलों को किसमें बांटा गया? जिलों के बाद में उपसंभाग आगे, जिनको सब डिवीजन कहते हैं। उपसंभाग को क्या कहते हैं? सब डिवीजन। उपसंभाग या सब डिवीजन भी कह देते हैं। जिले को भी छोटे छोटे। फिर इसे साथी तहसील, कहीं कहीं जिले को सीधे तहसील में बांट दिया गया, कहीं कहीं जिले को सीधे किसमें बांट दिया गया? तहसील में बांट दिया गया।
फिर साथी तहसील पर, तो सबसे ऊपर तो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू राजस्व परिषद हो गई। मंडल के स्तर पर मंडलायुक्त, जिसको कमिश्नर कहते हैं, मंडल के स्तर पर क्या हो गया? कमिश्नर, मंडलायुक्त। जरूरत पड़ने पर कभी एडिशनल कमिश्नर भी होता है। जिले के स्तर पर होता है जिलाधिकारी, जिसको राजस्व के मामलों में कलेक्टर कहते हैं, और इसी को राज्य सरकार सीआरपीसी की धारा 20 के तहत जिला मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का कार्य भी सौंप देती है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के कार्य भी सौंप देती है। फिर उपसंभाग जो होते हैं सब डिवीजन, यहां का हेड होता है एसडीएम। कौन होता है साथी? एसडीएम। एसडीएम। तहसील स्तर पर तहसीलदार, नायब तहसीलदार। फिर आ जाता है राजस्व निरीक्षक कानूनगो, और उसके बाद में आ जाते लेखपाल। यही जब हम लोग विकास के मामलों में देखते हैं, पंचायती राज के मामलों में देखते हैं, जो पंचायत से संबंधित, तो एक क्या हो जाता है साथी, जो आपका जिसको सीडीओ बोल देते हैं, चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर, मुख्य विकास अधिकारी जिसको कह देते हैं, ये चीफ डेवलपमेंट होता है। फिर ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर जिसको बीडीओ कह देते हैं। फिर आ जाता है साथी वीडीओ, जिसको विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, इसी के लेपर पर ग्राम पंचायत, विलेज पंचायत ऑफिसर भी होते हैं, जिसको हम लोग सचिव बोल देते हैं, ग्राम सचिव। ये विकास के मामलों में तो जिले स्तर पर एक विकास के मामले का जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है, ये भी एक आईएएस होता है सीनियर, इसको मुख्य विकास अधिकारी कहते हैं। ये पंचायती राज से संबंधित। इस प्रकार से उत्तर प्रदेश में क्या बनती है? मुख्य प्रशासनिक व्यवस्था, सामान्य प्रशासनिक व्यवस्था बनती है। पुलिस वाली हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं? वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कितने मंडल है बताइए? डिवीजन कितने उत्तर प्रदेश में? उप जिलाधिकारी, राजस्व विभाग का अधिकारी, इतना इसमें कुछ इतना वो नहीं है। चलिए भैया, ग्राम प्रधान ये सब इतना मैं इसमें नहीं लेके चल रहा। जिलाधिकारी और मंडलायुक्त ये शासन के प्रतिनिधि होते हैं, जिलाधिकारी और मंडलायुक्त। बाकी चकबंदी ये भी राजस्व के अंतर्गत ही आती है, इसमें एक चकबंदी कमिश्नर होता है, फिर चकबंदी एग्जीक्यूशनर संचालक, संयुक्त चकबंदी संचालक, जिला उप संचालक या चकबंदी अधिकारी, सहायक संचालक चकबंदी अधिकारी, बंदोबस्त अधिकारी, सहायक बंदोबस्त अधिकारी। इसके बाद में आपका चकबंदी अधिकारी आ जाता है, सहायक चकबंदी अधिकारी, चकबंदी लेखपाल। इसको नहीं भी लिखोगे चल जाएगा। चकबंदी इसमें कोई ऐसा वो नहीं है। चकबंदी समिति में पांच से ग्यारह सदस्य हो सकते हैं। चकबंदी समिति में पांच से ग्यारह सदस्य, इसको भी करेंगे। सबसे पहले उत्तर प्रदेश में चकबंदी उन्नीस सौ चौवन में, उस समय मुसाफिर खाना एक जगह होती थी तहसील, वहां पर फिर कैराना मुजफ्फरनगर में हुई। पूरे प्रदेश में उन्नीस सौ अट्ठावन से, पूरे प्रदेश में उन्नीस सौ अट्ठावन में यह चकबंदी की शुरुआत हुई। एक साथ ही राहत विभाग होता है जिसको राज्य आपदा प्रबंधन विभाग कहते हैं। इसको भी जो प्रमुख आपदा होती है उस तरीके से इसको बांट रखा है।
चलिए इसमें इतना वो नहीं है कोई खास चीज। राहत आयुक्त ये भी गजेटियर विभाग, इसका भी ऐसा कुछ नहीं है, इसको भी हटाते हैं। ठीक है भैया। जमींदारी कुछ बहुत महत्वपूर्ण कानून है, इनको लिखिएगा। उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन कानून कब आया? उन्नीस सौ इक्यावन लिखिए। उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन, यूपी जमींदारी abolition and land reform act कहते हैं, UPZALR, UPZALR, Uttar Pradesh जमींदारी abolition and land reform act UPZALR, ये 1951 में आया। कब आया? 1951 में। उत्तर प्रदेश में चकबंदी अधिनियम कब आया? उन्नीस सौ चौवन में। उत्तर प्रदेश में चकबंदी अधिनियम कब आया? उन्नीस सौ चौवन में। उत्तर प्रदेश में सीलिंग एक्ट कब आया? उन्नीस सौ साठ में। उत्तर प्रदेश में सीलिंग एक्ट। किसान बही की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ बानवे से। किसान क्रेडिट कार्ड की सिस्टम उन्नीस सौ निन्यानवे से। सीलिंग एक्ट के तहत याद रखिएगा, एक किसान के नाम पर अधिकतम अठारह एकड़ भूमि ही हो सकती है। कितनी एकड़ भूमि हो सकती है? अठारह एकड़ भूमि हो सकती है। इसी में याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश राजभाषा अधिनियम, उत्तर प्रदेश राजभाषा अधिनियम ये उन्नीस सौ इक्यावन में आया। उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम, उत्तर प्रदेश पंचायती राज एक्ट ये उन्नीस सौ सैंतालीस में आया। कब आया? उन्नीस सौ सैंतालीस में। उत्तर प्रदेश के प्रशासन को चलाने वाले ये प्रमुख कानून है। जमींदारी को हटाने वाला जमींदारी एबोल्यूशन उन्नीस सौ इक्यावन, चकबंदी उन्नीस सौ चौवन, चकबंदी उन्नीस सौ चौवन, चकबंदी उन्नीस सौ चौवन। ये जो दो हज़ार छह वाली संहिता है, उससे पहले जो उत्तर प्रदेश राज्य संहिता दो हज़ार छह है, उन्नीस सौ एक का एक्ट हुआ करता था, उन्नीस सौ एक का रेवेन्यू एक्ट उत्तर प्रदेश में। इससे पहले उन्नीस सौ एक का UP land revenue act, UP land revenue act. Land ceiling वाला आया था उन्नीस सौ साठ में, चकबंदी वाला उन्नीस सौ चौवन में, चकबंदी वाला उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है भैया। न्यायिक विभाग कहां पर होता है? राजस्व परिषद का। राजस्व परिषद की स्थापना अठारह सौ इकतीस। न्यायिक विभाग कहां पर होता है? प्रयागराज। प्रशासनिक लखनऊ। न्यायिक विभाग में उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद के कितने सदस्य होते हैं? सात। चलिए आगे आ जाते हैं भैया। राजस्व परिषद वही कानून जो उत्तर प्रदेश के राजस्व संग्रह से संबंधित है, उत्तर प्रदेश के राजस्व संग्रह से संबंधित है। उत्तर प्रदेश में रेवेन्यू कोर्ट कितने हैं? उत्तर प्रदेश में रेवेन्यू कोर्ट कितने हैं? यूपी में साथी रेवेन्यू कोर्ट कितने हैं बताइए। उत्तर प्रदेश में टोटल रेवेन्यू कोर्ट कितने हैं? उत्तर प्रदेश में टोटल राजस्व मामले, टोटल कोर्ट कितने उत्तर प्रदेश में?
उत्तर प्रदेश के टोटल रेवेन्यू कोर्ट कितने हैं? कुल राजस्व न्यायालय, कुल राजस्व न्यायालय, इसको मैं एक बार देखूंगा, अभी ऐसे याद नहीं आ रहा। चलो भैया आगे आ जाते हैं। राजस्व विभाग के कार्य तो सब कुछ आप जानते ही हो, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। यह संयुक्त प्रांत जब यूपी का जो पंचायत एक्ट आया था तब उत्तर प्रदेश नाम नहीं हुआ करता था। संयुक्त प्रांत का नाम उत्तर प्रदेश कब पड़ा? संयुक्त प्रांत का नाम उत्तर प्रदेश कब पड़ा? तो समय संयुक्त प्रांत पंचायत राज अधिनियम 1947, 7 दिसंबर 1947 को गवर्नर जनरल द्वारा हस्ताक्षरित हुआ और प्रदेश में 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास से लागू। तो जो पंचायत राज की स्थापना थी उत्तर प्रदेश में, उस समय संयुक्त प्रांत नाम हुआ करता था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास में, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास से एक्ट सैंतालीस में आया, एक्ट सैंतालीस में आया। चलिए अब आ जाते हैं उत्तर प्रदेश में राजस्व के मुख्य स्रोत। उत्तर प्रदेश को धन कहां से आता है? यह क्वेश्चन जेल वार्डर में आ चुका है। क्वेश्चन था राज्य जीएसटी से सबसे ज्यादा राजस्व आता है। उत्तर प्रदेश को राजस्व जीएसटी से सबसे ज्यादा राजस्व आता है, सबसे ज्यादा जीएसटी से आता है पैसा। जीएसटी के बाद में किससे आता है? और वहां पर एक्साइज ना लिखकर उत्पाद शुल्क दे रखा था। एक्साइज ना लिखकर क्या दे रखा था? उत्पाद शुल्क। ठीक है भैया। तो उत्तर प्रदेश में अगर हम लोग पिछले बजट के हिसाब से देखें, पिछले बजट के हिसाब से देखें, पिछले बजट के अकॉर्डिंग, क्योंकि ये तो अभी पेपर बन चुका होगा, हम लोग पिछले बजट के अकॉर्डिंग देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश को सबसे ज्यादा राजस्व किससे आता है? याद रखिएगा जीएसटी से। सबसे ज्यादा राजस्व किससे आता है? जीएसटी। जीएसटी के बाद में सेकंड नंबर पे किससे आता है? उत्पाद शुल्क, एक्साइज, जो शराब इत्यादि पर एक्साइज लगती है। तीसरा सेल्स या वैट जो लगता है, छत्तीस हजार वैट लगता है पेट्रोल ये पदार्थों पर, इन पर जीएसटी नहीं लगता। स्टाम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन इत्यादि से चौथे नंबर पर, वाहन टैक्स, बिजली टैक्स ड्यूटी इत्यादि और भू राजस्व। कुल मिला के सबसे ज्यादा पैसा जीएसटी, सेकंड नंबर पर एक्साइज, तीसरे पर वैट, चौथे पर स्टाम्प ड्यूटी, पांचवें पर वाहन टैक्स। पांचवें पर किससे आता उत्तर प्रदेश को राजस्व? वाहन टैक्स से आता है। उत्तर प्रदेश को तीसरे स्थान पर राजस्व किससे आता है?
सेल्स या वैट से, सेल्स या वैट से, सेल्स या वैट से। अच्छे से इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। 25% के करीब उत्तर प्रदेश में कृषि, 24% के करीब आप मानकर चलो उद्योग, और 50% के करीब आप मानकर चलो जो सेवा क्षेत्र है, जो सेवा क्षेत्र है। ठीक है भैया। इसी तरीके से तो राजस्व परिषद, क्योंकि चार ही शिफ्ट में आपका पेपर है, या तो वो राजस्व परिषद से प्रश्न पूछेगा या वो इस तरीके से। एक और याद रखिएगा, 2020 में, 2020 में उत्तर प्रदेश ने ग्रॉस, 2020 में ये जो डिस्ट्रिक्ट है इनकी एक रिपोर्ट निकाली थी। डिस्ट्रिक्ट जैसे एक तो ग्रॉस जीडीपी होती है देश की, एक होती है स्टेट का जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है। इसमें सर्वाधिक, सर्वाधिक योगदान उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक योगदान याद रखिएगा, पहले नंबर पर गौतम बुद्ध नगर का था, पहले नंबर पर गौतम बुद्ध नगर, दूसरे नंबर पर लखनऊ। सबसे कम श्रावस्ती का, सबसे कम याद रखिएगा श्रावस्ती का, सबसे कम किसका था? श्रावस्ती। प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय क्या भैया? प्रति व्यक्ति आय में भी प्रथम स्थान, प्रथम स्थान जीवी नगर, गौतम बुद्ध नगर का था याद रखिएगा, और अंतिम स्थान बलरामपुर का था। अंतिम स्थान किसका था? बलरामपुर का। अंतिम स्थान बलरामपुर। तो कभी-कभी वो क्या करता है कि आपको ऐसे ना पूछकर वो पूछ लेता है टॉप चार। तो टॉप चार में सबसे पहले याद रखिएगा 10% के करीब गौतम बुद्ध नगर, 10% के करीब, फिर लखनऊ, फिर लखनऊ, श्रावस्ती सबसे कम, श्रावस्ती सबसे कम, श्रावस्ती सबसे कम, श्रावस्ती का योगदान सबसे कम था। श्रावस्ती का योगदान क्या था भैया? सबसे कम था। श्रावस्ती का योगदान क्या था? सबसे कम। गौतम बुद्ध नगर, लखनऊ, आगरा, प्रयागराज, मेरठ। गौतम बुद्ध नगर, लखनऊ, आगरा, प्रयागराज, मेरठ। तो इनमें अगर ऊपर के दो हटा के पूछे तब भी आप दे सकते हो उत्तर, तब भी आप कभी-कभी क्या करता है ऊपर के दो हटा देगा नीचे के दे देगा, ऊपर के दो हटा के नीचे का दे देगा। कई बार ऐसा कर देता है वो पेपर में कि ऊपर के दो हटाकर वो साथी नीचे का दे दे, तो फिर इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, फिर आप लोग इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, समझ रहे हैं? सबसे ज्यादा गौतम बुद्ध नगर, सबसे ज्यादा योगदान किसका है? गौतम बुद्ध नगर, फिर लखनऊ, फिर आगरा, फिर लखनऊ, फिर आगरा।
फिर प्रयागराज, फिर मेरठ, फिर प्रयागराज, फिर मेरठ। गौतम बुद्ध नगर लगभग दस परसेंट प्रति व्यक्ति आय में भी गौतम बुद्ध नगर, अंतिम बलरामपुर, ये भी याद रखिएगा। ये आंकड़े इनसे भी प्रश्न पिछली बार पूछे गए। अब नए प्रश्न वो किस तरीके से पूछेगा वो देखने वाली बात होगी। अब आ जाता है साथी वाणिज्य और व्यापार। बोलो तो खींच दूं इसको भी, तुम लोग कहो क्या कहते हो, तुम्हारे ऊपर है सब कुछ, कह दो तो खींच दूंगा। <coughs> वाणिज्य व्यापार, फिर संस्था, सोशल मीडिया, ज्यादा नहीं है फिर तो मजेदार टॉपिक है। वाणिज्य व्यापार के बाद में ज्यादा नहीं है, बहुत मजेदार टॉपिक है। वाणिज्य व्यापार के बाद में ज्यादा नहीं है, लेकिन टॉपिक अच्छे हैं, ये याद रखिएगा, टॉपिक अच्छे हैं। ये क्या है, सो टॉपिक अच्छे हैं आपको। यस या नो में उत्तर दो, केवल यस या नो में उत्तर दो, टम्पू पने में उत्तर मत दो। मेरी बात समझ रहे हो? टम्पू पने में उत्तर मत देना, मुंह उठा के टम्पू पने में उत्तर दे दो। <coughs> वाणिज्य व्यापार, आप कह रहे हो आगे बढ़ूं, आप कह रहे हो यस, बहुत बढ़िया। ऐसे मैं सुनना चाहता था कि मैं थोड़ा सा हिम्मत से हारूं तो तुम आगे बढ़ा दो। काफी हद तक कुछ चीजें क्लियर हुई कृषि और उत्तर प्रदेश राजस्व में। उत्तर प्रदेश राजस्व में बहुत एक एक क्वेश्चन तो हर शिफ्ट में सौ परसेंट पूछेगा, पर उस पर पूछने के लिए ज्यादा कुछ है नहीं, समझ रहे हो मेरी बात? वाणिज्य व्यापार, सबसे पहले व्यापार क्या है भाई? देखिए, कोई भी आर्थिक गतिविधि जिसमें वस्तुओं का लेन देन किया जाता है, कोई तो बिक्री करता है, कोई क्या करता है, चीजों को बेचता है, बिक्री करता है, और कोई साथी उसकी परचेज करता है। तो मान लो पहले कोई उसकी खरीद करता है। तो जो बिक्री करने वाला था, पहले उसका मालिक था, किसी चीज का मान लो पेन है, मैं किसी दुकान पे गया तो पहले इस कंपनी का मालिक दुकानदार है, फिर मैंने उससे पैसे पेमेंट किया, उसने ये सामान मुझे दे दिया। तो चीजों की खरीद फरोख्त, क्रय और विक्रय, इसको बोलते हैं व्यापार। व्यक्त वस्तु और सेवाओं का क्रय और विक्रय, ये क्या कहलाता है? व्यापार। क्या कहलाता है? व्यापार। वस्तुओं का क्रय और विक्रय क्या कहलाता है? व्यापार कहलाता है। तो जब कोई व्यक्ति या संस्था से दूसरे व्यक्ति या संस्थानों को स्वामित्व का अंतरण हो जाता है, पहले दुकानदार इस पेन का मालिक है, मैंने उसे पैसे दिए, उसने ये पेन मुझे दे दिया, अब मालिक कौन बन गया? आप कहोगे मालिक, तो स्वामित्व, मालिकाना हक का अंतरण हो जाता है ना। अब सिंपल याद रखिएगा, दो शब्द होते हैं, व्यापार कह लो, बिजनेस कह लो, कुछ ऐसा इसमें अंतर ज्यादा नहीं है। इसका एक सिंपल शर्त होता है क्रय विक्रय। अब ठीक है भैया, क्रय विक्रय तो बड़ा आसान है, आप इस पेन को एक शॉप से ले आए और आप ग्राहक ने इस शॉप से इस पेन को खरीद लिया, लेकिन मुझे एक बात बताओ, इस पेन का कहीं तो निर्माण हुआ होगा, यस या नो? दुकान वाले ने तो पेन का निर्माण नहीं किया होगा, इसकी कहीं फैक्ट्री रही होगी, इसकी कहीं फैक्ट्री रही होगी, मान लो चीन में फैक्ट्री थी। अब चीन से यह सामान कैसे तो बना, कैसे इसकी पैकिंग हुई, कैसे फिर इसका परिवहन लॉजिस्टिक कैसे थी, किस प्रकार इसका डिस्ट्रीब्यूशन हुआ और कैसे पेन दुकानदार के पास पहुंचा और उससे ग्राहक ने खरीदा। तो यदि व्यापार में लेन देन में जितनी भी क्रियाएं शामिल होती हैं उन सबको भी हम ले लें, एक भाई क्रिया चीजों के क्रय विक्रय में तो सामान खरीद फरोख्त एक हाथ दो एक हाथ लो, लेकिन इसमें अगर हम बाकी एक्टिविटीज को भी शामिल कर लें तो शब्द किस पर पहुंच जाता है? कॉमर्स, उसे क्या कहते हैं? वाणिज्य। वाणिज्य का जो दायरा है वो बड़ा है। वाणिज्य का संबंध मुख्य माल के वितरण से है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रोडक्ट, कि कोई सामान बना, अब बनने के बाद में वो कैसे पहुंच रहा है ग्राहक तक, उससे संबंधित क्या है? वाणिज्य। वाणिज्य के अंदर व्यापार तो आता ही आता है, और व्यापार की सहायक क्रिया जो चीजों की खरीद फरोख्त में सहायता करती हैं वो सब भी वाणिज्य के अंतर्गत आती है। जैसे तो कॉमर्स या वाणिज्य शब्द जो है इसके अंतर्गत दोनों चीजें आती हैं, इसके अंतर्गत व्यापार भी आता है और इसके अंदर व्यापार की सहायक क्रिया भी आती है। इसके अंदर क्या आती है? व्यापार की सहायक क्रिया भी आती है। व्यापार अंदरूनी भी हो सकता है देश के अंदर, और व्यापार बाहरी भी हो सकता है। इंपोर्ट जिसमें हम लोग आयात करते हैं, एक्सपोर्ट जिसमें हम लोग निर्यात करते हैं, एंट्री पोर्ट जैसे हमसे पाकिस्तान से कोई सामान जूती मान लेता हूं, पाकिस्तानी जूती, ये दुबई चली गई, तो दुबई अपने यहां पर यूज नहीं कर रहा, दुबई से कहां पर आ गई? भारत। ये पाकिस्तानी जूती दुबई के रास्ते भारत आ गई, तो याद रखिएगा ये दुबई क्या हो गया इसके लिए? एंट्री पोर्ट हो गया। इसी प्रकार इंटरनल होलसेल और खुदरा, ठीक है भैया। अब सहायक क्रिया क्या होती है? परिवहन, मैं कच्चे माल से लेके फिनिश्ड प्रोडक्ट को एक जगह से दूसरी जगह, इनका भंडारण। अभी कच्चे माल खरीद फरोख्त के लिए पैसा बैंक से लोन वगैरह, माल आपका खराब ना हो जाए उसके लिए बीमा कराओगे। एडवर्टाइजमेंट, आपको कुछ साथी एड भी कराना पड़ेगा, विज्ञापन भी कराने पड़ेंगे जिससे आपकी वस्तु के बारे में लोग जाने। और कम्युनिकेशन, संचार, अपनी वस्तु के बारे में सही से सूचनाएं पहुंचाना। तो ये होती है व्यापार की सहायक क्रिया। तो व्यापार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है बताओ, जिससे कि कम से कम आपके दिमाग में टॉपिक आने लगे। व्यापार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? व्यापार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सर खरीद फरोख्त, लेन देन, सेल परचेज, क्रय विक्रय। और व्यापार के साथ साथ अगर उसकी सहायक क्रियाओं को भी शामिल कर लूं तो उसे क्या कहते हैं? वाणिज्य या कॉमर्स कहते हैं। ठीक है भैया। सहायक क्रिया कौन कौन सी होती है? देखो, एक चीज की खरीद फरोख्त बनाने में ये सब चीजें आती होंगी, नहीं आती होंगी? सोचो, ये सारी की सारी चीजें काम आती होंगी, आती होंगी। आगे बढ़ जाते भैया। टाइप्स ऑफ कॉमर्स, व्यापार के प्रकार बहुत पूछेगा, पूछ सकता है। Business to business, business to business, जैसे एक प्रिंटर है जो किताब छापता है, जैसे एक प्रिंटर है किताब छापने वाला, एक प्रिंटर है जो क्या छापता है? किताब छापता है, एक किताब छापने वाला। तो किताब छापने वाला किसी से साथी कागज खरीद रहा है, क्या खरीद रहा है? कागज खरीद रहा है। तो जो कागज की खरीद है इसके लिए यह बिजनेस टू बिजनेस, मतलब वो ग्राहक नहीं है, वो उस कागज से कुछ और बनाकर किताबों को छापकर फिर ग्राहक तक पहुंचाएगा। तो दो व्यापार और व्यापार, इसलिए हिंदी में नहीं लिखेंगे इसे, अंग्रेजी में लिखेंगे। बी टू बी ट्रांजैक्शन इसको कहते हैं, जो दो व्यापार में, उसमें अंतिम प्रोडक्ट नहीं होता, इसमें फिनिश्ड प्रोडक्ट नहीं होता, वो अपने इस्तेमाल के लिए नहीं लेता, वो उसे आगे बेचने के लिए लेता है। तो ये क्या होता है? बिजनेस टू बिजनेस। जहां समझ में ना आए वहां बता देना। बिजनेस टू कंज्यूमर, जैसे पेन में दुकानदार से लेकर आया, जैसे आप पेन कॉपी दुकान से खरीदते हैं, पेन या कॉपी दुकान से खरीदते हैं, तो ये बिजनेस टू, ये कैसा हो गया साथी? Business to consumer, business to consumer. यहां पर अंतिम <coughs> लास्ट व्यक्ति के पास पहुंचता है। कंज्यूमर टू कंज्यूमर, आपने देखा होगा, आपने ये ओएलएक्स देखिए, ओएलएक्स पर बेच दे, ओएलएक्स, आपने कोई सामान का उपयोग किया, सामान आपके लिए पुराना हो गया, आपने ओएलएक्स पर लिस्ट कर दिया, किसी और दूसरे ग्राहक ने खरीद लिया, आपका बेड सोफा आपने देखा होगा, टीवी पुराना, OLX. Consumer to business, consumer to business, यह भी एक नया ट्रेंड चल रहा है, यह भी एक नया ट्रेंड चल रहा है। इसमें क्या है, जैसे ब्लॉगिंग, जैसे यूट्यूब, जैसे किसी प्रोडक्ट को रिव्यू करना, फोटोग्राफी, ग्राफिक डिजाइनिंग, ये सब क्या होते हैं, कंज्यूमर से बिजनेस, कंज्यूमर से बिजनेस। ब्लॉगिंग इत्यादि किसमें आती है, ये कंज्यूमर से बिजनेस क्षेत्र में आ जाती है। बिजनेस टू एडमिनिस्ट्रेशन या गवर्नमेंट भी कह सकते हैं, या गवर्नमेंट भी कह सकते हैं, बहुत सारा सामान गवर्नमेंट भी तो खरीदती है। और कंज्यूमर टू एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे आप देखते हो फॉर्म वगैरह भरते हो, आप फॉर्म वगैरह भरते हो, तो इस तरह के ये कुछ कॉमर्स के प्रकार हैं, इस तरह के कुछ कॉमर्स के प्रकार हैं। आपसे पूछ सकता है जैसे एग्जांपल देकर, जैसे एग्जांपल देकर कि एक व्यापारी, एक व्यापारी, एक व्यापारी सैमसंग कंपनी से, एक व्यापारी सैमसंग कंपनी से 100 मोबाइल ऑर्डर करता है, 100 मोबाइल ऑर्डर करता है। एक व्यापारी सैमसंग कंपनी से 100 मोबाइल ऑर्डर करता है, किसके लिए? अपनी दुकान पर बेचने के लिए, अपनी दुकान पर बेचने के लिए। ये ट्रांजैक्शन कौन से कॉमर्स में आएगी? ये ट्रांजैक्शन कौन से कॉमर्स में आएगी? इस प्रकार के लेन देन को किस प्रकार के वाणिज्य में रखोगे? इस ट्रांजैक्शन को किस में रखोगे? <coughs> जिसको पढ़ना है चुप से पढ़ो, जिसको नहीं पढ़ना मत पढ़ो, इधर मत करो। ये टॉपिक तुम्हारे सिलेबस में नहीं, तुम्हें लगता तुम्हारी आंखों में नहीं दिख रहा, छोड़ दो। मुझे पता है कि मैं इस समय से क्वेश्चन दिखाऊंगा, और समय केवल तुम्हारे पास कमी नहीं है, सबके पास कम था, तब तो तुमसे आवाज उठाई नहीं जाती है। शांति से पढ़िए चुप। सर इसे बिजनेस टू बिजनेस करेंगे, वो अपने उपयोग के लिए नहीं ले रहा, वो तो बेचने के लिए ले रहा है। बिजनेस टू बिजनेस हुआ नहीं हुआ? भारतेंदु ये बिजनेस से बिजनेस हुआ नहीं हुआ? बेटा मोर, ये, ये हिंदी में भी है, ये हिंदी में भी है। बिजनेस टू बिजनेस हो गया। कैसा हो गया? Business to business. ये चीज समझ में आया? ये चीज समझ में आ गई? बिजनेस टू बिजनेस हो गया, क्लियर है? चलिए चलो चलते चलते बताइए, आशीर्वाद किस फसल की किस्म है? आशीर्वाद किस फसल की किस्म है? आशीर्वाद किस फसल की किस्म है? आगे बढ़ते हैं।
आजकल एक शब्द और बहुत चर्चा में रहता है, ई कॉमर्स। ई कॉमर्स की फुल फॉर्म होती है electronic commerce. Electronic commerce, electronic commerce, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इलेक्ट्रॉनिक। कोई भी लेन देन जो मोबाइल के माध्यम से, जो कोई भी लेन देन जो इंटरनेट के माध्यम से किया जाए, वर्चुअल किया जाए। वैसे पुराने जमाने में क्या होता था कि कोई भी सामान खरीदने के लिए आपको बाजार जाना होता था, <coughs> फिजिकल दुकान पर जाना होता था, लेकिन ई कॉमर्स के आने के बाद से आप इंटरनेट के द्वारा व्यापार वाणिज्य, इंटरनेट के द्वारा आप अपनी सेवा और वस्तुएं खरीद बेच सकते हैं। कंपनी और व्यक्ति जो इंटरनेट पर सामान और सेवाएं खरीदते और बेचते हैं, ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स। इसी प्रकार एक नया शब्द और चर्चा में एम कॉमर्स। एम कॉमर्स की फुल फॉर्म होती है मोबाइल कॉमर्स। व्यक्तियों ने कोई कंप्यूटर बड़े बड़े की जरूरत नहीं है, एक एप्लीकेशन इत्यादि के माध्यम से आप सेवाओं को खरीद बेच सकते हैं, केवल एक एप्लीकेशन के माध्यम से। एक एप्लीकेशन, ये भी ई कॉमर्स का ही पार्ट है, ये भी ई कॉमर्स का ही पार्ट है। जैसे आप फ्लिपकार्ट, अमेजन, ईबे, स्नैपडील, मीशो, इन सब का इस्तेमाल करते हो ना, एक एप्लीकेशन के माध्यम से अपनी चीजों को बेचने के लिए वहां पर सेलर बन सकते हो और वहां पर ग्राहक बनकर खरीद भी सकते हो। तो ई कॉमर्स, एम कॉमर्स ये शब्द क्लियर हुए, ई कॉमर्स, एम कॉमर्स ये शब्द क्लियर हुए। आशीर्वाद पूछा था सरसों, सर जी का आशीर्वाद, सरसों याद आया ना। चलिए आगे आ जाते भैया। भारत में व्यापार और वाणिज्य कौन सी सूची का विषय है? तो व्यापार, व्यापार और वाणिज्य ये भारत में तीनों सूची के विषय हैं। व्यापार और वाणिज्य भारत में तीनों सूची के विषय हैं। जैसे यूनियन लिस्ट, संसद को किससे संबंधित कानून बनाने की शक्ति है? तो याद रखिएगा इंटर स्टेट व्यापार, एक राज्य से दूसरे राज्य। जैसे कोई व्यापार एक राज्य से दूसरे राज्य में हो रहा है तो उससे संबंधित नियम कानून बनाने की शक्ति किसकी है? केंद्र सरकार की, संघ सूची की। और विदेशी देशों के साथ व्यापार, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लेकर भी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लेकर भी यह किसके पास शक्ति है? तो याद रखिएगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लेकर शक्ति भी किसके पास है? यह केंद्र सरकार के पास है। वहीं किसी राज्य के अंदर जितना भी व्यापार वाणिज्य है यह राज्य सूची का विषय है, यह राज्य सूची का विषय है। और साथ ही समवर्ती सूची, खाद्य पदार्थों के से संबंधित व्यापार, पशु चारे से संबंधित व्यापार, कच्चे कपास, कच्चे जूट आदि से संबंधित जो व्यापार है इस पर यह समवर्ती सूची का विषय, इस पर संघ भी कानून बना सकता है, इस पर राज्य का भी अधिकार है। तो खाद्य पदार्थों से व्यापार, पशु चारे से संबंधित, कच्चे कपास के व्यापार से संबंधित, इस सब पे संघ और राज्य दोनों का अधिकार है। तो अगर कोई आपसे कहे अंतरराज्यीय व्यापार से संबंधित, अंतरराज्यीय व्यापार से संबंधित कौन कानून बना सकता है, केंद्र सरकार या राज्य सरकार है? <coughs> अंतरराज्यीय व्यापार से संबंधित कौन कानून बना सकता है? अंतरराज्यीय व्यापार से संबंधित कौन कानून बना सकता है? अंतरराज्यीय व्यापार से संबंधित कौन कानून बना सकता है? अंतरराज्यीय व्यापार से संबंधित। याद रखिएगा संघ सूची का विषय है, संसद कानून बना सकती है केंद्र सरकार, संसद कानून बना सकती है केंद्र सरकार। चलो भैया आगे आ जाते हैं। भारत की विदेश व्यापार नीति, अभी हाल ही में भारत की विदेश व्यापार नीति नई लागू हुई है 1 अप्रैल 2023 से। भारत की नई विदेश व्यापार नीति कब लागू हुई है? 1 अप्रैल 2023 से। 2030 तक कितने ट्रिलियन डॉलर निर्यात का लक्ष्य रखा है? भारत की नई विदेश व्यापार नीति में, भारत की नई विदेश व्यापार नीति में 2030 तक कितने ट्रिलियन डॉलर निर्यात का लक्ष्य रखा है? एक्सपोर्ट, कि भाई इतना एक्सपोर्ट करेंगे। एक्सपोर्ट का टारगेट क्या है 2030 तक? भारत के द्वारा 2030 तक एक्सपोर्ट का टारगेट क्या है? 2 ट्रिलियन। साथ ही पहले 39 टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सीलेंस, निर्यात, निर्यात विशिष्ट, ये कह सकते हो विशिष्ट निर्यात टाउन थे कुछ 39 देश में विशिष्ट निर्यात शहर या टाउन भी कह सकते हो, यहां से सामान निर्यात होता था विदेशों में। अब इसमें 4 और नहीं जोड़े गए, तो अब इनकी संख्या कितनी हो गई है? 43। वर्तमान में विशिष्ट निर्यात टाउन की संख्या कितनी है? 43। दो इसमें से उत्तर प्रदेश के, मिर्जापुर और वाराणसी, मुरादाबाद, फरीदाबाद, 3 उत्तर प्रदेश के। तो 4 नए शहरों को टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सीलेंस में जोड़ा गया है।
जिसमें हरियाणा का फरीदाबाद और तीन शहर यूपी के हैं, मिर्जापुर, मुरादाबाद, वाराणसी। मिर्जापुर, मुरादाबाद, वाराणसी। मिर्जापुर, मुरादाबाद, वाराणसी। इसमें तीन शहर किसके हैं? उत्तर प्रदेश के हैं, मिर्जापुर, मुरादाबाद, वाराणसी। तो कुल टाउन्स ऑफ एक्सपोर्ट एक्सीलेंस की संख्या कितनी होगी? है तैंतालीस। उत्तर प्रदेश के नए कितने जोड़े गए? तीन। पूछेगा कौन सा नहीं जोड़ा गया, तो मुरादाबाद जोड़ा गया है, वाराणसी जोड़ा गया है और मिर्जापुर। मिर्जापुर किसके लिए फेमस है? कालीन। मुरादाबाद पीतल, वाराणसी साड़ी। और 2030 तक एक्सपोर्ट कितने का लक्ष्य है? दो ट्रिलियन डॉलर का। कितना? दो ट्रिलियन डॉलर। कुरियर के माध्यम से जो विदेशों में ई कॉमर्स किया जाता है उसकी सीमा पहले पांच लाख रुपए तक का कोई कॉमर्स ई कॉमर्स से इंटरनेट के माध्यम से कोई सामान विदेशों में एक्सपोर्ट करना होता था तो पांच लाख रुपए सीमा थी। अब उसकी सीमा बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? दस लाख रुपए कर दी गई है। ये सब ढूंढने में बहुत समय लगता है बाबू, ये बहुत अच्छा मटेरियल है, बस भगवान की कृपा रही ना हम लोगों पे तो हम लोग इस बार ऐसे समझ लो कि मजा आ जाएगा। इस बार ऐसा समझ लो मजा आ जाएगा। <coughs> अरे मम्मी जी, बस क्योंकि ना ये सब तुम्हें लगे ऐसे रहा होगा कि अरे भैया इतना क्यों करा रहे हो, ये पता नहीं क्या हो जाएगा, पर यही होता है कि अपने मन को समझाने का, यही होता अपने मन को समझाने का। थोड़ा सा तुमने अपना मन समझा लिया, इतना बढ़िया कर लोगे इसे, कहोगे कि हाँ सर कितना बढ़िया हम लोग इसको लेकर चले, कितना बढ़िया हो गया। समझ रहे मेरी बात? चलो, कुरियर के माध्यम से ई कॉमर्स की सीमा कितनी होगी? कुरियर के माध्यम से ई कॉमर्स की सीमा कितनी होगी? कुरियर के माध्यम से ई कॉमर्स की सीमा याद रखिएगा पांच लाख से बढ़ाकर दस लाख। दो ट्रिलियन डॉलर ये एक्सपोर्ट लक्ष्य किस वर्ष तक है? दो ट्रिलियन डॉलर एक्सपोर्ट लक्ष्य किस वर्ष तक है? और उत्तर प्रदेश के कितने शहरों को दो हज़ार तेईस की विदेश व्यापार नीति town of export excellence scheme में शामिल किया गया है? उन तीनों के नाम बताओ, उन तीनों के नाम बताओ, उन तीनों के नाम बताओ।
बेटा पांच सात दिन में भी बहुत कुछ बदल सकते हो, ये मत समझना नहीं। बहुत से लोग तुम्हें दिमाग देंगे, अरे अब नहीं बदलोगे, अब नहीं कर सकते, कुछ पुराना ही रिवाइज करो। हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी तो तुम्हें बहुत रिवाइज है, खूब याद है। ऐसे थोड़ी ना कि दिन खत्म हो गए, आज केवल दस तारीख हुई है, पूरा दिन दस बाकी है, दस पूरा, ग्यारह पूरा, बारह पूरा, तेरह पूरा, चौदह पूरा, पंद्रह पूरा, छह दिन तो यही है, तब सोलवा दिन पूरा, तब पेपर है तुम्हारा। तो कहोगे सर मुरादाबाद, वाराणसी, मुरादाबाद, वाराणसी, मिर्जापुर को इसमें शामिल किया गया है। एक अप्रैल 2023 से लागू, 2030 तक ये प्राप्त करने। Total town of export excellence तैंतालीस हो गए, तैंतालीस हो गए। अब आ जाता है कि भारत द्वारा 2022-23 में कितना निर्यात किया गया। निर्यात मतलब एक्सपोर्ट, कितना माल दूसरे देशों को भेजा गया। इसमें सेवाएं भी आती हैं, मर्चेंडाइज भी आता है। सेवा मतलब जो हम लोग ये IT वगैरह सेवा करते हैं, <coughs> ठीक है भैया। और इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है भैया। इसको थोड़ा सा क्या करना है, ध्यान में रखना। तो कुल निर्यात 770.18 बिलियन, 2030 तक टारगेट कितना है, दो ट्रिलियन का। अभी हम लोग कितना पहुंच रहे हैं, 770 पॉइंट। पिछली बार से कितनी बढ़ोतरी हुई, छह परसेंट। इसी प्रकार का क्वेश्चन इकतालीस पांच सौ बीस में पूछा था, इसी प्रकार का इकतालीस पांच सौ बीस में पूछा था, इसी प्रकार का इकतालीस पांच सौ बीस में पूछा था। समझे मेरी बात? जबकि हमने आयात दूसरे देशों से मंगाया कितना है, मंगाया है आठ सौ बानवे पॉइंट एक आठ बिलियन। कितना मंगाया, आठ सौ बानवे। भेजा कितना, सात सौ सत्तर बिलियन डॉलर। मंगाया कितना, आठ सौ बानवे बिलियन डॉलर का सामान। कितने का घाटा हुआ, एक सौ बाईस बिलियन डॉलर। सामान मंगाया ज्यादा है। क्यों हम लोग सामान ज्यादा मंगाते हैं? पेट्रोलियम वगैरह पदार्थ बहुत ज्यादा हो जाते हैं हमारे यहाँ, पेट्रोलियम की हम बहुत खपत करता ज्यादा है, दुनिया में दूसरे नंबर पर है चीन के बाद में, इसलिए हम लोगों का आयात ज्यादा है। विदेशों में आयात कितने परसेंट से बढ़ा है, साढ़े सोलह परसेंट से। आयात पिछली बार से कितना परसेंट बढ़ा, साढ़े सोलह परसेंट। आयात कितना बढ़ा है, साढ़े सोलह, साढ़े सोलह। निर्यात कितना, छह परसेंट। और घाटा कितना है दो हजार बाईस तेईस में, एक सौ बाईस बिलियन डॉलर का। घाटा कितना है हमें, एक सौ बाईस बिलियन डॉलर का। चलो अब आ जाते हैं भारत का सबसे ज्यादा ओवरऑल व्यापार, overall import export, overall import export, आयात निर्यात कुल मिला के। याद रखिएगा अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार कौन है? भारत का सबसे बड़ा छापे व्यापारिक साझेदार कौन है? अमेरिका। दूसरे नंबर पर चीन, तीसरे पर संयुक्त अरब अमीरात, चौथे पर सऊदी अरब और पांचवें पर सिंगापुर। तो भारत का सर्वाधिक व्यापार किस देश के साथ है? अमेरिका के साथ है, फिर चीन, फिर यूएई। सबसे ज्यादा व्यापार घाटा किस देश के साथ है? चीन के साथ। व्यापार घाटे का मतलब है मंगाते ज्यादा है, उस देश में भेजते कम है। हालांकि ये घटता जा रहा है, फिर भी सबसे ज्यादा चीन के साथ है। भारत का सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट, सबसे ज्यादा माल हम किस देश को भेजते हैं? अमेरिका को। सबसे ज्यादा माल हम इंपोर्ट कहां से करते हैं? मंगाते कहां से? चीन से। सबसे ज्यादा माल हम अमेरिका को, अमेरिका को भेजते हैं। सबसे ज्यादा मंगाते कहां से? चीन से। सबसे ज्यादा व्यापारिक घाटा किसके साथ है? चीन के साथ। ओवरऑल व्यापारिक साझेदार कौन सा है? अमेरिका। ओवरऑल व्यापारिक साझेदार कौन है? अमेरिका। चलिए, भूटान का जो पिचानवे पॉइंट तीन परसेंट एक्सपोर्ट है, जो भूटान अपने यहां से माल को भेजता है वो भारत को करता है। भूटान अपने यहां का पिचानवे परसेंट माल किसे भेजता है? एक्सपोर्ट, आयात, निर्यात जो करता है भारत को। और भूटान अपने यहां मंगाता कितना है? नवासी पॉइंट पांच परसेंट। भूटान अपने यहां मंगाता कितना है? तब कहोगे सर लगभग अपने नब्बे परसेंट इंपोर्ट भारत से करता है। भूटान पिचानवे परसेंट भारत से मंगाता है, नवासी परसेंट। तो हमारा सबसे ज्यादा जो किस, कौन सा देश अपना सबसे ज्यादा परसेंटेज में देखोगे तो आयात भारत से करता है भूटान। सेकंड नंबर पर नेपाल आ जाता है लगभग सत्तर परसेंट। सेकंड नंबर पर क्या आता है? नेपाल, लगभग सत्तर परसेंट। भारत का सर्वप्रथम, याद रखिएगा, भारत का सबसे पहला, सबसे पहला free trade agreement FTA Sri Lanka के साथ हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे में। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, एफटीए का मतलब होता है मुक्त व्यापार समझौता, ड्यूटी घटा दी जाती है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, मुक्त व्यापार समझौता, मुक्त व्यापार समझौता यह श्रीलंका के साथ उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ। श्रीलंका के साथ कब हुआ? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। श्रीलंका के साथ यह मुक्त व्यापार समझौता कब हुआ? सबसे पहला मुक्त व्यापार समझौता, अच्छे से याद रखिएगा, भारत का सर्वप्रथम मुक्त व्यापार समझौता जो है, भारत का सर्वप्रथम मुक्त व्यापार समझौता यह श्रीलंका के साथ हुआ था। किसके साथ हुआ था साथी? श्रीलंका के साथ। कब हुआ था? तब कहोगे कि सर यह हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे में। कब हुआ था भैया? उन्नीस सौ अट्ठानवे में।
इसी प्रकार जो अफगानिस्तान है उसके साथ भारत का प्रीफरेंशियल, अफगानिस्तान हो गया, चिली हो गया, इनके साथ प्रीफरेंशियल प्रीफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट है। इसको मैं, हालांकि मैं इसको और पढ़ना चाहता था, मैंने इसमें ज्यादा नहीं पढ़ा, ये पढ़ के मुक्त व्यापार समझौता होता है, दोनों देश जो बीच में ड्यूटी वगैरह होती है, टैक्स वगैरह होते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर, उन्हें हटा देते हैं। हाल ही में आप देखोगे 2022 में हमने इंडिया और यूएई, भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच में व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता हुआ है। यह भी एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ही है एक तरीके का, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। और यह कब से लागू हुआ याद रखिएगा, 1 मई 2022। सभी कमेंट कर दीजिए, इंडिया और यूएई के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कब से लागू हुआ? इंडिया और यूएई के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कब से लागू हुआ? फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कब से लागू हुआ? फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कब से लागू हुआ? इसी प्रकार ऑस्ट्रेलिया के बीच में देखोगे, India Australia ECTA, India Australia ECTA, India Australia ECTA, India Australia ECTA, India Australia ECTA 29 दिसंबर 2022 से, कहीं पर लिख लीजिएगा, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इसका नाम है ईसीटीए, ये 29 दिसंबर 2022 से लागू है। ये कब से लागू है? 29 दिसंबर 2022 से। किसी न किसी शिफ्ट में क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। 29 दिसंबर 2022 से, अप्रैल में ये साइन हुआ, नवंबर में इसको रेटिफाई किया गया था। ठीक है भैया, ईसीटीए का मतलब है economic and cooperation trade agreement, economic and cooperation trade agreement, economy and cooperation trade agreement, economy and cooperation trade agreement. ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। क्लियर हुई ये चीज? तो इंडिया यूए के बीच में 1 मई 2022, इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में 29 दिसंबर economic and cooperation trade agreement. ये क्वेश्चन आ चुका है इकतालीस पांच सौ बीस में, जिसको बहुत इजी पेपर बताते हो कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत का प्रीफरेंशियल, यह कह सकते हो वरीयता व्यापार समझौता है, प्राथमिकता व्यापार समझौता है। ये सब मैं करा दूंगा एक क्लास, किसी अगली क्लास से किसी में जोड़ दूंगा इस टॉपिक को, जो छोटी बहुत एफटीए वगैरह बची है। अब देखिए, जो भारत के कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर बताइए, भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? भारत के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री कौन है? तो भारत का जो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है, इसके मंत्री पीयूष गोयल हैं। इसके मंत्री कौन है? पीयूष गोयल।
इसके मंत्री पीयूष गोयल हैं। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, ministry of commerce and industry, MOCI जो कहते हैं, ministry of commerce and industry, ministry of commerce and industry, ये जो मंत्रालय, इसके मंत्री कौन है भैया? याद रखिएगा, इसके मंत्री पीयूष गोयल है, कैबिनेट मंत्री। अनुप्रिया पटेल और सोम प्रकाश ये मिनिस्टर ऑफ स्टेट है। इसमें साथ ही एक तो डीआईपीपी आ जाता है, department of promotion of industry and internal trade, department of promotion of, department of promotion of industry and internal trade, DPIIT, Bharat में व्यापार को बढ़ावा देने के लिए। और एक होता है डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स। अब इसके तहत ये कुछ संस्थाएं हैं जिनके विषय में 100% पूछता है। इनका कार्य क्या है? भारत के जो उत्पाद हैं, कृषि उत्पाद हो या बाकी, इनका विदेशों में प्रचार करना, एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना। ये कई सारी संस्थाएं हैं, इनका उद्देश्य क्या है? भारत के व्यापार को विदेशों में बढ़ावा देना। तो ये करा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, भारत के व्यापार को विदेशों में बढ़ावा देना। चलिए, सबसे पहली आ जाती है एमपीडा। शॉर्ट में क्या है MPEDA? The marine product export development authority. इसका कार्य होता है जैसे मछली, झींगा, ऑक्टोपस, केकड़े, इन सबको विदेशों में बेचना, विदेशों में प्रचार प्रसार करना, भारत के सामान का विदेशों में प्रचार प्रसार करना। और यह समुद्री उत्पादों से संबंधित है। तो समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का गठन कब हुआ? 1972। किस मंत्रालय के तहत? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? कोची। साल पूछ सकता है, हेडक्वार्टर पूछ सकता है, साल पूछ सकता है, हेडक्वार्टर पूछ सकता है। यह चीज समझ में आ रही है? मैं कह रहा हूं जो जा रहा है उसे जाने दो। क्या तुम अपनी सीट उसे दे दोगे? अरे वो जाएगा तभी तो रेस से बाहर होगा। एक रेस हुई 5000 लोगों की, उस रेस का नियम था जो रेस में लास्ट तक दौड़ेगा, अंत में जो बचेगा वही विजेता होगा। तो तुम क्या करोगे? सारे हाथ पकड़ के दौड़ोगे क्या? टम्पू हो, तू भी आजा, तू भी आजा, तू भी आजा। अरे खच्चर उनसे आगे दौड़ेगा तभी तो जीतेगा, क्योंकि अगर उनके हाथ पकड़ के दौड़ा कोई नहीं पूछेगा। तो जो उनसे आगे दौड़ना या नहीं दौड़ना, जाने दो, जाने दो। अरे मेरा माहौल छोड़, मेरा गला खराब है इसलिए परेशान हूं मैं। तो अपना देखना, मैं पढ़ा रहा हूं ना, और समझ में ना आ रही हो तो बताओ कि राहें जहां तक जाएंगी राहगीर वहां तक जाएगा, ये दरिया से क्यों पूछ रहे ये नीर कहां तक जाएगा। रे खींच धनु की डोर निशाना साधो अपनी मंजिल का, और बाकी बाद में देखेंगे ये तीर कहां तक जाएगा। लिख दो एक बार सब लोग, वर्दी मेरा जुनून रह सुल्तान कर दे चढ़ाई।
<coughs> एमपीडा उन्नीस सौ बहत्तर कोची, एमपीडा उन्नीस सौ बहत्तर कोची, एमपीडा उन्नीस सौ बहत्तर कोची, कोची करे केरल समुद्र के किनारे, अरब की रानी कहते हैं। ठीक है भैया। एपीडा मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछता है, ये एग्रीकल्चर प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट करती है। आम वगैरह आपने देखा होगा, कुवैत में आम भेज रही है, बहरीन में आम भेज रही है। ये सब कौन भेजती है? ये सब कौन भेजती है? एपीडा। कौन भेजती है? एपीडा। कौन भेजती है? एपीडा। तो कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात, agricultural and processed food product export development authority, उन्नीस सौ छियासी नई दिल्ली, उन्नीस सौ छियासी नई दिल्ली। एमपीडा उन्नीस सौ बहत्तर, एमपीडा उन्नीस सौ बहत्तर, एमपीडा उन्नीस सौ बहत्तर, एपीडा उन्नीस सौ छियासी, एपीडा उन्नीस सौ छियासी। बहुत बढ़िया। अगला आ जाते हैं, कुछ कमोडिटी बोर्ड होते हैं। कमोडिटी किसे कहते हैं? कृषि उत्पादों को कमोडिटी कहते हैं। जो कृषि के उत्पाद होते हैं उन्हें कमोडिटी कहते हैं। क्या कहते हैं? कमोडिटी। ये कई बोर्ड होते हैं, जैसे कॉफी बोर्ड। तो आता नहीं है क्या क्वेश्चन कि कॉफी बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां है? ये कॉमर्स और वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत ही है ये। कमो कॉफी बोर्ड, कॉफी बोर्ड उन्नीस सौ बयालीस बेंगलुरु, कॉफी बोर्ड उन्नीस सौ बयालीस में गठन बेंगलुरु, बेंगलुरु उन्नीस सौ बयालीस में बेंगलुरु। चाय बोर्ड, भारतीय चाय बोर्ड याद रखिएगा उन्नीस सौ चौवन में कोलकाता। चाय बोर्ड का हेडक्वार्टर उन्नीस सौ चौवन में कोलकाता। चाय का हेडक्वार्टर कोलकाता, चाय का हेडक्वार्टर कोलकाता, चाय का हेडक्वार्टर कोलकाता। कब बना चाय बोर्ड? उन्नीस सौ चौवन में। कब बना? उन्नीस सौ चौवन में। कॉफी बोर्ड उन्नीस सौ बयालीस कहां पर बना? बेंगलुरु। रबर बोर्ड उन्नीस सौ सैंतालीस केरल के कोट्टायम में। रबर बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर है? केरल के कोट्टायम में। रबर बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर है? केरल के कोट्टायम में। टोबैको बोर्ड जिसको तंबाकू बोर्ड कहते हैं, टोबैको बोर्ड जिसको तंबाकू बोर्ड कहते हैं, सन उन्नीस सौ छिहत्तर गुंटूर आंध्र प्रदेश। तंबाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर है? आंध्र प्रदेश के गुंटूर में। तंबाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर है? आंध्र प्रदेश के गुंटूर में। मसाला बोर्ड, इसका जहां पर एमपीडा थी, मसाला बोर्ड उन्नीस सौ सतासी कोची केरल, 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 उन्नीस सौ सतासी कोची केरल। समझ रहे मेरी बात? उन्नीस सौ सतासी कोची केरल। एक सिल्क बोर्ड भी होता है, हालांकि ये कपड़ा मंत्रालय के तहत काम करता है। सिल्क बोर्ड ये उन्नीस सौ अड़तालीस, ये भी बेंगलुरु में जहां पर कॉफी बोर्ड है, ये भी बेंगलुरु में जहां पर कॉफी बोर्ड है। और मसाला बोर्ड कहां पर हो जाता है? Kochi Kerala. Indian Institute of Foreign Trade उन्नीस सौ तिरसठ में बना। Indian Institute of Foreign Trade, Indian Institute of Foreign Trade ये याद रखिएगा, उन्नीस में Indian Institute of Foreign Trade, ये भारतीय विदेश व्यापार संस्थान, नई दिल्ली, कोलकाता, काकीनाडा, तीन स्थानों पर है। नई दिल्ली, कोलकाता, काकीनाडा, नई दिल्ली, कोलकाता, काकीनाडा। तो ये क्या हो जाते हैं लगभग कुछ कमोडिटी बोर्ड हो जाते, कॉफी बोर्ड 1942, रबड़ बोर्ड उन्नीस सौ सैंतालीस, मसाला बोर्ड उन्नीस सौ सतासी, चाय बोर्ड उन्नीस सौ चौवन, तंबाकू बोर्ड उन्नीस सौ छिहत्तर। दिल्ली, कोलकाता, काकीनाडा तीन जगह, दिल्ली, कोलकाता, काकीनाडा, दिल्ली, कोलकाता, काकीनाडा। सिल्क बोर्ड भी बेंगलुरु, सिल्क बोर्ड भी बेंगलुरु। भारतीय पैकेजिंग संस्थान, यह भी कॉमर्स मंत्रालय के है। भारतीय पैकेजिंग संस्थान यह भी किसके तहत है? Indian Institute of Packaging, Indian Institute of Packaging, यह भी कहां पर स्थित है? आईआईपी, यह भी याद रखिएगा साथी, कॉमर्स मंत्रालय के तहत है, वाणिज्य मंत्रालय के तहत है, वाणिज्य मंत्रालय के तहत है। यह मुंबई हेडक्वार्टर है, नई दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, हैदराबाद, अहमदाबाद। ठीक है भैया, इसके छह कैंपस हैं। इसके कितने कैंपस हैं? छह कैंपस है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पैकेजिंग, इसके छह कैंपस हैं। ये भी वाणिज्य मंत्रालय के तहत है, वाणिज्य मंत्रालय। आगे बढ़ने से पहले कुछ पूछूंगा, आगे बढ़ने से पहले एमपीडा, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, कब बनी? एपीडा, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, कब बनी? इसका हेडक्वार्टर कहां पर, कब बनी? मसाला बोर्ड का गठन कहां पर हुआ, कब? मसाला बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, चाय बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, कॉफी बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, कॉफी बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, रबर बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, तंबाकू बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, तंबाकू बोर्ड का गठन हेडक्वार्टर, एमपीडा, एपीडा, मसाला, चाय, कॉफी, रबड़, तंबाकू, सिल्क बोर्ड का बताइए, कॉफी, रबड़, तंबाकू, सिल्क बोर्ड का बताइए। चाय हो गई, कॉफी होगी, रबड़ हो गई। मसाला बताइए, मसाला, पांच कमोडिटी बोर्ड, दो डेवलपमेंट अथॉरिटी। मसाले वाले का बताइए कब और कहां, मसाले वाले का बताइए कब और कहां, मसाले वाले का बताइए। भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार, भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार, सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार, भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक पार्टनर, साझेदार देश, ये बताइए सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट किसको करते हैं हम लोग? सबसे ज्यादा इंपोर्ट किससे करते हैं हम लोग? सबसे ज्यादा इंपोर्ट किससे करते हैं?
कितना व्यापार घाटा है हमें, हम लोगों को साल 2022-23 में व्यापार घाटा कितना है? सबसे ज्यादा व्यापार घाटा किससे है? एक्सपोर्ट किस रफ्तार से बढ़े, इंपोर्ट किस रफ्तार से बढ़े, एक्सपोर्ट किस रफ्तार से बढ़े और भारत के इंपोर्ट किस रफ्तार से बढ़े हैं? 2021-22 से 2022-23 की तुलना करें, 2022-23 की तुलना करें। एमपीडा 1972 कोची, एमपीडा 1972 कोची, कोची में एक और था, कौन सा? मसाला। कोची में एक और था मसाला, कोची में एक और था मसाला 1987, ये भी कोची में था, ठीक है भैया। रबड़ 1947 कोट्टायम केरल, 1942 कॉफी कर्नाटक बेंगलुरु, बाबा बूंदा हिल से कॉफी की शुरुआत हुई थी। चाय उन्नीस सौ चौवन कोलकाता, अच्छा मसाला तो हमने लिख ही दिया था। उन्नीस सौ सतासी कोची, एपीडा उन्नीस सौ छियासी <coughs> नई दिल्ली, तंबाकू उन्नीस सौ छिहत्तर गुंटूर आंध्र प्रदेश, गुंटूर आंध्र प्रदेश, सिल्क 1948 ये भी बेंगलुरु। सबसे बड़ा व्यापारिक पार्टनर अमेरिका, अमेरिका। सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट भी हम किसको करते हैं? अमेरिका को। मंगाते किसको? चीन से। मंगाते किससे? चीन से। एक्सपोर्ट 6%, इंपोर्ट साढ़े सोलह परसेंट, व्यापार घाटा 122 बिलियन डॉलर, व्यापार घाटा 122 बिलियन डॉलर, व्यापार घाटा 122 बिलियन डॉलर। व्यापार घाटा कितना था भैया जी? 122 बिलियन डॉलर था भैया जी, 122 बिलियन डॉलर था भैया जी, 122 बिलियन डॉलर था। कितना बिलियन डॉलर? 22 बिलियन डॉलर। क्लियर हुई ये चीजें? कुछ कुछ तो याद हुआ होगा, ऐसा तो नहीं कि कुछ भी याद नहीं हुआ होगा। अब ये कुछ कृषि संस्थान, कृषि विश्वविद्यालय ट्रिक से याद कराऊंगा, उसके बाद में सोशल मीडिया एक घंटे के लिए और तैयार हो थोड़ी सी मेहनत करने के लिए। लेकिन तुम ये देख रहे हो कि तुम सीख रहे हो, थोड़ी सी ज्यादा कॉन्फिडेंस से जाओगे, ये तो कम से कम दिल में रहेगा पूरा सिलेबस करके आया हूं। और तुम देखना, तुम खुद सत्रह अठारह तारीख को आके बताओगे कि सर इसी कॉन्फिडेंस से एग्जाम निकला। तुम वहां ये मत सोचना हो सकता है पढ़ाई हुई में से कुछ ना आए, लेकिन तुम्हें वहां मुझे गाली नहीं देनी, बस सरस्वती को याद करना है और जो तुम्हें पढ़ाया है उसका भरपूर इस्तेमाल करना है, और जो नहीं आए उसको वहीं छोड़ देना है, टच भी नहीं करना जो तुमने कतई नहीं पढ़ा, क्योंकि कोई तुमसे ज्यादा पढ़ के नहीं जा रहा, कोई तुमसे ज्यादा पढ़ के नहीं जा रहा। हैं तैयार हम, एक बार लिख दो हैं तैयार हम, और जो पूछो क्वेश्चन का वही उत्तर दिया करो। सबसे बड़ा व्यापारिक पार्टनर यूएसए, सबसे ज्यादा यूएसए को भेजते हैं, सबसे ज्यादा चीन से मंगाते हैं।
भूटान का पिचानवे परसेंट एक्सपोर्ट हमें होता है और भूटान अपने यहां नवासी परसेंट हमसे इंपोर्ट करता है। चलो कृषि विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के पढ़ लेते हैं, काफी काम की चीज है, काफी काम की चीज है, काफी काम की चीज है, ठीक है भाई, काफी काम की चीज है। देखिए चंद्रशेखर आजाद जी कानपुर, अंग्रेजों के कान पे मारते थे। चंद्रशेखर आजाद जी किसके कान पे मारते थे? अंग्रेजों के कान पे, ढक अंग्रेज मिला कान पे। नरेंद्र देव, आचार्य नरेंद्र देव, फैजाबाद पुराना नाम, वर्तमान में अयोध्या। अब भगवान श्री राम जी का मंदिर अयोध्या, वहां से नरेंद्र मोदी जी ने अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा की भगवान श्री रामलला सरकार की, तो वहां से याद कर लेना। Allahabad agriculture deemed university Naini, Sardar Vallabh Bhai Patel कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, ये साथी मेरठ, सरदार मेरठ, सरदार मेरठ, सरदार मेरठ, सरदार मेरठ। तो ये क्या हो जाते हैं? यूपी के जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, यूपी की जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इत्यादि है, कितनी हो जाती है साथी अगर हम सरकारी देखें? आचार्य नरेंद्र देव, आचार्य नरेंद्र देव, चंद्रशेखर आजाद जी के नाम पर, और एक साथी मेरे विचार में रानी लक्ष्मीबाई जी के नाम पर भी है झांसी, रानी लक्ष्मीबाई जी के नाम पर झांसी। तो रानी लक्ष्मीबाई जी के नाम से तो तुरंत याद हो जाएगा। केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय, केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय ये कहां पर है? झांसी। केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय ये कहां पर है? झांसी। केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय ये कहां पर हो जाता है? याद रखिएगा झांसी। ये कहां पर हो जाता है भैया? झांसी हो जाता है। ये कहां पर हो जाता है? तो आप कहोगे झांसी। क्लियर है? एक सेम हिंग हिगिनबोटम कुछ करके है, और इसमें तो जो मेजर मेजर थी सेम हिगिनबोटम करके प्रयागराज में हो जाती है। ठीक है भैया। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की नाम से कहां पर हो जाती है? या जाता है आपका क्या कहते हैं इसे, मथुरा में दीनदयाल जी के नाम से पशु चिकित्सा विज्ञान, ये मथुरा अलग है। तो चंद्रशेखर आजाद जी अंग्रेजों के कान पे, नरेंद्र देव से याद रखेगा नरेंद्र मोदी जी ने अयोध्या में, Allahabad agriculture deemed university Naini Allahabad, Sardar Vallabh Bhai Patel ji के नाम पर मेरठ, रानी लक्ष्मीबाई झांसी। अब ये कुछ कृषि संस्थान है राष्ट्रीय स्तर के, इनको एक बार पढ़ लेते हैं, ध्यान दीजिएगा। सीधे मैंने काट दी है विकिपीडिया। <coughs> आईएआर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, आईसीएआर भारतीय Indian council of agriculture research उन्नीस सौ उनतीस में बनी थी, नई दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। इसी के तहत एक संस्था होती है जिसको आईएआरआई कहते हैं, जिसको पूसा संस्थान भी कहते हैं, इंडियन Agriculture research institute Jawaharlal Nehru ji के नाम पर जबलपुर, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर। इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी के लिए किसी की राय नहीं ली, वैसे याद कर लेना। जवाहरलाल जबलपुर, गोविंद वल्लभ पंत, ये भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय। जीबी पंत भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय, भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय 1960 में स्थापना हुई थी, उस समय का उत्तर प्रदेश, फिर जब उत्तराखंड अलग हो गया तो ये उत्तराखंड में वर्तमान में। चंद्रशेखर आजाद जी के नाम पर कानपुर, चौधरी चरण सिंह जी के नाम पर हिसार, लाला लाजपत राय जी के नाम पर भी हिसार में, यशवंत सिंह जी के नाम पर सोलन, राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय पूसा, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय कांके और राजमाता विजय राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ये हो जाता है ग्वालियर। भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय बताओ 1960 में। इसी प्रकार ये साथी डीम्ड यूनिवर्सिटी है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आईएआरआई, इसका बासठवां स्थापना दिवस मनाया गया नई दिल्ली में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान या जाता है इज्जत नगर बरेली, क्या जाता है इज्जत नगर बरेली, और केंद्रीय मत्स्यकी शिक्षा संस्थान मुंबई। अब ये कुछ प्रमुख अनुसंधान संस्थान है, इनकी मैं ट्रिक से याद करा दूंगा। देखिए धान को घटक कटक, धान का अगर आ जाए केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान तो यह है कटक में। अगर भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान आ जाए, भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान तो यह हैदराबाद में, भारतीय नाम से हैदराबाद में और राष्ट्रीय या केंद्रीय नाम से यह उड़ीसा के कटक में। तो चावल का अनुसंधान संस्थान कहां पर है? ये भारतीय संगठन थे ना, पूछेगा सौ परसेंट, ये कटक में। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ये अल्मोड़ा में, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान अल्मोड़ा। दलहन अनुसंधान संस्थान कहां पर है? कानपुर। अगर आप दाल खाओगे तो कभी आपने देखा होगा म्यूजिक बजता है तो जो ये क्या बोलते हैं उसे, डीजे होता है, वाइब्रेट करता है, कान में दलदल होती है, कान कान में क्या होती है? दलदल, वहां से याद कर लेना। तंबाकू का राजा मुंदरी, तंबाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर था भाई? तंबाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर था? तंबाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर देखिए राजा मुंदरी ये आंध्र प्रदेश में, राजा मुंदरी आंध्र प्रदेश में तंबाकू अनुसंधान, राजा लोग तंबाकू खाते थे, कान में दलदल हो गई, ठीक है। गन्ना अनुसंधान लखनऊ और गन्ने का प्रजनन कोयम्बटूर, गन्ना प्रजनन कोयम्बटूर, जनन के बाद में टूर पे गया, जनन के बाद में टूर पे गया।
गन्ना लखनऊ, गन्ना लखनऊ, तमाकू राजामुंद्री, दलहन कानपुर, पर्वतीय अल्मोड़ा, स्वामी विवेकानंद जी के नाम पर पर्वतीय अल्मोड़ा, पर्वतीय अल्मोड़ा, राष्ट्रीय चावल हैदराबाद, केंद्रीय चावल कटक कटक। तमाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर गुंटूर, तमाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर था? गुंटूर। तमाकू बोर्ड का हेडक्वार्टर कहां पर था? गुंटूर। चलिए, कपास नागपुर, नाक के पास मत जाओ, नाक के पास मत जाओ। शुष्क बागवानी, बिना पानी की, कम पानी से, बहुत कम पानी से फल फूल की खेती बीकानेर। चरागाह और चारा झांसी, बहुत इंपॉर्टेंट है यूपी के। चरागाह और चारा ये कहां पर हो जाता है? झांसी। चरागाह और चारा कहां पर हो जाता है? झांसी। भारतीय बागवानी, Indian Institute of Horticulture Research, most important. बाग से बेंगलोर, बाग से बेंगलोर, बाग से क्या याद रखिएगा? बेंगलोर, बाग से बेंगलोर। जनन के बाद में टूर पे, नाक के पास मत जाओ। शुष्क बाग बिके नहीं, बाग से बिका बागवानी। गन्ना लखनऊ, गन्ना प्रजनन कोयम्बटूर तमिलनाडु, तमाकू राजामुंद्री आंध्र प्रदेश, दलहन कानपुर उत्तर प्रदेश, दलहन कानपुर उत्तर प्रदेश। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान अल्मोड़ा, धान अनुसंधान कटक, धान अनुसंधान कटक, धान अनुसंधान कटक। डेयरी अनुसंधान कहां पर है? भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहां बोलोगे? करनाल। उपोष्ण बागवानी लखनऊ, उपोष्ण बागवानी लखनऊ, यहीं पर national botanical research institute, CDRI भी यहीं पर है, सेंट्रल टॉक्सिकोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट भी कहां पर है? लखनऊ में। पहले इसको आम अनुसंधान कहते थे, गन्ना भी लखनऊ में। मात्स्यिकी, मछलियों पर टेक्नोलॉजी जो है ये कोची बहुत इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय मात्स्यिकी, central fisheries technological institute, CFTI या सीएफटीआरआई कुछ करके बोलते हैं, central fisheries technological research institute कुछ करके इसका नाम हो जाता है, सीएफटीआरआई कुछ करके इसका क्या हो जाता है? नाम हो जाता है। एक तो ये हो जाता है central food technological research institute, Mysore में ये तो सीएफटीआरआई। एक कोची में हो जाता है फिशेज से संबंधित, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं आ रहा, कोची में फिशेज से संबंधित एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, कोची में फिश से संबंधित central marine fisheries research institute, CMFRI, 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 central marine fishery research institute, केंद्रीय समुद्री मात्स्यिकी, समुद्री मात्स्यिकी ये कोची में सीएमएफआरआई, जो CFTRI central food and technological research institute, ये मैसूर में था। पक्षी अनुसंधान संस्थान ये भी इज्जतनगर बरेली उत्तर प्रदेश। सब्जी पर अनुसंधान वाराणसी, आलू पर शिमला, शुष्क क्षेत्र जोधपुर, शुष्क क्षेत्र arid zone central arid zone research institute Kajri, ये साथी जोधपुर में। जबकि शुष्क भूमि की बात आ जाए, शुष्क भूमि वाला हैदराबाद में, शुष्क क्षेत्र वाला जोधपुर, और शुष्क भूमि वाला कहां पर है? शुष्क भूमि वाला कहां पर है? अरे कैफ पढ़ ले, तेरी कमेंट देख लूं मैं। भैंस अनुसंधान हिसार, हिसार में घोड़े वाला भी है। हिसार में क्या हो जाता है? घोड़े वाला। हिसार में क्या हो जाता है? घोड़े वाला। ये कुछ अनुसंधान संस्थान है, ज्यादा नहीं ले रहा हूं मैं। इसके बाद में पंद्रह सोलह स्लाइड और बची है। ये होने के बाद में सोशल मीडिया, सोशल मीडिया में कुछ कंपनीज करानी है और थोड़ी बहुत उसकी टर्मिनोलॉजी। फिर आ जाएंगे साइबर क्राइम। इतना मस्त कवर हो जाएंगे हमारे पांच छह जो टॉपिक है, और इसको आधे बच्चे छोड़ के आएंगे पेपर में, आके बताएंगे तो पढ़े ही नहीं थे, ये तो पढ़ाया ही नहीं था, मास्टर गलत हो जाएगा। तीन तीन चार चार बजे तक मास्टर मेहनत कर रहा है, इतना गला मेरा खराब है, सब भगवान जानता है। <coughs> शुष्क भूमि कहां पर है? हैदराबाद। शुष्क क्षेत्र जोधपुर, शुष्क बागवानी बीकानेर, सीएमएफआरआई कोची, सीएफटीआरआई मैसूर, उपोष्ण बागवानी लखनऊ, पक्षी अनुसंधान पशु चिकित्सा बरेली, भारतीय सब्जी अनुसंधान वाराणसी, आलू शिमला, चरागाह और चारा झांसी, शुष्क क्षेत्र जोधपुर, भैंस और अश्व हिसार, भैंस और घोड़े का हिसार। कुछ राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र भी है, मैंने ज्यादा नहीं लिए, फिर ये खत्म हो जाएगा। सोशल मीडिया शुरू कर देंगे। सोशल मीडिया आधे घंटे की बात और है ज्यादा से ज्यादा। राष्ट्रीय अनुसंधान में लीची वाला बिहार के मुजफ्फरपुर, लीची वाला बिहार के मुजफ्फरपुर, केला वाला त्रिची, अंगूर पुणे, पुणे में याद रखिएगा प्याज लहसुन वाला भी है, नींबू जो खट्टे फल होते हैं नागपुर, खट्टे फलों वाला कहां पर है? नागपुर। तो खट्टे फलों से संबंधित राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र नागपुर। कपास का भी कहां पर है? नागपुर। लीची अनुसंधान बिहार, नींबू वाला जो पूरा एक ग्रुप है खट्टे फलों से संबंधित नागपुर, अंगूर वाला पुणे, केला त्रिची, कृषि वानिकी ये झांसी, एग्रो फॉरेस्ट्री झांसी में national agro forestry research institute है। ऊंट का कहां पर है? बीकानेर। शुष्क बागवानी भी बीकानेर। अश्व अनुसंधान और भैंस, भैंस बफेलो और घोड़े ये कहां पर है? हिसार। बफेलो और घोड़े ये कहां पर है? हिसार।
मांस अनुसंधान हैदराबाद, मांस से संबंधित भी कहां पर है? हैदराबाद में। कुछ अनुसंधान निदेशालय भी है। मूंगफली का कहां पर है? जूनागढ़ गुजरात, जूनागढ़ गुजरात। सोयाबीन का इंदौर मध्य प्रदेश। सरसों का भरतपुर राजस्थान, सरसों का भरतपुर राजस्थान। प्याज और लहसुन का कहां पर है? महाराष्ट्र के पुणे में। प्याज और लहसुन का कहां पर है? महाराष्ट्र के पुणे में। मांस हैदराबाद, मूंगफली जूनागढ़, मूंगफली जूनागढ़, मूंगफली जूनागढ़, सोयाबीन इंदौर, सरसों भरतपुर और प्याज लहसुन पुणे, प्याज लहसुन पुणे। अब आ जाते हैं साथी सोशल मीडिया। डाल दीजिए हेडिंग सोशल मीडिया। कौन कौन से टॉपिक क्लियर हो गए आज? भारतीय और उत्तर प्रदेश कृषि क्लियर होगी, ये भारतीय कृषि वाला टॉपिक क्लियर हो गया, भारतीय कृषि, ठीक है भैया। जो भारतीय कृषि वाला टॉपिक था वो भी भगवान की कृपा से, जैसे मैं पूछूं बहार ये किसकी किस्म है, ललित किसकी किस्म है, तो नहीं बता पाओगे क्या? कल्याण सोना किसकी किस्म है, कल्याण सोना किसकी किस्म है, वन टू थ्री करके बताओ। ये सोचते हो ना नहीं बता पाओगे। भारतीय कृषि कंप्लीट हो गया। उत्तर प्रदेश में राजस्व पढ़ लिया, उत्तर प्रदेश में राजस्व, वाणिज्य व्यापार पढ़ लिया, एफटीए वगैरह कुछ चीजें हैं इनको देख लेंगे। <coughs> अगर ये आजकल में उसकी वो दे देते हैं ना रेडियो ऑपरेटर की आंसर की, तो बहुत हद तक आइडिया लग जाएगा कि पेपर ये कैसा बना रहे हैं। अब आ जाएंगे सोशल मीडिया पर। अब क्या जाएंगे? सोशल मीडिया, सोशल मीडिया, फिर साइबर क्राइम। तो जितने टॉपिक आपसे बोले थे आज बीच में नहीं छोड़ेंगे। उस दिन आईपीसी सीआरपीसी को भी खींच देना चाहिए था। अब एक एक डेढ़ घंटे का समय और लग रहा है। ललित किसकी? अमरूद की। ललित किसकी? अमरूद की। हार अरहर, अरहर और कल्याण सोना गेहूं की। सोने जैसा कनक गेहूं, सोना जैसा कनक गेहूं, सोने जैसा कनक गेहूं, सोने जैसा कनक गेहूं। क्लियर है बच्चा? क्लियर है? आगे बढ़े सोशल मीडिया। देखिए पहले इसकी समझ लीजिए सोशल मीडिया क्या है। मीडिया होता है माध्यम, मीडिया का अर्थ क्या? माध्यम, ठीक है भैया। और सोशल का अर्थ है सामाजिक, सोशल का अर्थ क्या होता है? समाज, सामाजिक, ठीक है भैया। इंटरनेट के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है भैया, इंटरनेट के माध्यम से आभासी रूप से सामाजिक संरचना, आभासी रूप से, वर्चुअल रूप से, वर्चुअल रूप से विचारों का आदान प्रदान, विचारों का आदान प्रदान, विचारों का आदान प्रदान ही सोशल मीडिया कहलाता है। विचारों का आदान प्रदान ही क्या कहलाता है? सोशल मीडिया कहलाता है। विचारों का आदान प्रदान ही क्या कहलाता है? सोशल मीडिया कहलाता है। क्या कहलाता है साथी? Social media. Social media अच्छे से याद रखिएगा, सोशल मीडिया। ये उन्नीस सौ चौरानवे की बात है। एक डेरेल बेरी नाम के व्यक्ति हुआ करते थे। क्या हुआ करते थे? Daryl Berry. क्या नाम था उनका? Daryl Berry. एक बार इसका ये बदल दूं सेल, यस या नो कहो। क्लास अच्छी लग रही हो तो एक बार और दिल दे देना बच्चा। कुछ बोलो, कुछ क्लास के बुरी लग रही हो तो बुरा बोलो, अच्छी लग रही हो तो अच्छा, हौसला मिलता है देखकर। जैसे अब तुम सामने तो नहीं शाबाश सर खींच कर लेकर चलो, ऐसे तो बोल नहीं सकते, तो तुम मतलब सुनने सुन ऐसा दिखाई नहीं देता, तो ऑनलाइन पढ़ाते पढ़ाते बड़े अजीब से बोर हो जाते हैं। तो तुम लोग कोशिश कीजिएगा कि कुछ बोलें, एक बार बोलो, तब तक मैं इसके सेल बदल रहा हूं। इसके बाद में एनटीपीसी एसआई पर ऐसे लग जाना है, छोड़नी नहीं है exampur की पढ़ाई। और जो भी इस बार कोर्स में नहीं जुड़े थे एप्लीकेशन पर, इस बार जरूर जुड़ना, ज्यादा फीस नहीं होती है, लेकिन आपको फायदा जरूर मिलता है। मजा आ रहा है। वो लोग कहते थे ना, अरे ये तो रात में कौन पढ़ेगा, देखो कितने बच्चे, ये सब पागल थोड़ी ना है। और ऐसा भी नहीं है कि बेकार कंटेंट पढ़ रहे हो ऊपर ऊपर से, खूब बढ़िया अंदर डीपली जाके पढ़ रहे हो, नहीं पढ़ रहे हो। ऐसा तो लग रहा ऊपर ऊपर से लेकर चल रहा हूं, ईमानदारी से बताओ, ऐसा तो लग रहा परिश्रम वालों किसी को भी बेटा। तो मैंने क्या कहा, देखो अब जैसे विचारों का आदान प्रदान है, आप मेरे सामने होते मेरे घर के आसपास, या जैसे आप अपने मोहल्ले के कोने वगैरह पे बैठते हो, तो आप अपने विचारों का आदान प्रदान कैसे करते हो? आमने सामने। अब जैसे मैं अपने विचारों का आदान प्रदान कैसे कर रहा हूं, आप मेरी आवाज मुझे देख पा रहे हो, मुझे सुन पा रहे हो, मैं आपके कमेंट्स देख पा रहा हूं, किसके माध्यम से हम अपने विचारों का आदान प्रदान कर रहे हैं? आप भी तो कुछ बोल रहे हो, आप भी तो कमेंट्स में कुछ ना कुछ, ऐसे थोड़ी ना है कि आप बिल्कुल चुप बैठे हो। ऐसा तो है नहीं कि बच्चा आप बिल्कुल चुप बैठे हो। आप भी अगर देखोगे तो कमेंट्स में तो आप भी कुछ ना कुछ बोल रहे हो। यस या नो बताओ, मैं गलत तो नहीं कर रहा? यस या नो बताओ। तो अब ये जो मैं विचारों का आदान प्रदान कर रहा हूं वो किस तरीके से कर रहा हूं सोचो। अभी भी सोचो, कम से कम पांच छह हजार बच्चा ऐप और यूट्यूब को मिला दूं तो छह सात हजार बच्चा पढ़ रहा है। कम है क्या रात को इतना पढ़ना?
पढ़ते रहो ईमानदारी से, बिना परेशान हुए, टेंशन नहीं लेना, भागना नहीं है, एक भी मत इधर से उधर हो जाना। जिसने अभी तक exampur को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लेना, और जो अपने इस बार एप्लीकेशन से जरूर जुड़ना, बहुत बढ़िया से क्लासेस चलती हैं। चलो, तो मैंने क्या कहा, इंटरनेट के माध्यम से आभासी रूप से वर्चुअली मैं आपके सामने हूं तो सही, अब फोन ऑफ कर दो गायब हो जाऊंगा, इंटरनेट कनेक्शन चला गया गायब हो जाऊंगा। लेकिन अगर दो लोग गांव के कहीं पर सड़क पर कोने में कहीं किसी जो चौराहे वगैरह होते हैं वहां पर खड़े होते तो वो गायब थोड़ी ना हो जाते कि एकदम कुछ लाइट वगैरह चली जाए या इंटरनेट चला जाए। तो हम यहां उस माध्यम की बात कर रहे हैं जिसके माध्यम से आभासी रूप से, वर्चुअल रूप से विचारों का आदान प्रदान किया जाता है। वर्चुअल आभासी रूप से इंटरनेट के माध्यम से विचारों का आदान प्रदान करना, आभासी रूप से वर्चुअल रूप से विचारों का आदान प्रदान करना। इस शब्द को डेरेल बेरी नाम का व्यक्ति था, डेरेल बेरी नाम का व्यक्ति था, डेरेल बेरी द्वारा इस शब्द का प्रयोग किया गया था। सोशल मीडिया शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? उन्नीस सौ चौरानवे में डेरेल बेरी ने किया था। किसने किया था भैया? Daryl Berry. उस समय एक मेटिसी नाम का एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म विकसित कर रहा था, तब इसने सोशल मीडिया शब्द बोला। तो सोशल मीडिया शब्द का किसने किया साथी? सोशल मीडिया शब्द का, बिल्कुल सही, सोशल मीडिया शब्द का, समझ रहे मेरी बात? सोशल मीडिया शब्द का प्रयोग आप कहोगे सर डेरेल बेरी ने किया। किसने किया सबसे पहले? डेरेल बेरी ने किया। सोशल मीडिया शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? डेरेल बेरी ने किया है। कब? अब कहोगे भैया उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में। क्लियर है भैया? यहां तक बताइए किसी को, किसी को सोशल मीडिया वेब 2.0 का एक मुख्य आविष्कार है। जैसे वेब 1.0 हुआ करता था, उसमें केवल वेबसाइट ही देख पाते थे, केवल वेबसाइट इत्यादि को देख पाते थे आज से 10-15 साल पहले। लेकिन वेब 2.0 सोशल मीडिया में, वेब 2.0 सोशल मीडिया के समय पर क्या हुआ, आप खुद भी कंटेंट अपलोड कर सकते हो, खुद भी तो यूजर कंटेंट अपलोड कर सकता है। जैसा आप यूट्यूब पे करते हो, शॉर्ट्स में करते हो, इंस्टाग्राम पे करते हो, टिकटॉक में वाहियात कंटेंट करते थे। वेब 2.0 एक शब्द और आ जाता है वेब 3.0, इसमें ए आर we are, इसमें क्या जाएगा, ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी।
सोशल मीडिया से संबंधित नियम बनाने का अधिकार किसको है? इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। किस मंत्रालय को है? Ministry of electronics and information technology. Ministry of electronics and information technology. इसके मंत्री कौन है? रेल मंत्री भी है, संचार मंत्री भी है, अश्विनी वैष्णव, अश्विनी वैष्णव, अश्विनी वैष्णव। अब प्रमुख सोशल मीडिया कंपनियों के बारे में पढ़ लेते हैं, जो दुनिया की प्रमुख सोशल मीडिया कंपनी है। दुनिया की प्रमुख सोशल मीडिया कंपनी है, दुनिया की प्रमुख सोशल मीडिया कंपनी। सबसे पहले पढ़ते हैं फेसबुक के बारे में। सोशल मीडिया को देखने का, सुनने का जो और कुछ से बिल्कुल एक बाहर नया तरीका दिया था, वो किसने दिया था भैया? फेसबुक ने दिया। किसने दिया? फेसबुक ने। फेसबुक की स्थापना कब हुई मेरे साथ बोलना? 2004 में। फेसबुक की स्थापना 2004, फेसबुक की स्थापना 2004। वर्तमान सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग। वर्तमान सीईओ। फेसबुक की पेरेंट कंपनी कौन सी है? फेसबुक की पेरेंट कंपनी याद रखिएगा मेटा। फेसबुक की पेरेंट कंपनी कौन सी है? मेटा। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? कैलिफोर्निया। इसके संस्थापक में कौन था? Mark Zuckerberg, Dustin Moskovitz, Chris Hughes, Andrew McCollum और एडुआर्डो सवेरिन। एडुआर्डो सवेरिन। इसको ऐसे याद कर लेना, एडीएम, एडीएम, एडीएम सा, एडीएम सा, इनके नाम कैसे याद कर लेना, एडीएम सा। सीधे यहां से पूछ सकता है सोशल मीडिया कंपनी के फाउंडर वगैरह के बारे में। ए से याद रखिएगा साथी एंड्रू मैकुलम, डी से डस्टिन मॉस्कोविट्ज, एम से मार्क जुकरबर्ग, एस से एंड्रू सवेरिन और ए से याद रखिएगा एंड्रू मैकुलम, ए से याद रखिएगा एंड्रू मैकुलम। ए सी एम सा याद करना पड़ेगा, डस्टिन मॉस्कोविट्ज तो हो गया। एडीसी सा, एडीसी सा, सी से हो जाएगा क्रिस ह्यूज। तो Andrew McCollum, Dustin Moskovitz, Mark Zuckerberg, Chris Hughes और क्या नाम है इसका, एडोडो सवेरिन, इन पांच ने मिलकर 2004 में यह कैलिफोर्निया में खोला। मार्क जुकरबर्ग इसका सीईओ है। फेसबुक के अंदर और भी कई सारे चलते हैं, इंस्टा भी याद रखिएगा, इंस्टाग्राम भी है फेसबुक का ही है, व्हाट्सएप भी फेसबुक ने खरीद लिया था, व्हाट्सएप भी फेसबुक ने खरीद लिया था। और फेसबुक ने हाल ही में एक ट्विटर की कॉपी करके एक और प्रोडक्ट लॉन्च किया, जिसको क्या नाम दिया? थ्रेड। क्या नाम दिया? थ्रेड। चलिए आगे आ जाते हैं यूट्यूब। यूट्यूब की बात करें, यूट्यूब साल 2005 में, यूट्यूब कब स्थापित हुआ, कब स्थापना हुई? साल 2005 में। यूट्यूब की स्थापना साल 2005 में। इसके फाउंडर थे Chen Chad Karim. Chen Chad Karim, ऐसे याद कर लेना, Steve Chen, Chad Hurley, Jawed Karim. CC Karim भी याद कर लेना, सीसी करीम, चैड चान और चेन चाड करीम। इसका भी कैलिफोर्निया में सीईओ नील मोहन, बाद में यूट्यूब को गूगल ने खरीद लिया था, बाद में यूट्यूब को गूगल ने खरीद लिया था, बाग, बाद में यूट्यूब को किसने खरीद लिया था? याद रखिएगा गूगल ने खरीद लिया था। चैड, चेन, चाड, चेन, चैड और करीम। एसीएम या एडीसी सा, ऐसे याद कर सकते हो। Andrew McCollum, Dustin Moskovitz, C Chris Hughes, M Mark Zuckerberg, Eduardo Saverin और क्रिस ह्यूज। चलिए भैया, नील मोहन इसके सीईओ हैं। इंस्टाग्राम की बात करें, इंस्टाग्राम की स्थापना 2010 में, इंस्टाग्राम की स्थापना 2010 में। इसके ओरिजिनल जो स्थापक थे वो थे केविन सिस्ट्रोम और माइक, केविन माइक। तो इंस्टा पे सब लोग बिना माइक के गाना गाते हैं, किसी का भी गाना लगा लेते हैं, किसी का भी गाना लगा लेते हैं। तो Kevin Mike, M I K E, देखो कैसे याद करोगे, केविन माइक। तो माइक को याद कर लेना, बिना माइक के इंस्टा पे गाना। तो केविन माइक तो ऐसे ऐसे, और की का Kevin, Mike Kevin, Mike Krieger, Kevin Systrom. वहां एबीसीडी ऑप्शन होंगे, तुरंत उत्तर दे दोगे। माइक क्राइगर, केविन सिस्ट्रोम, इसका हेडक्वार्टर भी कैलिफोर्निया। इसको साथ ही मेटा ने खरीद लिया था। इसको बाद में किसने खरीद लिया था? मेटा ने इंस्टाग्राम को। और 2023 में थ्रेड नाम की चीज जो लॉन्च की थी, 2000 उसमें साथी थ्रेड नाम की चीज और लॉन्च की थी। थ्रेड नाम की चीज इन्होंने और लॉन्च की है। थ्रेड नाम की चीज इन्होंने और लॉन्च की है। थ्रेड नाम की चीज साथी इन्होंने और लॉन्च की है। फिल्टर वगैरह का प्रयोग ये सब अच्छे से याद रखेगा। ये 2010 में, 2010 में इसका जो नाम हुआ करता था बर्बन हुआ करता था पहले। जब 2010 में इन्होंने जो शुरू की थी बर्बन, बाद में इसका नाम क्या कर दिया था? इंस्टाग्राम नाम कर दिया था। बाद में इसका नाम क्या कर दिया था? बर्बन से इंस्टाग्राम कर दिया था।
बर्बन से इंस्टाग्राम कर दिया था। ठीक है भैया, इंस्टेंट कैमरा और टेलीग्राम दोनों को मिलाकर क्या कर दिया? इंस्टाग्राम कर दिया था। इंस्टाग्राम साथी इसका नाम कर दिया गया था। उसके बाद में आप देखोगे 2012 में फेसबुक ने खरीद लिया था। 2012 में फेसबुक ने खरीदा था इसे। दो साल बाद ही फेसबुक ने खरीदा था। और फेसबुक की सबसे बढ़िया बात यही रही कि इसे खरीदना नहीं तो फेसबुक को निपटा देता। तो माइक और Kevin, Mike Krieger, Kevin Systrom. Thread भी किसका है? थ्रेड भी साथी मेटा का ही है। थ्रेड भी किसका है? ये मेटा का ही है। थ्रेड भी किसका है? अच्छे से याद रखेगा बच्चा, मेटा का है। आगे बढ़ जाते हैं। व्हाट्सएप की बात करें, व्हाट्सएप की बात करें, व्हाट्सएप याद रखिएगा, व्हाट्सएप की स्थापना 2009 में हुई थी। व्हाट्सएप की स्थापना कब हुई थी? साल 2009 में। बाद में व्हाट्सएप को किसने खरीद लिया? व्हाट्सएप को भी अच्छे से याद रखिएगा, व्हाट्सएप को भी मेटा के मार्क जुकरबर्ग ने खरीद लिया था। व्हाट्सएप मैनेजर, मैसेंजर भी कहते थे इसको। Brian Acton Jan Koum, Brian Acton Jan Koum 2009 में आई। कब आई साथी? 2009 में। याद रखिएगा वर्तमान में मेटा का प्रोडक्ट है। वर्तमान में किसका प्रोडक्ट है? मेटा का प्रोडक्ट है। इसका हेडक्वार्टर मत लिखिएगा, ये वर्तमान में मेटा का प्रोडक्ट है, कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है। 2009 में आई, ब्रायन एक्टन जाने कौन। तो आप ये देखो कि बिना जाने व्हाट्सएप के मैसेज मत खोला करो और मैसेज पर कोई एक्शन मत लिया करो। बिना जाने व्हाट्सएप के मैसेज मत खोला करो और मैसेज पर कोई एक्शन मत लिया करो। मैसेज पर कोई एक्शन मत लिया करो। ये तुम्हारी खोपड़ी में आ रही है। मैसेज पर फरवरी 2014 में 19.3 बिलियन डॉलर में इसको फेसबुक ने खरीद लिया था। फरवरी 2014 में फेसबुक ने खरीदा। 2012 में इंस्टा को खरीदा था। 2012 में इंस्टा को खरीदा था। फरवरी 2014 में व्हाट्सएप को फेसबुक ने खरीद लिया था। ब्रायन एक्टन जेन कूम ये इसके मुखिया थे, ये इसके संस्थापक थे। We chat 2011 ये चीन की कंपनी है, चीन की कंपनी है। एलन झेंग ने इसकी स्थापना की थी। We chat की स्थापना एलन झेंग।
टिकटॉक, टिकटॉक की जो <clears throat> पेरेंट कंपनी है उसे बाइट डांस कहते हैं। क्या कहते हैं? बाइट डांस टेक्नोलॉजीज। इसकी जो पेरेंट कंपनी है 2016 में झांग यिमिंग, झांग यिमिंग 2016 में इसकी स्थापना किसने की थी? झांग यिमिंग नाम के व्यक्ति ने की थी। टिकटॉक 2016, बाइट डांस इसकी कंपनी है, बाइट डांस। आगे आ जाता है पिन इंटरेस्ट, पिंटरेस्ट भी जिसको आप कहते हो, इस पर फोटो वगैरह शेयर होते हैं। 2009 में पिंटरेस्ट भी आई थी। बेन सिल्वरमैन, पॉल और इवान, बीपीई, या इसे आप बीपीई भी कह सकते हो, Ben Paul Evan, Ben Paul Evan, Pinterest, Ben Paul Evan. Bill Ready CEO है, सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया पिंटरेस्ट का हेडक्वार्टर है। सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया पिंटरेस्ट का हेडक्वार्टर है। ठीक है भैया, आगे आ जाते हैं रेडिट। रेडिट, रेडिट कंपनी जो है इसका हेडक्वार्टर भी सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए है। इसकी स्थापना 2005 में हुई थी। फेसबुक के अगले साल Steve Huffman, Aaron Swartz, Alexis Ohanian, तो S double A Reddit, ready, ready सा, तो ऐसे याद कर लेना, S double A, S double A Reddit. साल 2005 में Steve Aaron Alexis, Steve Aaron Alexis. और इसमें ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्विटर की बात जरूर करेंगे। ट्विटर को 44 बिलियन डॉलर में 2022 में एलन मस्क ने खरीदा और इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया था? एक्स। ट्विटर का नाम बदल के क्या कर दिया गया? एक्स। ये साथी short message, video, photo sharing एक प्रकार से एप्लीकेशन है। 2006 में इसकी स्थापना हुई थी सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में। इसका हेडक्वार्टर तो ट्विटर का कहीं और ले गया है शायद एलन मस्क। इसके फाउंडर थे Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone, Evan Williams. तो कैसे याद करोगे? स्टोन माने पत्थर, पत्थर कांच, कांच डोर, डोर माने दरवाजा। तो इसके, इसके फाउंडर्स के नाम में पत्थर भी है, कांच भी है, दरवाजा भी है। कांच का दरवाजा पत्थर से इवान ने तोड़ दिया, कांच का दरवाजा पत्थर से इवान ने तोड़ दिया। वेन का दरवाजा, वेन लिख सकते हो, वेन का कांच का दरवाजा पत्थर से तोड़ दिया, वेन का कांच का दरवाजा नोआ ग्लास पत्थर से तोड़ दिया, बिज स्टोन पत्थर से तोड़ दिया, Jack Dorsey, chairman Elon Musk. और एक्स की सीईओ किसे नियुक्त किया गया? लिंडा याकारिनो को। एक्स की सीईओ किसे नियुक्त किया गया? लिंडा याकारिनो को। किसे नियुक्त किया गया भैया? लिंडा याकारिनो को। अच्छे से याद रखेगा। किसे नियुक्त किया गया? अब कहोगे सर लिंडा याकारिनो को नियुक्त किया गया। किसे? लिंडा याकारिनो को।
लिंक्डइन की बात कर लेते हैं, आगे आ जाते हैं लिंक्डइन। 2003 में लिंक्डइन फेसबुक से भी पहले, बाद में इसे माइक्रोसॉफ्ट ने खरीद लिया था, बाद में इसे माइक्रोसॉफ्ट ने खरीद लिया था। <coughs> 2003 में स्थापना Reid Hoffman Eric, Reid Hoffman Eric Lai, ये इसके संस्थापक थे, रीड हॉफमैन और एरिक लाई। सीईओ वर्तमान में रयान रोसलैंकी है और सनी वाले कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है। लिंक्डइन ये प्रोफेशनल लोगों को कनेक्ट करती है। ये किससे कनेक्ट करती है? प्रोफेशनल्स को कनेक्ट, कनेक्ट करती है। प्रोफेशनल्स की सोशल मीडिया कह सकते हो, पढ़े लिखों की, कहां कितनी नौकरी करी, कब करी, कब से थे, ये सब कुछ लिंक्डइन कनेक्ट करती है 2003 से, रीड और एरिक। स्नैपचैट ये भी अमेरिका की संस्था है। 2011 में इवान स्पीलबर्ग और बॉबी मर्फी, तो इवान नाम कॉमन है, जैसे हमारे राहुल रोहित कॉमन होते हैं ना, ऐसे ही, तो Bobby Jail Snapchat, Bobby Jail ऐसे याद कर लेना, Bobby Jail Snapchat, Bobby Jail chat, Bobby Jail, तो बॉबी देओल से चैट जेल, वहां से याद कर लेना। और रेगी ब्राउन, मैगी, तो बॉबी देओल के साथ जेल के साथ मैगी पर रेगी ब्राउन स्नैपचैट 2011 में। 2013 में टेलीग्राम, इसके Durov, Pavel Durov, Nikolai Durov, ये रूस की है। टेलीग्राम कहां की है? रूस की। वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर दुबई, संयुक्त अरब अमीरात है। वर्तमान इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? संयुक्त अरब अमीरात है। वर्तमान इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? संयुक्त अरब अमीरात। 2013 में टेलीग्राम सबसे पहले आया था। 2013 में टेलीग्राम सबसे पहले आया था। 2014 अगस्त 2013 को, 14 अगस्त 2013 को। <coughs> ये रूसी थे पावेल और निकोलई, पावेल और निकोलई, पावेल और निकोलई, पावेल और निकोलई। आगे आ जाते स्पॉटिफाई, ये साथी म्यूजिक शेयरिंग है। 2006 में स्थापना डेनियल मार्टिन के द्वारा, डेनियल और मार्टिन के द्वारा, डेनियल और मार्टिन 2006। स्पॉटिफाई डेनियल और मार्टिन, लग्जमबर्ग इसका हेडक्वार्टर है। लग्जमबर्ग ये स्पॉटिफाई का हेडक्वार्टर है। लग्जमबर्ग में याद रखिएगा ये स्पॉटिफाई का क्या है हेडक्वार्टर। थोड़ा सा और तेज चलता हूं। टिंडर, टिंडर, टिंडर कोई सा तुम में से यूज करता मत किया करो, बहुत फ्रॉड होता है टिंडर बम्बल पर, मैं तो अखबार में देखता रहता हूं।
टिंडर 2012, सीन रेड, जस्टिन मटीन और विटनी वॉल्फ। तो सीन, जस्टिन, विटनी, इन्होंने टिंडर, ये एक मैच मेकिंग, मतलब इसको अब तुम्हें बताऊंगा तो कल को पेपर से टिंडर खोल लोगे। बेकार वेबसाइट है, इसे एप्लीकेशन को तुम्हें डाउनलोड नहीं करना, पढ़ाई पे ध्यान देना है। हेडक्वार्टर वेस्ट हॉलीवुड में 2012 में टिंडर, 2012 में टिंडर, ठीक है भैया। सीन रेड, जस्टिन मटीन और Whitney Wolfe, Whitney Wolfe, Tinder. आगे आ जाता है इन्फोसिस, हालांकि भारत की IT company है, इसे साइबर क्राइम वाले में करा देंगे, फिर भी समझ लो। 1981 बेंगलुरु में बनी। N R Narayan Murthy, Nandan Nilekani, Kris Gopal Krishnan, H D Shibulal, K Dinesh, N S Raghavan, Ashok Arora, ये इसके सब संगी साथी थे जिन्होंने मिलकर इन्फोसिस खोली थी, जिन्होंने मिलकर इन्फोसिस खोली थी। चिंगारी 2018 भारत की ये सोशल मीडिया है, ये टिकटॉक की कॉपी, कूबी ये ट्विटर की कॉपी थी। चिंगारी 2018 सुमित घोष, विश्वंत नायक, विश्वात्मा नायक, दीपक सालवी, आदित्य कोठारी, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। कू 2020 में अप्रमेय राधाकृष्णन, मयंक बिदावटका। देखो नाम अगर तुम्हें कुमार वुमार लगाए तुम्हारे नाम के पीछे, कोई तुम्हें पूछने वाला नहीं है, तरक्की नहीं है। तुम्हारे नाम के पीछे कुछ ऐसा नाम हो जो किसी का ना हो, तलवार भाला कुछ ऐसा, जैसे देखो बिदावटका, तो बिस्वा सालवी वालवी, तब कुछ तरक्की है। मैंने तो देखा कुमार, एक भी किसी कुमार ने तरक्की नहीं करी, अब नाम बदल नहीं सकते। चलो तो ये एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा दोबारा में। सोशल मीडिया में थोड़ी सी चीजें और हैं, जैसे ये कुछ सोशल मीडिया टर्म्स होती हैं, इनमें कोई सी ऐसी है जो तुम्हें ना मालूम हो, तुम्हें तो मुझसे ज्यादा मालूम होगी ये। अरे सर हमें मालूम नहीं है, सोशल मीडिया का आविष्कार हमारे में हुआ है। हम बेटा 1990 के जमाने के हैं ना, तो हमें थोड़ी कम चीजें पता है। तुम जेन जेड वाले हो, तुम्हें ज्यादा चीजें पता है। वायरल क्या होता है? इन्फ्लुएंसर, समझते हो ना, जो क्रीम पाउडर बेचते रहते हैं, इन्फ्लुएंसर एक नई वो हुई है, वो अब तुमने देखा होगा ब्लॉग से बनाते रहते हैं, खाने पीने बाथरूम के मेरे ससरे, पता नहीं कैसे कैसे। कोई कोई तो ब्याह पे ब्याह करे जा रहा है, कैसे कंटेंट ब्लॉग में आ जाए, बालकों के ब्लॉग, बालकों के बालकों के ब्लॉग, मतलब जनता पागल कर दी इन्होंने। पता ना उसे क्या मिले, नेट खर्च अलावा होने के ना तो उसमें कुछ खून बढ़ता, ना कुछ दिमाग में कुछ ज्ञान आता, मतलब बर्बादी समय की मैं सामने देखता हूं कितना समय बर्बाद हो रहा है जनता का। हैशटैग तो आप समझते ही हो, कोई भी चीज जो सर्च होती है वो हैशटैग के हिसाब से, टैग भी आप समझते हो, ट्रांसपेरेंसी, ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग समझते हो, ई बुक जो बुक आप ई बुक फॉर्मेट में पढ़ते हो, ब्लॉग तो समझते होगे, ब्लॉग तो समझते होगे ना, सबसे वाहियात काम।
देखो गाइस, अरे गाइस की उसका जी जीवन खराब कर देगा। जीवन क्या मिले मुझे, कोई कोई एक देखो जीवन में जो भी तुम काम करो उसके दो परिणाम, मतलब दो तरीके से उसको जज करो, अच्छा है बुरा है। क्या उससे किसी का नुकसान हो रहा है तुम्हारे कार्य से? नुकसान हो रहा है मतलब तुम गलत कर रहे हो, नहीं हो रहा करो। फिर दूसरे में भी यस होना चाहिए, पहले में यस हो गया, दूसरे में क्या? क्या उस कार्य को करने से कुछ विकास, कुछ तरक्की, कुछ जीवन में कुछ लाभ, ज्ञान, कुछ भी थोड़ा सा भी आए? नहीं आए ना। गाइस आज मैंने खरीदे जूते, पुराने जूतों में सारी थी बदबू, घर वाले थे परेशान, गाइस मैंने वो फेंक दिए। गाइस जाओ तुम्हें ढूंढ लो, तुम्हें मिल जाए तो गाइस इनाम दूंगा। गाइस तो ऐसे देख रहा जैसे जूते में से कतई कांस्टेबल का कोई क्वेश्चन निकलेगा, जूते के फीते कितने नंबर के थे गाइस के। तो ये है आजकल ट्रेंड। हम मास्टर पढ़ाते पढ़ाते मर गए, जी लिगड़ गया, गला खराब हो गया, कुछ ज्ञान दे रहे हैं, कुछ बढ़ोतरी कर रहे हैं, क्वेश्चन आएगा, वर्दी आएगी, बहू आएगी, बढ़िया एकदम जीवन चलेगा। और मेरा ससुरा गाइज गाइज, अरे गाइज के बैल इधर पढ़ ले ध्यान से। एल्गोरिदम सर्च वगैरह, मीम, ये तो समझ गए होंगे, मीम सब समझ रहे हो ना। चलो एंगेजमेंट, एंगेजमेंट कितनी लाइक कमेंट शेयर हुए, ओ my God, इतनी देर हो गई पढ़ाते पढ़ाते, कोई देखे ग्यारह हजार लाइक है, क्या घंटे हो गए मुझे, चार घंटे प्लस हो गए, जी खराब हो गया, और तुम सबका भविष्य बना रहा हूं। और वहीं कोई एक ऐसे इन्फ्लुएंसर आएगा गाइज, और गाइज के चक्कर में भैंस मेरे सदस्य सारे के सारे धय लाइक धय लाइक मिलियंस पहुंच जाएंगे। या मास्टर देख रहा साला जीवन में कलयुग में मास्टर होना पाप था क्या? हम भी तो एक गाइज और भैंस कर सकते थे, बल्द कर सकते थे, हम तो बहुत तगड़ी ब्लॉगिंग करते, ब्लॉगर होते तो। भैंस का गोबर, गाय का गोबर, सब बढ़िया ट्रेंडिंग वीडियोस एकदम। हमने तो गलत रास्ता चुन लिया दिखे। चलो engage reach traffic, share post reel, कम से कम कम से कम अगर तुम में से कोई इंस्टा और शॉर्ट्स में जाता होगा दो सौ ढाई सौ रील्स पी जाते होगे कम से कम, और डकार भी नहीं लेते होगे दो सौ ढाई सौ हैं पी जाते होगे ना, दो सौ ढाई सौ रील्स, डकार भी नहीं लेते होगे कतई भी। कुछ असर आ रहा है। सेल्फी, फिल्टर, ओह फिल्टर, फिल्टर, हैं कितने कितनों का नाश किया इसने फिल्टर ने।
फिल्टर और रिपोस्ट, ये सब तो। बाकी और भी कुछ कुछ जैसे जैसे दिमाग में आती रहती चीजें मैं मिलाता रहूंगा। साइबर क्राइम आज हम नहीं करेंगे। जो आईपीसी सीआरपीसी एक घंटे का मटेरियल रह गया है, रह गया है ना, हत्या मर्डर से दो सौ निन्यानवे धारा से, सीआरपीसी की दस पंद्रह धारा, दहेज के कौन सी सजा क्या मिलती है। और उसके बाद में आप कहोगे भैया उसके बाद में ये साइबर क्राइम, IT rules, दो हज़ार इक्कीस में IT rules आए थे, आपको याद हो, जिसके द्वारा सरकार कोई भी कंटेंट हटवा देती है, कोई चीज चौबीस घंटे में इस तरह से जो हटानी पड़ती है इनको, ग्रीवेंस रिड्रेसल, अधिकारी की नियुक्ति वगैरह। तो ये सब कुछ हम लोग किस समय पढ़ेंगे? साइबर क्राइम वगैरह में अच्छे से पढ़ते हो, एक घंटे का कंटेंट है, उसका ज्यादा नहीं है। पहला वायरस वायरस ये सब, मेलवेयर एडवेयर और ये जो रैंसमवेयर वगैरह होते हैं ये सब, स्टक्सनेट अटैक, वाई टू के प्रॉब्लम, ये सब पढ़ते हुए फिर उसके बाद में एक संस्कृति की क्लास रहेगी पांच छह घंटे की, और एक क्लास तुम्हारी रहेगी, क्या नाम है, एक तो संस्कृति की क्लास हो गई और एक क्लास योगे भारत के पड़ोसी देशों पे थोड़ा सा, और जो पर्यावरण वाली थी, जो पर्यावरण थोड़ा बहुत, तो तब तुम मेरे विचार में पूरी तरह तैयार हो। आज तारीख होगी दस, दस आज हुई है, आज और कल तो मैं हिंदी पे हूं, एक वो आविष्कार वाला और रह गया, तो ग्यारह में भी मैं हिंदी पे हूं, बारह में इसको खत्म कर लेंगे, इनको सबको जितना भी बचा ये, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, इनमें वन लाइनर और ऑब्जेक्टिव टाइप मैंने बहुत सारे क्वेश्चन बनवाए, उनकी प्रैक्टिस कराऊंगा। एक दो बार आपको रिवाइज करा के और भेजूंगा, एक दो बार आपको <clears throat> revise करा के और भेजूंगा, एक दो बार आपको रिवाइज करा के और भेजूंगा, ठीक है भैया। एक दो बार ये कंपनी के संस्थापक वगैरह कौन है, कहां कब बनी, ये आप जरूर पढ़ लेना, और ऑफलाइन कमेंट करके जरूर जाना क्लास कैसे लगी। आज के लिए हम लोग यहीं विश्राम देते हैं, दो बज गए, तुम लोग भी थोड़ा आराम करो, और आज रात आठ बजे हिंदी की भी क्लास है, मुझे उसके लिए भी ऊर्जा बचा के रखनी है, ठीक है। चलिए फिर, उम्मीद करता हूं कि मैंने अपना कर्तव्य पूरी तरीके से निभाया होगा। अब तुम्हारी बारी है, थोड़ा सा रिवीजन करके जरूर करना। आह, ठीक है भैया, मतलब मुझ पर बोला नहीं, मेरा गला बिल्कुल एकदम इतना जो टोंसिल जो अटक अटकते हैं कुछ यहाँ, डॉक्टर के जाने का टाइम नहीं मिल रहा। आज फिर ये दस बारह घंटे क्लास है तो मैं बुरा ही फंसा हूं, और खांसी अलग से, दवा भी काम नहीं कर रही। तो तुम लोग अभी इतना जोर मत दो, इसको फिर उसमें खींचेंगे। आईपीसी, साइबर क्राइम, ये सब एक साथ जो बचे हुई ना, आईपीसी सीआरपीसी की धारा, आविष्कार, पर्यावरण, जनगणना का थोड़ा बहुत बताना है, इधर तुम्हारा संस्कृति, उसके बाद तुम भगवान की कृपा से सेट हो पेपर दे के आने के लिए, ठीक है भैया। खुश होना आप सभी लोग, सभी लोग खुश होना, कमेंट करोगे खुशी की। चलो फिर आज के लिए इतना ही। मस्त एक बार रिवाइज कर लेना समय मिले तो, नहीं तो सो जाना, कल कर लेना, एक घंटे जरूर रिवाइज कर लेना। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।